Hello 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 hello. हाँ बेटा साउंड परफेक्ट आ रही होगी, ठीक है। तो आज का टॉपिक है animal kingdom, ठीक है। animal kingdom एक ऐसा किंगडम जिससे बच्चों को लगता है डर, ठीक है। तो कोशिश करेंगे आज animal kingdom को पूरा याद ही कराते हैं, ठीक है। पूरा एक एक चीज आपके बिल्कुल कंसेप्ट में हो और टिप्स पर हो, ठीक है। कोशिश करेंगे सारे एग्जाम्पल में आज याद कराने की कोशिश करूंगा और सारे फीचर को कंपाइल करने की कोशिश करूंगा और एनसीईआरटी पूरी करा दूंगा लाइन वाइज लाइन, ठीक है। तो रिवीजन परफेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नॉन कॉर्डेट पहले खत्म करेंगे फिर कॉर्डेट करेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं बेटा। तो सबसे पहले बात करते हैं किंगडम एनिमेलिया। तो मैंने बात की थी किंगडम एनिमेलिया के अंदर जो एनिमल्स आते हैं, ठीक है, उनके कुछ फीचर्स हैं। वे किसके बेस पर हम बोल रहे हैं कि इसको किंगडम एनिमेलिया में रखना चाहिए, तो कुछ फीचर्स हैं जिसके बेस पर हमने आ, कह सकते हो ऑर्गेनिज्म को किंगडम एनिमेलिया में रखा, ठीक है, किंगडम एनिमेलिया में रखा। जैसे उसके अंदर मल्टी सेलुलरिटी होनी चाहिए नंबर वन, ठीक है, और वो यूकैरियोटिक होना चाहिए, होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन होना चाहिए, तब जाकर के उसको आप, मतलब बेसिक फीचर बता रहा हूं, ऐसे बहुत सारे फीचर्स हैं, तब जाकर के आप उसको किंगडम एनिमेलिया में रख सकते हो, ठीक है। फिर बाद में हमने बात करेंगे यहाँ पर क्लासिफिकेशन। भाई एनिमल का जो क्लासिफिकेशन है किसी न किसी बेस पर हम करेंगे, ठीक है। जैसे कहते हैं ना कि आपका क्लासिफिकेशन किस बेस पर किया जाए, किस आधार पर, जैसे फिजिक्स से, जैसे न, हम बात कर सकते हैं कि बच्चों के फिजिक्स में मार्क्स किसके ज़्यादा हैं, किसके कम हैं, किसके कितने हैं, तो फिजिक्स मार्क्स के बेस पर हम आपको क्लासीफाई कर सकते हैं, बायो मार्क्स के बेस पर हम आपको क्लासीफाई कर सकते हैं। ऐसे कोई भी फीचर उठा लो उसके बेस पर हम किसी भी चीज़ को क्लासीफाई कर सकते हैं। ऐसे ही यहाँ पर हमने बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन पढ़ना है, जिसमें एनिमल को हम क्लासीफाई कर रहे हैं on the basis of X Y Z, ठीक है, सारे के सारे बेसिस उठाने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर भाई basic feature of all animals. तो दो चार पांच फीचर्स हैं, जैसे मल्टी सेलुलरिटी। भाई समझना, अगर मल्टी सेलुलर नहीं है तो वो एनिमल नहीं है, उसको किंगडम एनिमेलिया में नहीं रखेंगे, ठीक है। यूकैरियोटिक और होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन, ये तीन फीचर मत भूलना। मल्टी सेलुलर होना चाहिए, यूकैरियोटिक होना चाहिए और होलोजोइक। होलोजोइक का मतलब पकड़ के निगल लेना, खा लेना, ठीक है। कंप्लीट एनिमल को या पार्ट ऑफ एनिमल या कंप्लीट प्लांट या पार्ट ऑफ प्लांट को, ठीक है, पकड़ के निगल लेने की प्रक्रिया को, प्रोसेस को हम होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन बोलते हैं। तो ये बेसिक फीचर है, नर्वस सिस्टम, लोकोमोशन एटसेट्रा, ये और भी फीचर है किंगडम एनिमेलिया के, पर तीन फीचर मेन है जो आपको याद रखने हैं, मल्टी सेलुलरिटी, यूकैरियोटिक और होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन। ऐसे एनिमल जिनमें तीन फीचर होते हैं उनको एक स्पेसिफिक नाम से जानते हैं, मेटाजोअन्स। उनके लिए टर्म यूज करते हैं हम मेटाजोअन्स, समझना, उनके लिए टर्म यूज करते हैं मेटाजोअन्स, मेटाजोअन्स।
और मेटाजोअन को भी आप क्लासीफाई कर सकते हो, यानी जिनके पास होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन है, जो मल्टी सेलुलरिटी रखते हैं, ठीक है, जो होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन के साथ यूकैरियोटिक भी हैं, तो मेटाजोअन्स हैं। All are metazoans. These are two types, parazoans और यू मेटाजोअन्स। यू मतलब ट्रू मेटाजोअन्स, पैराजोअन्स इनिशियल टाइप के मेटाजोअन्स। तो पैराजोआ और यू मेटाजोआ में क्लासीफाई किया है। पैराजोआ के अंदर सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन आता है। सबसे सिंपल टाइप के एनिमल आते हैं जिनके अंदर सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, वो पैराजोअन्स हैं, समझ रहे हो? हाँ। इसके अलावा टिश्यू से लेकर के system, tissue level, organ level, organ system level of organisation जहां आता है वो सारे के सारे यू मेटाजोअन्स हैं, ठीक है। अब टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कहां से स्टार्ट होता है? वो सिलेंट्रेटा से, ठीक है। सिलेंट्रेटा टिनोफोरा में टिश्यू मिलता है, फिर प्लेटी में ऑर्गन मिलता है, और आगे सबके अंदर ऑर्गन सिस्टम। यानी सिलेंट्रेटा से पहले क्या आता है? पॉरीफेरा। तो पॉरीफेरा में मिलता है सबसे सिंपल टाइप का organisation, cellular level of organisation, ठीक है। तो पैराजोअन्स की बात कर रहा हूं, तो parazoa cellular level of organisation Porifera में मिलता है। इसके अलावा जितने भी एनिमल्स होते हैं उनको हम यू मेटाजोअन्स बोलते हैं, जिनमें टिश्यू ऑर्गन या organ system level of organisation होता है, ठीक है। क्लियर है बिल्कुल? हाँ, सीलेंट्रेटा से लेकर के कॉर्डेटा सारे के सारे यू मेटाजोअन्स हैं। Coelenterata to Chordata all are eumetazoans. तो अभी बेसिक बात बताई मैंने, ठीक है। मैं बिल्कुल कंपाइल करता जाऊंगा और हर चीज याद कराता जाऊंगा, एग्जाम्पल सारे के सारे कंपाइल कराता हुआ आगे बढ़ूंगा, ठीक है। बेसिक फीचर क्या है? Holozoic mode of nutrition, eukaryotic और मल्टीसेलुलरिटी। जिनमें ये फीचर होंगे metazoans. These are two type, para और यूमेटाजोआ। पैरा ओनली और ओनली, ठीक है, सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, और यूमेटाजोअन्स टिश्यू से लेकर के organ system level of organisation. कोई डाउट नहीं, आगे बढ़ रहा हूं। अब एक एक फीचर को उठाएंगे तो सबसे पहले लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की बात करेंगे, classification of animal on the basis of level of organisation. भाई उस एनिमल का जो ऑर्गेनाइजेशन है किस लेवल का है, समझ रहे हो? सेलुलर लेवल का है, टिश्यू लेवल का है, ऑर्गन लेवल का है, क्या ऑर्गन सिस्टम लेवल का है, किस लेवल का ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। तो सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन से लेकर के organ system level of organisation की बात करने वाले हैं यहाँ पर हम। कोई डाउट? हाँ। तो अगर हम बात करते हैं सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कहां देखने को मिलता है? पॉरीफेरा, अभी बताया था मैंने, पॉरीफेरन्स के अंदर सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है, ठीक है। हाँ, सिंपल, कुछ सेल आते हैं मिलकर के एग्रीगेट हुए, इकट्ठे हुए और एक छोटा सा ऑर्गेनाइजेशन बना लिया, इसको बोलते हैं सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। समझ रहे हो? हाँ, सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन।
ठीक है, तो हम बात करते हैं सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की, तो क्लियर है ना बिल्कुल भाई, छोटे छोटे सेल मिले, मिलकर के एक ऑर्गेनाइजेशन किया, इसको बोलते हैं सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। फिर आगे जाकर के कई सेल ने मिलकर के सिमिलर स्ट्रक्चर बनाया, ठीक है, जिनके स्ट्रक्चर सिमिलर थे, जिनके फंक्शन सिमिलर थे, जो साथ मिलकर के किसी पर्टिकुलर फंक्शन को परफॉर्म कर रहे थे बेटा, तो उससे मिल गया, उससे मिलकर क्या बना, टिश्यू। तो आगे जाकर के टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन आया, फिर टिश्यू के बाद कई टिश्यू ने मिलकर के ऑर्गन बनाए, ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन आया, फिर कई ऑर्गन ने मिलकर के एक पर्टिकुलर फंक्शन किया, तो organ system level of organisation आया, ठीक है। तो सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कहाँ देखने को मिलेगा, पॉरीफेरा में। Tissue level of organisation Coelenterata, Ctenophora, बस एग्जांपल फोकस करो, ठीक है। Organ level of organisation Platyhelminthes, organ system Aschelminthes से कॉर्डेटा, फिर से बोल रहा हूं, सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कहां देखने को मिलेगा, पॉरीफेरा, टिश्यू सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा, और organ level of organisation NCERT बोलती है प्लेटीहेलमिन्थीस, पर प्लेटी में ऑर्गन के साथ ऑर्गन सिस्टम भी देखने को मिलता है, ठीक है, बट ऑर्गन याद रखो। फिर प्लेटी के बाद एस्केहेलमिन्थीस से लेकर के कॉर्डेटा सबके अंदर organ system level of organisation देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये क्लासिफिकेशन हो गया। अगर मैं इसके पैटर्न की बात करूं तो इसमें भी दो पैटर्न देखने को मिल जाते हैं organ system level of organisation में। दो एग्जांपल एनसीईआरटी ने डिस्कस किए हैं, जैसे डाइजेस्टिव सिस्टम और सर्कुलेटरी सिस्टम। डाइजेस्टिव सिस्टम में हम जानते हैं कंप्लीट भी होता है, इनकम्प्लीट भी होता है। इनकम्प्लीट का मतलब है इसमें सिंगल ओपनिंग होती है which act as mouth and and anus. जबकि कंप्लीट की बात करते हैं तो दोनों ओपनिंग सेपरेट होती है, माउथ अलग होता है, एनस अलग होता है, वो कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम है। ऐसी सर्कुलेटरी सिस्टम में भी पैटर्न देखने को मिलते हैं, ओपन एंड क्लोज, यानी वेरिएशन, यानी सबसे पहले cellular, tissue, organ, organ system, और ऑर्गन सिस्टम में भी वेरिएशन, इस टाइप का ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिल रहा है। कुछ एग्जांपल लिख दिए पर एनसीईआरटी ने नहीं दे रखे, बट आगे ऐड होते हैं तो मैंने यहाँ ऐड कर दिए, इससे थोड़ा सा आपका कंसेप्ट और बेटर हो जाए। Incomplete digestive system, single opening which act as mouth and anus, ठीक है। तो सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा और सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा और प्लेटीहेलमिन्थीस, क्योंकि एस्केहेलमिन्थीस के अंदर कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम आ गया था, ट्यूब विद इन ट्यूब, ठीक है। तीन एग्जांपल ध्यान रखने, यहाँ एस्केहेलमिन्थीस से कॉर्डेटा, सबके पास कंप्लीट एलिमेंट्री कैनाल थी, माउथ भी था और एनस भी था, ठीक है। Complete alimentary canal, tube within tube, mouth भी है और एनस भी है। आगे बढ़ते हैं, सर्कुलेटरी सिस्टम, अगर आप देखोगे पहले स्टार्टिंग में जो एनिमल आए थे उसमें इन, उसमें आप बोलोगे सिंपल टाइप का सर्कुलेटरी सिस्टम था। सिंपल का मतलब है आ, कह सकते हो ओपन टाइप का। आगे जाकर के वो क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम में कन्वर्ट हुआ। ओपन का मतलब क्या है, जिसमें जो फ्लूइड का या बॉडी फ्लूइड जो भी है उसका जो फ्लो हो रहा है ना कैविटी के थ्रू हो रहा है। जहां एक कैविटी होती है इसको लैक्यूना साइनस बोलते हैं, उसके थ्रू अगर ब्लड फ्लो कर रहा है तो आप उसको ओपन टाइप का बोलोगे, और जहाँ कैविटी नहीं है, क्लोज सिस्टम में, ब्लड वेसल्स में, क्लोज सिस्टम में अगर फ्लो कर रहा है बॉडी फ्लूइड तो आप क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम बोलोगे, ठीक है, क्लियर है। तो कुछ एग्जांपल लिख दिए मैंने ओपन की और क्लोज की, ठीक है। ओपन मोस्टली इनवर्टिब्रेट में ज्यादा डोमिनेंट होता है और क्लोज मोस्टली वर्टिब्रेट में ज्यादा डोमिनेंट होता है। जैसे अगर मैं ओपन की बात करता हूं तो एनिलिडा, ध्यान रखना है, एनिलिडा ओनली कहां पर, लीच। ऑर्थोपोडा लगभग ओपन होगा, मोलस्का एक्सेप्ट सेफेलोपोडा, सेफेलोपोडा में क्लोज्ड होता है, मोलस्का में सेफेलो, सेफेलोपोडा सर पर पैर, मतलब ऑक्टोपस की बात चल रही है। और आगे जाकर के हेमिकॉर्डेटा एंड यूरोकॉर्डेटा, ठीक है, हेमिकॉर्डेटा पढ़ाऊंगा आपके, ठीक है, आगे जाकर के, तो हेमिकॉर्डेटा में भी देखने को मिलता है ओपन टाइप का, और कॉर्डेटा में भी देखने को मिलता है, स्पेशली यूरोकॉर्डेटा स्टार्टिंग में जो पहले सबसे इनिशियल कॉर्डेट्स आए थे, यहां ओपन मिलेगा। फिर से बोल रहा हूं, ओपन कहां कहां मिलेगा, एनिलिडा की बात करते हैं तो ओनली लीच, ऑर्थोपोडा ओपन ही होता है, मोलस्का ओपन होता है एक्सेप्ट सिफेलोपोडा, ठीक है। इकाइनोडर्मेटा में सर्कुलेटरी सिस्टम इस टाइप का कुछ भी नहीं होता। हाँ, आगे जाकर के हेमिकॉर्डेटा की अगर बात करते हैं तो वहां ओपन होगा, और कॉर्डेटा में ओनली यूरोकॉर्डेटा। क्लियर है, याद हो गया होगा, ठीक है। तो इसके बाद अगर हम बात करते हैं, ठीक है, क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम, तो क्लोज्ड एनिलिडा एक्सेप्ट लीच बताई दिया मैंने। सिफेलोपोडा, मोलस्का में सिर्फ सिफेलोपोडा ही तो क्लोज था, बाद बाकी के तो ओपन थे। और आगे जाके कॉर्डेटा, कॉर्डेटा के अंदर तो समझ रहे क्लोज होता ही है। आप बताओ जहां तक कोई डाउट, ये एग्जांपल सिंपल है, याद रहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अब सिमेट्री, अब सिमेट्री की बात करते हैं तो मैंने आपको बताया था, एक मानो कोई बॉडी है, बॉडी के सेंटर में अगर आप मिड सेंटर से हाइपोथेटिकल एक लाइन पास करो, मिड सेंटर से एक हाइपोथेटिकल लाइन पास करो, उसको एक्सिस बोलते हैं मिड में। अगर उस बॉडी को, उस बॉडी को आप फ्लैट सरफेस से कट करने की कोशिश करोगे, फ्लैट सरफेस से, तो उस फ्लैट सरफेस को हम प्लेन बोलते हैं, ठीक है। तो समझ में आ गया एक्सिस क्या होती है, इट इज अ हाइपोथेटिकल, ठीक है, straight line which pass from centre, centre of the body, उसको हम एक्सिस बोलेंगे। फ्लैट सरफेस को हम प्लेन बोलेंगे, समझना मेरी बात, फ्लैट सरफेस को प्लेन बोलेंगे। मान लो जैसे ये है, देखो इस एनिमल को एक प्लेन, ये सिंगल प्लेन है, ये सिंगल प्लेन है, ये पूरा फ्लैट सिंगल प्लेन है, एक कांच का टुकड़ा। मैंने हाइड्रा को इस कांच के टुकड़े से ऐसे कट किया, दो पार्ट में डिवाइड हो गया। फिर इस हाइड्रा को कांच के टुकड़े से मैंने ऐसे कट किया, अगेन दो पार्ट में डिवाइड हो गया, समझ रहे हो? और समझना मेरी बात, ये क्या होगी सेंटर में एक्सिस, एक hypothetical straight line which pass from centre of the body, ये होगी एक्सिस। ये क्या हो गया प्लेन।
प्लेन, समझ रहे हो? तो प्लेन और एक्सिस समझ में आया। प्लेन एक फ्लैट सरफेस होती है जो सेंटर एक्सिस से पास करती है। Centre axis, axis is a straight line which pass from centre of the body, ठीक है। तो दो बातें क्लियर हैं, यहाँ तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब समझो, अगर सिमेट्री की बात करता हूं, ये दो बात समझ में आ गई, एक्सिस और प्लेन, तो सिमेट्री कुछ भी नहीं है, ठीक है। अगर किसी भी बॉडी को आप सेंटर एक्सिस से सिर्फ एक ही प्लेन में दो पार्ट में डिवाइड कर पाते हो, ओनली एक प्लेन के अंदर दो पार्ट में डिवाइड कर लेते हो, बायलेटरल सिमेट्री। एक से ज्यादा प्लेन में दो पार्ट में डिवाइड कर पाते हो, एक से ज्यादा प्लेन में दो पार्ट में डिवाइड कर पाते हो, तो रेडियल सिमेट्री। किसी भी प्लेन में दो पार्ट में डिवाइड कर ही नहीं पाते, asymmetric. Simple, single plane two equal part, bilateral. More than one plane, two three कुछ भी, ठीक है, equal to part, radial symmetry. किसी भी प्लेन में आप टू पार्ट में डिवाइड कर ही नहीं पा रहे हो, एसिमेट्रिक। बस एग्जांपल ध्यान रखने, ठीक है। एसिमेट्री मोस्टली स्पॉन्जेस, और क्वेश्चन आता है स्पॉन्जिएला, एनसीईआरटी ने उसका डायग्राम भी दे रखा है, ठीक है। रेडियल सिमेट्री, भाई कुछ स्पॉन्जेस रेडियल सिमेट्री भी शो करते हैं, पर नाइडेरिया और सीलेंट्रेटा ये तो रेडियल सिमेट्री करते ही हैं, और आगे जाकर के इकाइनोडर्मेटा, समझ रहे हो, स्पेशली एडल्ट इकाइनोडर्मेटा, एडल्ट इकाइनोडर्मेटा, क्योंकि एनसीईआरटी ने स्टार बना के इसको क्लियर कर दिया है, ठीक है। तो ये भी रेडियल सिमेट्री शो करता है। बायलेटरल सिमेट्री सिंपल, कहां से स्टार्ट होती है बायलेटरल? सिलेंट्रेटा के बाद स्टार्ट कर दो, प्लेटीहेलमिन्थीस से लेके कॉर्डेटा, सबके अंदर बायलेटरल सिमेट्री। इकाइनोडर्मेटा में ध्यान रखना सिर्फ लार्वा में बायलेटरल मिलती है, एडल्ट में रेडियल सिमेट्री देखने को मिलती है। कोई डाउट? चलो आगे बढ़ता हूं। सिमेट्री के बाद हम आगे बढ़ते हैं, ये बायलेटरल सिमेट्री होगी, लेफ्ट और right, left and right two equal part, bilateral symmetry. अब on the basis of germ layer भी एनिमल को आप क्लासिफाई कर सकते हो। तो जर्म लेयर होते क्या है? जब स्पर्म ओवा को फर्टिलाइज करता है जायगोट बनता है। एक जायगोट जो सिंगल सेल है उससे तीन लेयर बनते हैं, एक्टोडर्म, मेसोडर्म और एंडोडर्म, इसको जर्म लेयर बोलते हैं। इन जर्म लेयर से पूरी बॉडी बनती है। तो जर्म लेयर के बेस पर भी आप एनिमल को क्लासिफाई कर सकते हो। ऐसे एनिमल जिनका ओरिजिन दो जर्म लेयर से हुआ है, डिप्लोब्लास्टिक। ऐसे एनिमल जिनका ओरिजिन तीन जर्म लेयर से हुआ है उसको ट्रिप्लोब्लास्टिक बोलते हैं। डिप्लोब्लास्टिक एंड ट्रिप्लोब्लास्टिक, क्लियर है बिल्कुल? हम्म, डिप्लोब्लास्टिक एंड ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन, ठीक है। अगर मैं डिप्लोब्लास्टिक कंडीशन की बात करता हूं, यहां पर एक्टोडर्म और एंडोडर्म, डिप्लोब्लास्टिक एक्टोडर्म और एंडोडर्म, और ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन की बात करते हैं तो यहां पर एक्टो और एंडो के साथ साथ मीजो का भी फॉर्मेशन हो गया था। तो क्वेश्चन आएगा वो कौन सी लेयर है जो पहली बार ट्रिप्लोब्लास्टिक के अंदर बनी थी, यानी दो पहले थी, तो मीजोडर्म पहले बनी थी। क्लियर है बिल्कुल? मीजोडर्म का ओरिजिन पहली बार हुआ था ट्रिप्लोब्लास्टिक के अंदर। एग्जाम्पल ध्यान रखने डिप्लोब्लास्टिक के अंदर सिलेंट्रेटा टीनोफोरा, प्लेटीहेलमिन्थीस से ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन चालू हो गई थी, ठीक है। सिलेंट्रेटा टीनोफोरा, प्लेटी से लेके कॉर्डेटा सारे के सारे ट्रिप्लोब्लास्टिक है, नो कंफ्यूजन, ठीक है। यहां तक कोई डाउट?
यहां तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। एनसीईआरटी ने एक डायग्राम भी दे रखा है, एनसीईआरटी ने एक डायग्राम दे रखा है, ठीक है। ये डिप्लोब्लास्टिक का डायग्राम है, ये ट्रिप्लोब्लास्टिक का डायग्राम है, ठीक है। तो ध्यान से देखोगे यहाँ एक्टोडर्म भी है, यहाँ पर एंडोडर्म भी है और यहाँ पर मीजोडर्म भी है। मीजो है, एंडो है और एक्टो है, तीनों लेयर है इसके अंदर। तो ये हो गया ट्रिप्लोब्लास्टिक। इधर आप बोल दोगे भाई एक्टोडर्म और एंडोडर्म है, तो ये आप बोलोगे डिप्लोब्लास्टिक, डिप्लोब्लास्टिक कंडीशन। तो इधर डिप्लोब्लास्टिक, इधर ट्रिप्लोब्लास्टिक, ठीक है। डिप्लोब्लास्टिक के दो ही एग्जांपल बताए मैंने आपको, जहां दो जर्म लेयर होती है, ठीक है। ध्यान रखना बीच में कोई लेयर नहीं है, ये मीजोग्लिया है, जेली लाइक सबस्टेंस मीजोग्लिया, एक जेल है, ठीक है, कोई सेलुलर लेयर नहीं है, तो डिप्लोब्लास्टिक ही बोलोगे इसको, ठीक है। डिप्लोब्लास्टिक, वहां पर ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन, ठीक है। तो मैंने बता ही दिया प्लेटीहेलमिन्थीस से लेके कॉर्डेटा तक सब ट्रिप्लोब्लास्टिक हैं, सिलेंट्रेटा और टीनोफोरा सिर्फ दो डिप्लोब्लास्टिक हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब सीलोम क्या होती है, ठीक है, ट्रू सीलोम किसे बोलते हैं? क्या सीलोम के बेस पर भी आप एनिमल को क्लासिफाई कर सकते हो? यस, कर सकते हैं। देखो सीलोम क्या है, it is a body cavity जो हमारी गट और बॉडी वॉल के बीच में होती है, ठीक है। Any internal space which form by mesoderm, जो मीजोडर्म के मिलने से बनती है, and present between outer body wall और इनर गट वॉल। ध्यान रखना है, ट्रू सीलोम या सीलोम हमेशा मीजोडर्म के मिलने से बनती है, जो गट की वॉल और बॉडी वॉल के बीच में देखने को मिलती है वो सही मायने में सीलोम है। तो सीलोम के बेस पर भी आप एनिमल को क्लासीफाई कर सकते हो, यस यस, सीलोम के बेस पर एनिमल को आप क्लासीफाई कर सकते हो, ठीक है। एसिलोमेट जिनमें सीलोम नहीं है, स्यूडोसिलोमेट, सीलोम तो है पर स्यूडो है, फॉल्स। आगे जाकर के हम बात करेंगे ट्रू सिलोमेट। तो पहले एसिलोमेट की बात कर लें। एसिलोमेट का मतलब है जिसमें सीलोम है ही नहीं, तो जितने भी डिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स होते हैं वो एसिलोमेट हैं। पर क्वेश्चन ऐसे पूछेगा ट्रिप्लोब्लास्टिक एसिलोमेट का एग्जांपल बताओ, तो वो एक ही है प्लेटिहेलमिन्थीस, ठीक है। तो ध्यान रखो, ध्यान से देखो, एक्टोडर्म, एंडोडर्म और बीच में मीजोग्लिया दिख रहा है ना, अभी बताया था डिप्लोब्लास्टिक कंडीशन। यहां कोई सीलोम दिख रही है? नो, ये डिप्लोब्लास्टिक एसिलोमेट है, समझ रहे हो। अब यहां पर सॉलिड मीजोडर्म देखने को मिल रही है, सॉलिड मीजोडर्म, कोई कैविटी नहीं है, कोई सीलोम नहीं है, ना तो सीलोम कैविटी इसके अंदर है, ना इन तीन लेयर के बीच में कोई सीलोम कैविटी है, सॉलिड मीजोडर्म है। मीजोडर्म कैसी है? सॉलिड।
सॉलिड मीजोडर्म है। तो जहाँ सॉलिड मीजोडर्म होती है बेटा ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन है, एग्जांपल प्लेटी हेलमंथीज, प्लेटी हेलमंथीज में ये कंडीशन देखने को मिलेगी। कोई डाउट? हाँ, triploblastic condition, Platyhelminthes, solid mesoderm. बस प्लेटी के बाद आगे बढ़ जाओ, एस्केहेलमिन्थीज में स्यूडोसिलोम थी, और फिर एस्केहेलमिन्थीज के बाद टोटल एनिलिडा से लेकर के कॉर्डेटा सबके पास ट्रू सिलोम थी। ठीक है, फिर से बोल रहा हूं, एसिलोमेट डिप्लोब्लास्टिक भी है, ट्रिप्लोब्लास्टिक भी है। डिप्लोब्लास्टिक के अंदर सीलेंट्रेटा और टीनोफोरा, ट्रिप्लोब्लास्टिक में सिर्फ प्लेटीहेलमिन्थीज, और एस्केहेलमिन्थीज राउंड वॉर्म के अंदर स्यूडोसिलोम। स्यूडोसिलोम इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि यहाँ ध्यान से देखोगे बाहर वाली एक्टोडर्म है, अंदर वाली एंडोडर्म है, दोनों के बीच में मीजोडर्मल पाउच फ्लोट कर रहे हैं, मीजोडर्मल पाउच फ्लोट कर रहे हैं, जो छोटे छोटे पाउच हैं, इसलिए स्यूडोसिलोम बन रही है। तो ऐसी सिलोम जिसमें स्मॉल पाउच फ्लोट करते हैं उसको स्यूडोसिलोम बोलते हैं, जो आगे जाकर के ट्रू सिलोम में कन्वर्ट हो जाएगी। तो कहाँ देखने को मिलती है स्यूडोसिलोम? तो स्यूडोसिलोम आपको देखने को मिलेगी किसके अंदर? एस्केहेलमिन्थीज के अंदर, ठीक है, एस्केरिस के अंदर। और एसके एस्केरिस के बाद आगे बढ़ जाओगे आपको ट्रू सिलोम आ जाएगी, ठीक है। यूसिलोम, ऐसी सिलोम जो अंदर तो होते हैं एंडोडर्म, बाहर होते हैं एक्टोडर्म, और दोनों के बीच में मीजोडर्मल टिश्यू से लाइंड है, पूरी की पूरी सिलोम अंदर से आस्तरित हो रही है, लाइंड हो रही है मीजोडर्मल टिश्यू से, जिसके अंदर बॉडी ऑर्गन होंगे, इसको बोलते हैं सही मायने में ट्रू सिलोम। तो ये क्या दिख रही है आपको? ट्रू सिलोम, क्लियर बिल्कुल, ये वाली बीच वाली, ठीक है, वही एक्टोडर्म अंदर एंडोडर्म, और बीच में जो इंटरनल कैविटी है, मिडिल कैविटी है, वो मीजोडर्मल टिश्यू से लाइंड है, ठीक है। इसको बोलेंगे ट्रू सिलोम, जो एनिलिडा से लेकर के कॉर्डेटा सबके अंदर देखने को मिलेगी, सबके अंदर। अब ये सिलोम भी दो प्रकार की हो सकती है, साइजोसिलोम और एंटेरोसिलोम। साइजोसिलोम और एंटेरोसिलोम, क्या अंतर है? साइजोसिलोम, अगर सीलोम का फॉर्मेशन समझना, इन दोनों के बीच में मीजोडर्मल टिश्यू पड़े होते हैं, एक्टो और मीजो के बीच में, उनकी स्प्लिटिंग से हो रहा है तो उसको साइजोसिलोम बोलेंगे। एंटेरोसिलोम, अगर मीजोडर्मल टिश्यू बीच में नहीं है पर गट की लेयर के अंदर है, उनकी आउट पॉकेटिंग से बन रही है, तो इसको हम एंटेरोसिलोम बोलेंगे, ठीक है। पहले समझा दूँ मैं, ये साइजोसिलोम की बात कर रहा हूँ मैं। देखो यहाँ पर ये तो एक्टोडर्म है, एंडो मीजोडर्म, ठीक है, ये ब्लास्टोपोर है, ठीक है, अब यहाँ क्या हुआ, अब मेसोडर्मल टिश्यू की स्प्लिटिंग होगी, ब्रेक डाउन। जैसे मानो ये मेसोडर्मल टिश्यू है, इनकी स्प्लिटिंग करा देते हैं, बीच में से ब्रेक करना चालू कर देंगे। अरे भाई ठीक है, ये स्प्लिटिंग हो गई, बीच में से टूट गए, स्प्लिटिंग हो गई, बीच में से टूट गए। ठीक है, अगर मेसोडर्मल टिश्यू की स्प्लिटिंग हो रही है, उससे सीलोम बन रही है, टूटा, धीरे धीरे सीलोम बनना चालू हो गई और ये बन गई ट्रू सीलोम, ये हो गई ट्रू सीलोम। ठीक है, तो अगर मेसोडर्मल टिश्यू पड़े हुए हैं एक्टो और एंडो के बीच में, उनकी स्प्लिटिंग से कोई सीलोम बन रही है तो साइजोसिलोम है। एंटेरोसिलोम नाम में छुपा हुआ है इंटेस्टाइनल टिश्यू की आउट पॉकेटिंग से। देखो ये एक्टो है, ये एंडो है, ये मीजो है, एक्टो एंडो मीजो। अगर मेसोडर्मल टिश्यू की आउट पॉकेटिंग होगी, दिखा दो आउट पॉकेटिंग करते हुए, ये बाहर निकल गए, ये बाहर निकल गए और ये बिल्कुल बाहर निकल गए, ये ऐसे आ गए, ये ऐसे आ गए। अगर मेसोडर्मल टिश्यू की आउट पॉकेटिंग, पॉकेट की फॉर्म में बाहर निकल रहे हैं, लाइक अ पॉकेट बाहर निकल रहे हैं, उससे सिलोम बन रही है, तो ऐसी सिलोम को हम एंटेरोसिलोम बोलते हैं। दोनों ट्रू सिलोम है पर बनने के तरीके अलग हैं। एक मेसोडर्मल टिश्यू की आउट पॉकेटिंग से बन रही है, समझ, एक मीजोडर्मल टिश्यू के स्प्लिटिंग से बन रही है, टूटने से, जो टूटने से बीच में वो साइजोसिलोम है, जो आउट पॉकेटिंग से बन रही है उसको हम एंटेरोसिलोम बोलते हैं। अब बताओ समझ में आया नहीं आया, साइजोसिलोम और एंटेरोसिलोम में डिफरेंस क्या होता है? इसके बेस पे आप एनिमल को क्लासीफाई कर सकते हो, मैंने लिख दिया है साइजोसिलोम स्प्लिटिंग ऑफ मेसोडर्म और out pocketing of embryonic endoderm. Annelida, Arthropoda, Mollusca तीन ही एग्जांपल हैं, क्योंकि ट्रू सिलोम एनिलिडा से चालू हुई थी, ठीक है। तो एनिलिडा, ऑर्थोपोडा और मोलस्का और इकाइनोडर्मेटा से लेके कॉर्डेटा तक सबके अंदर एंटेरोसिलोम देखने को मिलती है। इकाइनोडर्मेटा से लेकर के कॉर्डेटा सबके अंदर एंटेरोसिलोम देखने को मिलती है। तो सिलोम के बेस पर भी आप एनिमल को क्लासीफाई कर सकते हो। तो सब आप क्या, मैं कंपाइल कराता जाऊँ। सबसे पहले हमने लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की बात की, cellular level, tissue level, organ level, organ system level. Number two पर हमने उसमें भी कॉम्प्लेक्सिटी देखने को मिली, पैटर्न देखने को मिले, सर्कुलेटरी सिस्टम, और दूसरा एग्जांपल हमने इसमें यूज किया है, ठीक है, डाइजेस्टिव सिस्टम। तो दोनों क्लियर थे। आगे हमने जर्म लेयर की बात की, जर्म लेयर के बेस पर भी यानी आप एनिमल को क्लासीफाई कर सकते हो, ठीक है, जर्म लेयर के बेस पर बिल्कुल, ठीक है। जैसे डिप्लोब्लास्टिक, ट्रिप्लोब्लास्टिक, ट्रिप्लोब्लास्टिक में दो ही जर्म लेयर होंगे, ट्रिप्लोब्लास्टिक में तीन जर्म लेयर होंगे। एग्जाम्पल ध्यान रखने हैं, ठीक है। सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा डिप्लोब्लास्टिक है, प्लेटी एलमंथीस से कॉर्डेटा सब ट्रिप्लोब्लास्टिक है, कोई डाउट। फिर नेक्स्ट आ गए नंबर फोर्थ, सीलोम के बेस पे क्लासिफिकेशन। सीलोम भाई तीन टाइप की हो सकती है, डिप्लोब्लास्टिक एसिलोमेट, ट्रिप्लोब्लास्टिक एसिलोमेट और स्यूडोसिलोमेट और यूसिलोमेट। क्लियर है बिल्कुल? हाँ, तो ये ध्यान रखना है आपको, ये एग्जाम्पल तो याद हो ही गए आपको। डायग्राम दे रखा है, तो ये यूसिलोम है, ये स्यूडोसिलोम है, ठीक है। आप समझना, ये जो सी वाला ऑप्शन है ये भी एसिलोमेट है, ये भी क्या, यही एसिलोमेट है भाई। एसिलोमेट, स्यूडोसिलोमेट और सिलोमेट, तीन एग्जांपल, तीन आपको डायग्राम दे रखे हैं एनसीईआरटी ने। यहाँ पे ट्रू सिलोम बनी हुई है एक्टोम और एंडोम के बीच में। यहाँ आउट पॉकेटिंग से, सॉरी ये पाउच, मेसोडर्मल पाउच बन गए हैं पर फ्लोट कर रहे हैं स्यूडोसिलोम। अब ये फ्यूज कर गए, फ्यूज करके अभी सिलोम नहीं है, सॉलिड मेसोडर्म है, सॉलिड मेसोडर्म है, सॉलिड मेसोडर्म है, तो एसिलोमेट है, ठीक है। ये एसिलोमेट हो गया, सूडोसिलोमेट हो गया, ट्रू सिलोमेट हो गया। अब बताओ कोई डाउट, यहां तक कोई डाउट है तो मुझे बताओ।
अच्छा सेगमेंटेशन, सेगमेंटेशन के बेस पर भी आप एनिमल को क्लासिफाई कर सकते हो, जैसे मेटामेरिक सेगमेंटेशन, अगर बॉडी बाहर से सेगमेंट में डिवाइड है और अंदर से भी डिवीजन हो रखा है सेगमेंट में, अंदर से डिवीजन का पर मतलब क्या होता है समझो, ठीक, position of internal organ according to external segmentation, position of internal organ according to external segmentation, तो इसको मेटामेरिक सेगमेंटेशन बोलते हैं, ठीक है। ट्रू सेगमेंटेशन या मेटामेरिक सेगमेंटेशन पे क्वेश्चन आएगा, ठीक है। External division correspond to internal division, जैसे समझो अर्थवॉर्म है, बाहर से सेगमेंटेड है पर अंदर से सेगमेंटेड नहीं है। अंदर से सेगमेंटेड तब बोलोगे जब अंदर के ऑर्गन की पोजीशन हर अर्थवॉर्म में बाहर के सेगमेंट के अकॉर्डिंग फिक्स है, और ऐसे ही होता है, ऐसे कॉकरोच में होता है भाई, टेन सेगमेंट के नीचे फिक्स चीज है, नाइन सेगमेंट के नीचे फिक्स चीज है, ठीक है, थ्री एंड फोर सेगमेंट के नीचे फिक्स चीज है, समझ रहे हो ना मेरी बात। तो इंटरनल ऑर्गन की position according to external segmentation अगर होती है और सबके अंदर फिक्स होती है तो उसको इंटरनल सेगमेंटेशन बोलते हैं, ठीक है, या मेटामेरिक सेगमेंटेशन बोलते हैं। तीन ही एग्जांपल ध्यान रखने हैं, एनिलिडा, ऑर्थोपोडा और कॉर्डेटा, इन तीन के अंदर ही मेटामेरिक सेगमेंटेशन देखने को मिलता है, इसको ट्रू सेगमेंटेशन बोलते हैं, ठीक है। तो एनिडा, ऑर्थोपोडा और कॉर्डेटा ये देखने को मिलता है मेटामेरिक सेगमेंटेशन। हाँ, इसके अलावा बात करते हैं तो जैसे प्लेटिहेलमिन्थीज में देखोगे आपको बॉडी सेगमेंटेड दिख रही है पर एक्चुअल में ट्रू सेगमेंटेशन नहीं है, ठीक है, इसको स्यूडो मेटामेरिक सेगमेंटेशन बोल सकते हो, ठीक है। अब बताओ कोई डाउट यहां तक नहीं होगा। नोटोकॉर्ड, भाई नोटोकॉर्ड के बेस पे भी एनिमल को क्लासीफाई कर सकते हो भाई, स्टार्टिंग में तो पता ही है ना, non chordate chordate, non chordate में नोटोकॉर्ड नहीं थी पर कॉर्डेट के पास तो नोटोकॉर्ड थी ना, हाँ, तो इसके बेस पे आप क्लासीफाई कर सकते हो। तो नोटोकॉर्ड होता क्या है, सपोर्टिंग स्ट्रक्चर होता है, एलोंगेटेड रॉड लाइक फ्लेक्सिबल होता है, ठीक है, मीजोडर्मल ओरिजिन होता है, इसका ये ध्यान रखना है। हाँ, जिन एनिमल में नहीं होता उनको नॉन कॉर्डेट्स बोलते हैं और जिनमें होता है उनको कॉर्डेट्स बोलते हैं। तो एक्चुअल में देखने को ये कॉर्डेट्स में ही मिलता है, नॉन कॉर्डेट्स में देखने को नहीं मिलता नोटोकॉर्ड, सिंपल सी बात है। तो भाई रीढ़ की हड्डी है हमारी नोटोकॉर्ड ही तो है, ठीक है, तो इसकी जो देन है वो यही है, समझ गए ना, जरूरत के हिसाब से चीजें बनती हैं, मेरे पास वो चीज है पर मैं जरूरत नहीं है तो मैं उसको यूटिलाइज ही नहीं करूंगा, ठीक है। तो सपोर्टिंग स्ट्रक्चर है, एंडोस्केलेटन, ठीक है, elongated rod like mesodermal origin, absent कहाँ होगा, ठीक है, नॉन कॉर्डेटा के अंदर, नॉन कॉर्डेटा। प्रेजेंट कहाँ होगा, सारे कॉर्डेटा के अंदर, सारे कॉर्डेटा के अंदर, ठीक है, हाँ सारे कॉर्डेटा के अंदर आप बोल सकते हो, ठीक है, ये नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होती है, नॉन कॉर्डेटा के अंदर नोटोकॉर्ड प्रेजेंट नहीं होती। कोई डाउट? अब समझ गए ना मेरी बात भाई। स्टार्टिंग में कॉर्डेट्स बने थे, आगे आगे कॉर्डेट्स ने खुद को रिप्लेस कर लिया वर्टिब्रल कॉलम के अंदर, तो उनमें कॉर्डेट्स, आगे कॉर्डेट्स के अंदर वर्टिब्रल कॉलम बने हुए थे, पहले वो कार्टिलेजिनस बने, फिर आगे जाके वो वो नहीं बने, ठीक है। हाँ, कोई doubt? In some chordates notochord is replaced by vertebral column, these chordates are called vertebrates. तो वर्टिब्रेट्स कैसे बने? पहले कॉर्डेट्स बने थे, आगे जाकर के और मजबूती की जरूरत पड़ी तो नोटोकॉर्ड धीरे धीरे रिप्लेस होना चालू हो गई वर्टिब्रल कॉलम से, समझ रहे हो? तो ये तरीका था, ठीक है, वर्टिब्रेटा का। तो all chordates are not vertebrate but all vertebrate are chordates, समझ रहे हो? सारे कॉर्डेट वर्टिब्रेट नहीं हो सकते, हाँ, पर सारे के सारे वर्टिब्रेट बने किससे? कॉर्डेट से बने, तो सारे वर्टिब्रेट कॉर्डेट हो सकते हैं, पर सारे के सारे कॉर्डेट वर्टिब्रेट नहीं हो सकते हैं, समझ रहे हैं मेरी बात? हाँ, all chordates are not vertebrate but all vertebrate are chordate. Clear है बिल्कुल? यहां तक कोई डाउट है तो मुझे बताओ, यस या नो? नहीं होगा, ठीक है। अब कंपाइल कर लेते हैं। जैसे किंगडम एनिमेलिया की बात करता हूं, मेन फीचर क्या है? मल्टी सेलुलरिटी। तो इसको लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन के बेस पर डिवाइड कर सकते हो, ठीक है। Cellular level of organisation, tissue level of organisation या organ system level of organisation, ठीक है। तो सेलुलर और टिश्यू या organ, organ system level of organisation में दो में डिवाइड कर दिया इन्होंने। सेलुलर कहां देखने को मिलेगा? सेलुलर देखने को मिलेगा पोरीफेरा के अंदर। तो पोरीफेरा की फीचर देख, सिमेट्री कैसी होगी पोरीफेरा के अंदर? मोस्टली एसिमेट्रिकल होते हैं, some show radial symmetry. Body cavity coelom acoelomate होते हैं क्योंकि यहाँ सीलोम बनी ही नहीं थी। यहां तक कोई डाउट? हाँ हाँ, अगर मैं बात करता हूं जिनमें टिश्यू ऑर्गन या organ system level of organisation होता है, वहां पर ध्यान रखना है रेडियल, ठीक है, रेडियल और बाइलेटरल सिमेट्री देखने को मिलेगी, रेडियल और बाइलेटरल सिमेट्री, समझ रहे हो? हाँ, बॉडी कैविटी की बात करता हूं तो एसिलोमेट भी होते हैं जैसे सिलेंटर टिनोफोरा। सिलोमेट में बात करते हैं तो सूडो सिलोमेट और ट्रू सिलोमेट थे। स्यूडो का मतलब फॉल्स, जैसे आप देख रहे हो ना कि आइस पैक या और तमाम चीजें लगा करके ब्लीडिंग को रोका जाता है, ठीक है। तो विदाउट बॉडी कैविटी प्लेटिहेलमिन्थीस में कोई कैविटी नहीं होती, सॉलिड मेसोडर्म होती है इसके पास। ये क्वेश्चन पूछा गया है, सॉलिड मेसोडर्म क्यों? क्योंकि प्लेटीहेलमिन्थीस के अंदर कोई भी किसी भी प्रकार की कैविटी नहीं थी। हाँ, एस्केलमिन्थीस में कैविटी थी जिसको सूडोसिलोम बोलोगे, पर इसके पास कोई कैविटी थी ही नहीं, समझ गए? हाँ, एस्केलमिन्थीस की बात करते हैं तो सब कुछ ठीक है, पर इसका कोई मतलब वो नहीं है, ठीक है। एस्केलमिन्थीस तो प्लेटीहेलमिन्थीस, एस्केलमिन्थीस और सिलोमेट की अगर बात करते हैं, ट्रू सिलोमेट की, ठीक है, तो एनिलिडा, ऑर्थोपोडा, मोलस्का, इकाइनोडर्मेटा, सारे के सारे ट्रू सिलोमेट है। फिर से बोल रहा हूं, अगर मैं सीलोम की बात करता हूं तो सीलोम के बेस पे एनिमल एसिलोमेट है, परिफेरा, ठीक है, आप समझ रहे, सॉरी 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 सॉरी, ठीक है। लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की बात करता हूं, ठीक है, पहले यहाँ किसकी बात चल रही है, ठीक है, एसिलोमेट, ठीक है, एसिलोमेट है, ये भी एसिलोमेट है, प्लेटीहेलमिन्थीस सॉलिड मेसोडर्म देखने को मिलती है। हाँ, यहाँ स्यूडोसिलोमेट आ गई थी एस्केलमिन्थीस के अंदर, फिर ट्रू सिलोम एनिडा से लेके कॉर्डेटा सबके अंदर आ गई थी। तो एक तरीके से एनसीईआरटी ने इस पूरे चार्ट को कंपाइल कर दिया। बस इतना क्या करेंगे, वो कुछ चीजें इरेज कर देंगे, इरेज करके ए बी सी डी लिख देंगे और फिर पूछेंगे इसके बाद बताओ अब क्या है, समझे? हाँ, तो कुछ इस तरीके से मामला चलेगा यहाँ पर, तो समझ में आ गया होगा किस तरीके से चलना है ये। अब बताओ यहाँ तक किसी कोई डाउट शाउट है? हाँ, तो एक पार्ट हमारा खत्म होता है जनरल चीजें। अब पॉरीफेरा से हम चालू करेंगे कहानी, कहानी चालू होगी पॉरीफेरा से। इसको समराइज करता हूं। तो सबसे पहले हमने बात की, मैं कोशिश करना आपको याद हो जाए, ठीक है। सबसे पहले हमने बात की है कि भाई एनिमेलिया है क्या, किंगडम एनिमेलिया क्या है, तो मैंने आपको बता दिया इसके केस में ध्यान रखना है कि ऐसे एनिमल जो यूकैरियोटिक हो, मल्टी सेलुलर हो, ठीक है, और होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन करते हैं, उनको मेटाजोन्स बोलते हैं। These are two type, parazoans और यूमेटाजोन्स। पैराजोन्स के अंदर ओनली और only cellular level of organisation आएगा, यूमेटाजोन्स में टिश्यू से लेके मतलब organ system level of organisation सब आएगा, ठीक है। तो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन के बेस पर एनिमल को क्लासीफाई किया, cellular, tissue, organ, organ system. Organ system के अंदर ही पैटर्न देखने को मिल रहे हैं। पैटर्न में मैंने दो आपको तरीके बता दिए हैं, ठीक है, जैसे आपको याद रखना है सर्कुलेटरी सिस्टम और डाइजेस्टिव सिस्टम, इनके एग्जांपल ध्यान रखने हैं, ठीक है। फिर जर्म लेयर के बेस पर क्लासिफिकेशन कराया, जर्म लेयर के बेस पर डिप्लोब्लास्टिक, ट्रिप्लोब्लास्टिक। डिप्लोब्लास्टिक सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा दो ही हैं, बाद बाकी के सारे ट्रिप्लोब्लास्टिक हैं। बस प्लेटीहेलमिन्थीस में ध्यान रखना सॉलिड मेसोडर्म देखने को मिलती है, ठीक है। फिर इसके बाद आगे बढ़ जाओ, जर्म लेयर के बेस पर क्लासिफिकेशन कराया, भाई अगेन जर्म लेयर की बात करते हैं तो डिप्लोब्लास्टिक, ट्रिप्लोब्लास्टिक, यहाँ तो कोई डाउट है ही नहीं, ठीक है। आगे आ जाओ, जर्म लेयर के बाद सीलोम के बेस पर क्लासिफिकेशन कराया, तीन ध्यान रखने हैं आपको, एसिलोमेट, स्यूडोसिलोमेट और ट्रू सिलोमेट। एसिलोमेट डिप्लोब्लास्टिक भी हो सकते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक भी हो सकते हैं, वो मैंने बता दिया आपको। स्यूडोसिलोमेट का सिर्फ एक ही एग्जांपल ध्यान रखना है, ठीक है, राउंड वॉर्म एस्केलमिन्थीस। प्लेटीहेलमिन्थीस, प्लेटीहेलमिन्थीस हाँ एसिलोमेट में आएगा, सॉलिड मेसोडर्म होती है इनके पास। और फिर एस्केलमिन्थीस के बाद जितने भी हैं सारे के सारे यूसिलोमेट है। कोई डाउट? यहां तक किसी को कोई भी डाउट है तो मुझसे पूछ सकता है। अब चालू करेंगे हम पॉरीफेरा, पॉरीफेरा, ठीक है। फाइलम, फाइलम पॉरीफेरा की बात चल रही थी, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं फाइलम पॉरीफेरा, ठीक है। तो इतना क्लियर हो गया कि बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन में कुछ पॉइंट्स हैं जिसके बेस पर हमने एनिमल को क्लासीफाई किया है, यहां तक आपको याद रखना है। अगर मैं पॉरीफेरा की बात करता हूं तो हम पहले नॉन कॉर्डेट कवर कर रहे हैं, फिर कॉर्डेट कवर करेंगे, ठीक है। फाइलम पॉरीफेरा, पॉरी मतलब पोर, फेरा मतलब बेयरर। ऐसे एनिमल जो पोर को बियर करते थे, धारण करते थे, वो सारे के सारे पॉरीफेरन के अंदर रख दिए, ठीक है। तो बस देखो मेनली पॉरीफेरा के बेसिक फीचर याद रखने मैं पहले ही बोल दे रहा हूं, यहां एकदम रट्टाफिकेशन नहीं चलेगा, पूरा का पूरा आप एक पढ़ रहे हो। मेन फीचर क्या है, एग्जाम्पल क्या है, मेन फीचर क्या है, एग्जाम्पल क्या है, ठीक है। मेन फीचर और एग्जाम्पल। मेन फीचर की बात चल आती है तो हर किसी फाइलम के अंदर बेसिक मेन फीचर मैं आपको बता दूं, मैं कंपाइल करूंगा, जैसे जैसे अभी मैं पॉरीफेरा और नाइडेरिया को कंपाइल करूंगा, ठीक है। भाई पॉरीफेरा कहाँ रहते हैं, उनका हैबिटेट क्या है, उनकी सिमेट्री कैसी है, उनकी क्या जर्म लेयर होती है। पॉरीफेरा में तो कोई जर्म लेयर होती नहीं है, वो सिलेंट्रेटा से स्टार्ट हुई, ठीक है। बॉडी कैविटी किस टाइप की उनकी बॉडी कैविटी है, ठीक है। सीलोम किस टाइप की है, क्या सीलोम है नहीं है, सीलोम तो भाई आगे जाके बनी थी, यहां तो थी ही नहीं, ठीक है। डाइजेशन कैसा है, एक्सक्रीशन, रेस्पिरेशन, सर्कुलेशन, सेगमेंटेशन मिलता है नहीं मिलता, like metameric segmentation, nervous system, reproduction, development and regeneration. ये कुछ पॉइंट्स मैंने मतलब क्लासीफाई कर दिए हैं, ठीक है। इन पॉइंट्स के बेस पर उस एनिमल पर अप्लाई कर दो, बेसिक फीचर पता होने चाहिए। ये बेसिक चीजें सभी पर अप्लाई होंगी जो मैंने अभी रिमेनिंग वाले पार्ट के अंदर कंपाइल कराई हैं, ठीक है। जैसे पॉरीफेरा की बात करते हैं, इनका हैबिटेट क्या है, कहां मिलते हैं पॉरीफेरन्स, तो आप बोलोगे पॉरीफेरन्स मोस्टली मरीन यानी समुद्री जल में मिलते हैं, but some present in fresh water. Fresh water का मतलब, जैसे फ्रेश वाटर का मतलब रिवर वाटर, ठीक है, आप समझ रहे हो, पॉन्ड वाटर, ठीक है। फ्रेश वाटर जैसे स्पॉन्जेला फ्रेश वाटर में मिलती है, ठीक है। इनकी सिमेट्री कैसी होती है भाई, स्पॉन्जेस की सिमेट्री की बात करते हैं तो मोस्टली, ठीक है, देखो रेडियल सिमेट्री भी होती है, रेडियल सिमेट्री भी होती है, यस, और एसिमेट्रिक भी होती है। तो मोस्टली स्पॉन्जेस एसिमेट्रिकल होती है, but some show radial symmetry. Mostly asymmetric, कोई सिमेट्री नहीं होती, but some show radial symmetry. Germ layer Porifera में सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, कैसा, सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, वो पहले ही बता दिया मैंने। पॉरीफेरा में सेलुलर, सिलेंट्रेटा टीनोफोरा में टिश्यू, प्लेटी एलमंथीज में ऑर्गन, और एस्केल्मिन्थीज से कॉर्डेटा तक सबके अंदर organ system level of organisation, ठीक है, ठीक है। जर्म लेयर नहीं होंगे यहां पर। बॉडी कैविटी भाई स्पॉन्जोसील होती है, बॉडी कैविटी, बॉडी की अपनी कैविटी होती है स्पॉन्जोसील, सील मतलब कैविटी, गुहा। सीलोम नहीं होती यहां पर। सीलोम कहां से बनी थी भाई, सीलोम एसीलोम, एसीलोमेट सिलेंट्रेटा टीनोफोरा थे, ठीक है। सूडोसीलोम, सूड और अच्छा सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा और प्लेटीहेलमिन्थीस और सूडोसिलोमेट एस्केहेलमिन्थीस, उसके बाद सीलोम चालू हुई थी, ठीक है, ठीक है। सीलोम डाइजेशन, हाँ भाई सेल है, डाइजेशन तो करेंगे, पर कोई कैनाल नहीं है, कोई उनका डाइजेस्टिव ट्रैक नहीं है, ठीक है। तो सेल ही अपने न्यूट्रिएंट को एब्जॉर्ब करके अपने अंदर डाइजेशन करते हैं, तो इंट्रासेलुलर डाइजेशन होगा, ठीक है। एक्सक्रीशन बॉडी सरफेस से ही नाइट्रोजनस वेस्ट निकल जाते हैं। रेस्पिरेशन बॉडी सरफेस से ही होता है। सर्कुलेशन यहाँ कोई नहीं था, वाटर के मूवमेंट से ही सब कुछ हो रहा है, वाटर कैनाल सिस्टम देखने को मिलेगा। सेगमेंटेशन, यहाँ कोई सेगमेंटेशन नहीं है। एनिलिडा, ऑर्थोपोडा और कॉर्डेटा, तीन ही एग्जांपल बताए हैं सेगमेंटेशन के अंदर मैंने। नर्वस सिस्टम, यहाँ कोई नर्वस सिस्टम नहीं है, नर्व ही नहीं है। हाँ, सिलेंट्रेटा में पहली बार सिंपल टाइप का नर्व सेल बना था। रिप्रोडक्शन, हाँ अगर मैं पॉरीफेरन की बात करता हूं तो यहाँ पर रिप्रोडक्शन सेक्सुअल भी होता है, एसेक्सुअल भी होता है। स्टार्टिंग के एनिमल में एसेक्सुअल डोमिनेंट है, यानी आगे जाकर के नॉन कॉर्डेट से कॉर्डेट में जाओगे वहां सेक्सुअल डोमिनेंट होगा, मतलब सेक्सुअल ज्यादा देखने को मिलेगा। जैसे आगे बढ़ते जाओगे सेक्सुअल डोमिनेंट होता जाएगा। क्यों? क्योंकि वेरिएशन चाहिए थे नेचर को, भिन्नताएं चाहिए थी, और भिन्नताओं वेरिएशन के लिए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जरूरी है, ठीक है। डेवलपमेंट, स्टार्टिंग में जो भी एनिमल पढ़ोगे, ठीक है, उनमें इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होगा, मतलब लार्वा देखने को मिलेगा। आगे बढ़ोगे उसमें डायरेक्ट डेवलपमेंट होगा, लार्वा देखने को नहीं मिलेगा। रीजनरेशन, पॉरीफेरा के अंदर क्या रीजनरेशन मिलता है, ठीक है, सिलेंट्रेटा में रीजनरेशन अच्छा मिलता है और प्लेनेरिया प्लेटीहेलमिन्थीस में तगड़ा मिलता है, ठीक है। तो समझ में आया, ये कुछ बेसिक फीचर हैं। इसके अलावा क्या पॉरीफेरन्स के कोई खास फीचर भी हैं? यस, वाटर कैनाल सिस्टम, ये उनका मेन फीचर है जिसको आपको अलग से याद रखना है, ठीक है। और एग्जाम्पल ध्यान रखने, ऐसी हर फाइलम का ये पार्ट आपको याद रखना है, स्पेसिफिक फीचर याद रखने हैं और एग्जाम्पल, तीन बातें, ये पार्ट, स्पेसिफिक फीचर और फाइलम, सॉरी एग्जाम्पल, ठीक है। पर एनसीईआरटी मुझे पूरी करानी है, जिससे एनसीईआरटी कोई लाइन आपकी मिस ना हो जाए रिवीजन के अंदर। अब मैं समझ में आ गया ना, मतलब मैं बताना चाह रहा हूं कि करना कैसे है, कैसे इसको टिप्स पर लेकर के आना है, फिंगर टिप्स पर, ठीक है। तरीका मैंने बता दिया, अब आ-, वापस आ रहा हूं, स्टार्ट कर रहा हूं मैं। जैसे अब एनसी, ये सब टोटल एनसीईआरटी है, मैंने एनसीईआरटी से बाहर एक लाइन लिखी ही नहीं है, मतलब एनसीईआरटी की लाइनों को मैंने पॉइंट्स में कन्वर्ट किया है जिससे कि तुरंत वो एकदम ब्रेन में सेट हो जाए। मैं डायरेक्टली एनसीईआरटी छाप देता तो कॉर्डेटा नॉन कॉर्डेटा में वो याद नहीं होता, ठीक है। एनसीईआरटी के पॉइंट्स को लाइन में तोड़ दो तो कैसे याद होते हैं, देखो जैसे पहला पॉइंट यही दे रखा है, they are generally marine and mostly asymmetrical in, ठीक है, नेचर। तो मरीन है but some present in fresh water, ठीक है, आप समझना, ठीक है। दे आर जनरली कैसे हैं, मरीन, हम्म, दे आर जनरली कैसे मरीन और कैसे एसिमेट्रिकल, एसिमेट्रिकल, ये दो पॉइंट ध्यान रखने हैं। और जब मरीन की बात आएगी तो some present in fresh water, some present in fresh water. और फ्रेश वाटर में एक ही एग्जांपल है स्पॉन्जेला, जैसे स्पॉन्जेला, स्पॉन्जेला, ठीक है भाई। सिमेट्री कैसी होती है? मोस्टली एसिमेट्रिकल होते हैं, सम के अंदर रेडियल सिमेट्री होती है, सम रेडियल सिमेट्री। मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूँ जो स्टार्टिंग के मैंने आपको कुछ पॉइंट्स लिखाए हैं, बस उन्हीं पॉइंट के अराउंड, ठीक है, सारी कहानी घूमेगी, ठीक है। मैं इसलिए मैं ट्रिकली समझाना चाह रहा हूँ पूरा animal kingdom उन, तो आपने अगर पहले समझ लिया ये मेन पॉइंट्स हैं, पूरी कहानी इन पॉइंट्स के अराउंड ही घूमेगी, ठीक है। जहां आपको फ्लक्चुएशन लगता है उन पॉइंट्स को आप नोट कर लोगे, ठीक है। अगर मेरा बस चले तो उन पॉइंट्स को मैं एक साथ कंपाइल करा दूं, मतलब पर ऑनलाइन पॉसिबल नहीं है, ऑफलाइन पॉसिबल रहता है ये, ठीक है। एग्जाम्पल एक साथ करा दूं, वो मैं करा भी रहा हूं यहाँ पर, ठीक है, आप समझ रहे हो। पर अभी neet का एग्जाम पास आ रहा तो एनसीईआरटी की लाइन में से ना हो जाए, इससे कहीं से भी लाइन उठा लेते हैं कभी-कभी ये लोग, ठीक है, स्टेटमेंट और उसके अंदर असर्शन रीजन के अंदर, तो वो क्वेश्चन भी ना छूट जाए। तो मेरी प्रायोरिटी ये है कि इस सेशन में जितना पढ़ा दूं उससे पूरा neet आपका पूरा neet मिल जाए, एक क्वेश्चन ना छूटे आपसे, ठीक है। तो ये रहेगा, पर ट्रिकली कराऊंगा मैं, ऐसा सिंपल उठा करके नहीं कराने वाला, ठीक है, जिससे कि वो चीज सेट, सेट हो जाए ब्रेन के अंदर। तो they are generally marine but some present in fresh water, Spongilla asymmetrical, some show radial symmetry, ठीक है, क्लियर है, बिल्कुल दो पॉइंट क्लियर हो गए। These are primitive, primitive का मतलब है सबसे पहले स्टार्टिंग जहां से हुई थी, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है जहां सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है। प्रिमिटिव का मतलब सबसे पहले मल्टी सेलुलर एनिमल है भाई, यहीं से स्टार्टिंग हुई थी किंगडम एनिमेलिया की, और सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, इसमें तो कोई डाउट है नहीं चार पॉइंट्स के अंदर। ऑर्गेनाइजेशन क्लियर हो गया, मल्टी सेलुलरिटी क्लियर हो गई, हैबिटेट क्या है, कहाँ रहते हैं, mostly marine but some present in fresh water, symmetry clear हो गई भाई, मोस्टली एसिमेट्रिकल होते हैं but some show radial symmetry. चारों में कोई डाउट? डायग्राम पहचान में आपको आने चाहिए क्योंकि क्वेश्चन डायग्राम से भी बनते हैं। जैसे पहला डायग्राम दे रखा है उन्होंने साइकॉन का, ये पहला जो दे रखा है वो साइकॉन का है, साइकॉन का दे रखा है क्योंकि एनसीईआरटी के डायग्राम आपको याद रखने पड़ेंगे। दूसरा यू स्पॉन्जिया, ये बाथ स्पॉन्ज होती है यू स्पॉन्जिया, ये दूसरा दे रखा है यू स्पॉन्जिया, और तीसरा दे रखा, दे रखा है उन्होंने स्पॉन्जेला, ठीक है, जो एसिमेट्रिकल है, एसिमेट्रिकल है स्पॉन्जेला, फ्रेश वाटर में रहती है। तो साइकॉन, यूस्पॉन्जिया, स्पॉन्जेला, ये आपको डायग्राम मतलब, अ, दिखने चाहिए, दिखते ही यार अच्छा ये तो यू, ये तो, अ, साइकॉन नजर आ रही है, ये लग रहा है कि इसे रगड़ करने वाला वो बाथ स्पॉन्ज है, अच्छा इस तरीके का कोई नजर आ जाएगा आप समझ जाओगे स्पॉन्जेला है, डिफरेंट ही इसका स्ट्रक्चर है, ठीक है। आगे बढ़ रहा हूं मैं, स्पॉन्जेस हैव, अब देखो स्पेसिफिक फीचर क्या है, ये ये इसका सबसे स्पेसिफिक फीचर है, सबसे स्पेसिफिक फीचर है, क्योंकि इसके पास क्या होता है, कैनाल सिस्टम होता है, canal system, water canal system, ठीक है, वाटर ट्रांसपोर्ट के लिए, वाटर ट्रांसपोर्ट के लिए वाटर ट्रांसपोर्ट सिस्टम या वाटर कैनाल सिस्टम बोल सकते हो उसको, वाटर कैनाल सिस्टम बोल सकते हो। ये खास फीचर है जो क्या काम करता है, हेल्प करता है फूड को इकट्ठा करने में, respiration, exchange of gases, removal of waste, यहां तक कि रिप्रोडक्शन, फर्टिलाइजेशन एंड फर्टिलाइजेशन, इन सब में हेल्प करता है। कैसे करता है इन सब के अंदर हेल्प, बस मेन चीज ध्यान रखना, मैं क्लिक कर रहा हूं जहां से क्वेश्चन आएगा। पहला क्वेश्चन बनेगा कौन सा सिस्टम इसका स्पेसिफिक फीचर है, वाटर कैनाल सिस्टम, क्या फंक्शन है इस कैनाल सिस्टम से, ये अपना फूड को भी ले लेते हैं क्योंकि भाई सिसाइल होते हैं अटैच विद सॉलिड सरफेस, ठीक है, ये रेस्पिरेशन भी कर लेते हैं, एक्सक्रीशन भी कर लेते हैं और रिप्रोडक्शन में, फर्टिलाइजेशन में भी हेल्प कर लेते हैं इससे, ठीक है। कैसे पॉसिबल है, देखो ऐसे पॉसिबल है। ये स्पॉन्जेस है, स्पॉन्जेस की पूरी बॉडी पर पोर होते हैं, पोर बियरर एनिमल है, अटैच विद सॉलिड सरफेस, चिपके हुए सॉलिड सरफेस से, बिल्कुल प्लांट की तरह, इनिशियल एनिमल्स हैं। इन पोर को बनाने वाले जो सेल्स नजर आ रहे हैं, ठीक है, इन सेल्स को हम बोलते हैं स्पेशली, ठीक है, पोरोसाइट, पोरोसाइट, इन सेल्स को बोलते हैं पोरोसाइट। मैंने लिख दिए सेल्स एक साथ लिखे होंगे, ठीक है। <clears throat> ठीक है, तो यहां पर जो ये पोर्स बन रहे हैं, इन पोर, सम, समझ रहे हो, इस पोर्स को हम बोलते हैं पोरोसाइट ऑस्टियम, बिल्कुल। और इसकी जो ओपनिंग होती है ना उसको ऑस्टिया बोलते हैं, जहां से भाई कोई भी ओपनिंग होगी उसको ऑस्टिया टर्म यूज करेंगे। स्पॉन्जेस हैं, इसमें इस तरीके से पोर बनाने वाले पोरोसाइट सेल्स हैं, जो ओस्टियम, ऑस्टियम इस पोर को बोलते हैं। पोर से वाटर एंटर करता है, वाटर हमेशा पोर से एंटर करेगा, ठीक है। तो ऑस्टियम, ठीक है, आप समझ रहे हो, इन करंट पोर, जहां से पानी एंटर करता है, जहां से वाटर एंटर करता है, वाटर अंदर आएगा, अंदर से घूमता हुआ घूमता हुआ, ठीक है, ऑस्कुलम से बाहर निकल जाएगा, ठीक है, यहां से आया और यहां से बाहर, ठीक है। तो वाटर ऑस्टियम से एंटर कर रहा है स्पॉन्जोसील में, यहां सेल्स होते हैं फ्लैजिलेटेड सेल्स, ये फ्लैजिला इसको तेजी से वाटर करंट बना के बाहर निकालेंगे और बाहर निकल जाएगा। ऑस्टिया, स्पॉन्जोसील, ऑस्कुलम आउट। तो वाटर एंटर करेगा ऑस्टियम, ऑस्टियम से स्पॉन्जोसील, स्पॉन्जोसील से ऑस्कुलम, ऑस्कुलम से आउट। ये है वाटर कैनाल सिस्टम। इस वाटर कैनाल सिस्टम में वाटर करंट यानी वाटर के फ्लो के लिए खास टाइप के सेल्स होते हैं। एनसीईआरटी ने अगला दे रखा है, इनको कॉलर सेल बोलते हैं क्योंकि कॉलर जैसा स्ट्रक्चर होता है इनके पास, और एक सीलिया भी इनके पास होता है, ठीक है। तो सीलिया वाटर करंट के, वाटर करंट बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, वाटर करंट, ठीक है। तो ये कंटिन्यू सिलिएटेड कॉलर सेल या कोहिनोसाइट सेल भी बोलते हैं, ठीक है। ये अटैच होते हैं, ये वाटर करंट बना करके वाटर को बाहर निकालते हैं। क्लियर बिल्कुल? हाँ, तो सेल का डायग्राम भी दे दिया है। ये है कैनाल सिस्टम या वाटर करंट या वाटर कैनाल सिस्टम, कुछ भी बोल सकते हो उसको, ठीक है।
क्लियर है बिल्कुल? अटैच विद सॉलिड सरफेस, बस बेसिक बातें मैंने लिख दी हैं कि भाई यहाँ एक आउटर लेयर होती है, एक इनर लेयर होती है, ठीक है। पिनेको, पिनेकोसाइट्स, इसकी आउटर लेयर पिनेकोडर्म बनाते हैं, ठीक है। कोहिनोसाइट, कोहिनोसाइट इसकी इनर लेयर कोहिनोडर्म बनाते हैं, और दोनों के बीच में कुछ एक जेली लाइक सब्सटेंस भरा हुआ है जिसमें अमीवोसाइट्स होते हैं एक तरीके से, जो डिफरेंट टाइप के सेल्स में कन्वर्ट हो जाते हैं, ठीक है। अमीवोटल मूवमेंट शो करते हैं, यही स्पिक्यूल्स बनाते हैं, कुछ कंटिकाएं जैसा, लाइक अ स्पिक्यूल्स, कांटे जैसे स्ट्रक्चर, जो इनका स्केलेटन है, एक तरीके से स्केलेटन है, इनका स्केलेटन सिस्टम बना रहे हैं, ठीक है। ये इसका प्रॉपर स्ट्रक्चर है स्पॉन्जेस का, अटैच विद सॉलिड सरफेस, पूरी बॉडी पर पोर है, ठीक है। पोरोसाइट्स पोर बना रहे हैं जहां से वाटर एंटर कर रहा है, अंदर की कैविटी को हम क्या बोलेंगे, स्पॉन्जोसील, और बाहर निकल रहा है ऑस्कुलम से। इस वाटर के फ्लो, मूवमेंट, करंट की वजह से जो छोटे छोटे, ठीक है, फिलीज वगैरह होते हैं, उनको स्पॉन्ज उसको आसानी से जब वो यहां से एंटर करेंगे, ये कोहिनोसाइट उसको ट्रैप कर लेंगे और अपने अंदर डाइजेशन कर लेंगे। इसी सिस्टम के थ्रू रेस्पिरेशन हो रहा है, इसी के थ्रू एक्सक्रीशन हो रहा है, इसी के थ्रू जो मेल गैमीट होते हैं वो अंदर आकर के फीमेल गैमीट को फ्यूज कर देते हैं, फर्टिलाइज कर देते हैं, यानी रिप्रोडक्शन फर्टिलाइजेशन में भी हेल्प कर रहा है। वाटर कैनाल सिस्टम समझ में आ गया? तो canal system, water canal system, ठीक है, यहां तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए, स्ट्रक्चर क्लियर है। ये इसका स्पेसिफिक फीचर है स्पॉन्जेस का, ठीक है। कोहिनोसाइट्स या collar cell line the spongocoel and the canals. तो जो अंदर स्पॉन्ज के अंदर की जो लेयर है उसकी लाइनिंग किससे हो रही है, कॉलर सेल से हो रही है, कोहिनोसाइट सेल से हो रही है, जिनके पास सीलिया होता है, जो वाटर करंट या वाटर के फ्लो के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है। चलो ये इसका स्पेसिफिक फीचर हो गया। काम कैसे करता है समझा दिया मैंने, ठीक है। अब डाइजेशन कैसे होगा भाई? डाइजेशन ऐसा तो है नहीं इनके पास कोई डाइजेस्टिव कैनाल है, छोटे छोटे कॉलर सेल्स हैं, उनमें छोटे छोटे माइक्रोविलाई जैसे स्ट्रक्चर लगे हुए हैं, कोई भी चीज अंदर आती है वाटर के थ्रू उसमें ट्रैप हो जाती है, उसको सेल के अंदर लेकर के डाइजेशन कर लेते हैं। तो सेल के अंदर डाइजेशन होता है, इंट्रासेलुलर डाइजेशन, ओनली एक ही ऑप्शन है। तो डाइजेशन इंट्रासेलुलर होगा। The body is supported by the skeleton, मैंने बताया स्पिक्यूल्स होते हैं, स्पिक्यूल्स होते हैं अभी बताया मैंने, और फाइबर भी होते हैं, कुछ फाइबर्स भी होते हैं इनके अंदर। ये एक तरीके से इनका सपोर्टिंग सिस्टम बनाते हैं, इनका स्केलेटन बनाते हैं, ठीक है। Sex are not separated. Starting में एनिमल के अंदर अगर एक ही एनिमल में मेल और फीमेल ऑर्गन है या टाइप के सेल्स हैं, या एक ही सेल मेल और फीमेल गैमीट बनाने में सक्षम है, तो उसको बोलते हैं, ठीक है, मोनोएसियस, एक के अंदर दोनों, मोनोएसियस, ठीक है, या हर्माफ्रोडाइट भी बोल सकते हो, ठीक है, आप समझ रहे हो, या यूनी, आप समझ रहे हो ना, H M B, sorry bisexual बोलोगे, हर्माफ्रोडाइट मोनोइसियस बाइसेक्सुअल। कंफ्यूजन ना हो जाए तो मैंने एक ट्रिक बना दी है, H M B, H M B आपको याद रहेगा, और एक D U, Delhi university. H M B का मतलब होता है, एच मतलब हर्माफ्रोडाइट, बी मतलब मोनोइसियस, बी मतलब बाइसेक्सुअल।
एच मतलब हर्माफ्रोडाइट, एम मतलब मोनोसियस, बी मतलब बाइसेक्सुअल। क्लियर है बिल्कुल। इसका मतलब है मेल और female reproductive organ present in single organism. Term आ जाए हर्माफ्रोडाइट, मोनोसियस है, बाइसेक्सुअल, एक ही बात है। डीयू दिल्ली यूनिवर्सिटी, डी मतलब डायोसियस, जहां पर सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म मिलेगी, मेल अलग होगा फीमेल अलग होगा। यू मतलब यूनिसेक्सुअल, यानी एक के पास सिर्फ एक ही सेक्स होगा, एक ही टाइप के गैमीट बनाने में कैपेबल है। तो डीयू दिल्ली यूनिवर्सिटी याद रहेगा, डायोसियस यूनिसेक्सुअल और सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म मिलेगी, ठीक है। यू मतलब यूनिसेक्सुअल, डायो डायोसियस यूनिसेक्सुअल। कोई डाउट? तो ये टर्मिनोलॉजी है, मैं चाह रहा हूं कंसेप्ट लेते हुए आगे बढ़ो, ठीक है। तो अब पॉरीफेरा के अंदर, क्योंकि लास्ट में मैं रिप्रोडक्शन वाला टर्म यूज करूंगा उस पूरी टेबल के अंदर, तो पूछूंगा बताओ उसमें रिप्रोडक्शन कैसा होता है, ठीक है। हम लोग सामने बैठे होते तो पूछता कि बेटा हैबिटेट क्या है इसका, ठीक है, इसका सिमेट्री कैसी है इसमें, और समझ रहे हो ना, कैविटी मिलती है नहीं मिलती है, सीलो मिलती है नहीं मिलती है, सेगमेंटेशन होता है नहीं होता। तो सामने तो हम डिस्कशन कर सकते हैं, पर यहां आपको समझना होगा, ठीक है। यहां तक कोई डाउट? डायोसियस यूनिसेक्सुअल, ये दो टर्म याद रखने हैं, एचएमबी और डीयू, कोई डाउट नहीं होगा। Sex are not separated यानी हर्माफ्रोडाइट होता है। Egg and sperm are produced by the same individual. Sponge reproduce asexually, asexually भी रिप्रोड्यूस करते हैं बाय फ्रेगमेंटेशन, छोटे छोटे टुकड़े इनके टूट करके फिर से एक नई स्पॉन्ज बना लेते हैं, और सेक्सुअली भी करते हैं क्योंकि गैमीट यहां बनते हैं, क्योंकि गैमीट यहां पर बनते हैं। फर्टिलाइजेशन इंटरनल होगा एक्सटर्नल होगा, भाई बाहर नहीं हो सकता। तो मेल गैमीट घूमते हुए घूमते हुए कैनाल सिस्टम के थ्रू अंदर आते हैं और अंदर जो फीमेल गैमीट के सेल होते हैं उनको फ्यूज कर देते हैं, तो फर्टिलाइजेशन इंटरनल होगा। डेवलपमेंट इनडायरेक्ट होगा क्योंकि लार्वा यहां पर मिलता है, इनडायरेक्ट है डेवलपमेंट, डेवलपमेंट इनडायरेक्ट है क्योंकि लार्वा देखने को मिलता है। आप समझ गए? यहां तक कोई डाउट? मतलब एक में मैं पहले मैं टाइम इसलिए लगा रहा हूं क्योंकि आपको समझना होगा कि आपको कैसे सारे फाइलम पढ़ने हैं। अब आंखें बंद करके बैठ के रिकॉल किया, भाई समझना मेरी बात, फिर इसको मैं कंपाइल कर दूंगा सारे सारे के सारे फाइलम से। अच्छा, sponge Porifera, pore bearer animal, sir ने बताया था इनका हैबिटेट क्या है। आप बोलोगे marine but some present in fresh water, ठीक है। इनमें लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कैसा होता है? इनमें सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है। इनमें सिमेट्री कैसी होती है? Mostly asymmetrical but some show radial symmetry. आप समझना, इनके अंदर सीलोम होती है, सीलोम अभी नहीं बनी थी, ठीक है। सिलेंट्रेटा टिनोफोरा और प्लेटियलमंथीज में एसिलोमेट थे। हाँ, एस्केलमंथीज जो थे राउंड वॉर्म, उसमें सूडोसिलोम थी, उसके बाद ट्रू सिलोम थी सबके अंदर। अच्छा, पर कैविटी तो होती है, हाँ स्पॉन्जोसील होती है कैविटी। क्लियर है बिल्कुल।
समझ में आ गया, सेगमेंटेशन यहाँ होता नहीं है, ठीक है। हाँ, अब अगर हम बात करते हैं इनका स्पेसिफिक फीचर क्या है, तो आप जरूर बोलोगे इनके पास कैनाल सिस्टम देखने को मिलता है, वाटर कैनाल सिस्टम, ठीक है, जो फूड को पकड़ने में, रेस्पिरेशन, समझ रहे हो, एक्सक्रीशन, फर्टिलाइजेशन सब में हेल्प करता है, जिसमें ऑस्टियम से वाटर एंटर करता है, स्पॉन्जोसील अंदर से लाइंड होती है कॉलर सेल या कोहिनोसाइट सेल से, जो वाटर करंट के थ्रू, ऑस्कुलम के थ्रू वाटर को बाहर निकाल देते हैं। तो इसको बोलते हैं वाटर कैनाल सिस्टम, जो यहाँ देखने को मिलता है, जो इसका स्पेसिफिक फीचर है। क्लियर? बिल्कुल। इसके अंदर छोटे छोटे अमीबोसाइट्स होते हैं जो किसी भी सेल में कन्वर्ट हो सकते हैं, ठीक है। कॉलर सेल अंदर से पूरी कैविटी को इंटरनल लाइंड करते हैं, छोटे छोटे स्पिक्यूल्स और स्पॉन्जिन फाइबर इसका स्केलेटन बनाते हैं। फिनिश। लास्ट में रिप्रोडक्शन की बात करेंगे, ठीक है। डाइजेशन इंट्रासेलुलर होगा, एक्स्ट्रासेलुलर होगा। डाइजेशन हमेशा इंट्रासेलुलर होगा पॉरीफेरा के अंदर, क्योंकि बाहर नहीं हो सकता, बाहर पानी भरा हुआ है, ठीक है। क्लियर है बिल्कुल? हाँ। तो रिप्रोडक्शन, तो रिप्रोडक्शन में सबसे पहले आएगा कि इसमें सेक्सुअलिटी क्या है, यूनिसेक्सुअल है, एचएमबी है, डीयू, आप बोलोगे एचएमबी है। फर्टिलाइजेशन सेक्सुअल भी होता है प्लस में रिप्रोडक्शन एसेक्सुअल भी होता है। एसेक्सुअल फ्रेगमेंटेशन, सेक्सुअल में गैमीट बनते हैं, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है, सॉरी इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है क्योंकि बाहर तो पानी भरा हुआ है। मेल गैमीट फ्लोट करते हैं और कैनाल सिस्टम के थ्रू अंदर आकर के फीमेल गैमीट को फर्टिलाइज कर देते हैं। एग्जाम्पल बहुत ज्यादा नहीं है, तीन एग्जाम्पल हैं। साइकॉन, साइकॉन मैंने डायग्राम दिखाया था साइकॉन का आपको जस्ट अभी थोड़ी देर पहले, इसको स्काइफा बोलते हैं, ये ध्यान रखना है, ठीक है। स्पॉन्जेला फ्रेश वाटर स्पॉन्ज है, स्पॉन्जेला फ्रेश वाटर स्पॉन्ज है, यूस्पॉन्जिया बाथ स्पॉन्ज है। तीन ही एग्जांपल हैं। साइकॉन जिसको स्काइफा बोलते हैं, अगर आप अभी भी ध्यान से बस एग्जांपल लिखते जाओ मेरे साथ साथ, ओनली एक पेपर बना लो, ठीक है, उसमें सारे एग्जांपल, पहला पॉरीफेरा लिखो, तीन एग्जांपल मैं बता रहा हूं, साइकॉन, स्काइफा, दोनों नेम लिखने हैं, क्वेश्चन दोनों पे आएगा, ठीक है। यूस्पॉन्जिया, यूस्पॉन्जिया बाथ स्पॉन्ज, रगड़ रगड़ के नहाते हैं क्योंकि इसमें स्पीक्यूल्स नहीं होते, कंटिकाएं नहीं होती, ओनली फाइबर्स होते हैं, तो नहाने में यूज कर सकते हो। और Spongilla fresh water, fresh water sponge, ठीक है। फाइलम इसलिए थोड़ा टाइम दिया इसको, आप, आपको स्ट्रेटजी समझ में आनी चाहिए कि कैसे आपको ये सारे फाइलम टिप्स पर लाने हैं, ठीक है। तो पॉरीफेरा हमारा खत्म हुआ। अब ऐसे ही हम सिलेंट्रेटा, देखो ये मैंने अलग से लिख भी दिया है, टाइप्स ऑफ रिप्रोडक्शन, सेक्सुअल भी है, एसेक्सुअल भी है। सेक्सुअल में फर्टिलाइजेशन इंटरनल होगा, डेवलपमेंट इनडायरेक्ट होगा क्योंकि लार्वा यहां पर प्रेजेंट होता है। एसेक्सुअल में फ्रेगमेंटेशन एनसीईआरटी ने मेनली दे रखा है, रीजनरेशन, ठीक है। हाँ, बडिंग की बात करते हैं तो बडिंग इसमें दो होती है, बाहर वाली बड और अंदर वाली बड, ये खास बात है, ठीक है। इंटरनल बडिंग एक खास टाइप का स्ट्रक्चर है, अंदर एक बड बन जाती है अंदर कैविटी के अंदर। एक्सटर्नल बडिंग तो मतलब पता है प्लांट में बड निकल आती है, उससे फिर और ब्रांच निकल आती है। इंटरनल बडिंग को हम जेम्यूल बोलते हैं, कुछ इस तरीके की बड होती है, ठीक है, उसके अंदर छोटे छोटे सेल्स होते हैं, ठीक है, अमीबोसाइट्स। ये फ्रेश वाटर स्पॉन्ज में स्पेशली देखने को मिलती है इंटरनल बड्स, ठीक है, ओनली फ्रेश वाटर स्पॉन्ज के अंदर। तो यहां तक समझ में आया होगा। अब मल्टीपल टाइम में इन सारे फाइलम को बार बार कंपाइल कराऊंगा, ठीक है। लास्ट तक सारे फाइलम टिप्स पर होंगे और इनके एग्जाम्पल टिप्स पर होंगे, ठीक है। एग्जाम्पल को मैं अलग से भी करा रहा हूं, फिर कंपाइल भी कराऊंगा, ठीक है, जैसे कि मेमोरी जनरेट हो जाए आज। अब सिलेंट्रेटा वही वही जैसे अब देखो कुछ करना नहीं है आपको, ये चीजें आपको, ठीक है, ये समझ में आ गया। Habitat, Porifera mostly marine but some present in fresh water. Coelenterata की बात करेंगे, again mostly mostly marine, some present in fresh water, जैसे हाइड्रा। सिमेट्री, यहां बोलोगे mostly asymmetrical, some show radial symmetry, यहां रेडियल सिमेट्री। जर्म लेयर, यहां कुछ नहीं होती, यहां डिप्लोब्लास्टिक। बॉडी कैविटी, यहां पर स्पॉन्जोसील, यहां गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी। सीलोम, यहां कोई सीलोम नहीं होती, यहां पर आप बोलोगे एसीलोमेट, डिप्लोब्लास्टिक एसीलोमेट। डाइजेशन, इसमें ओनली और ओनली इंट्रासेलुलर, यहां पर एक कैनाल होती है जिसमें बाहर भी डाइजेशन होता है अंदर भी होता है, एक्स्ट्रा इंट्रा दोनों मिलेगा। एक्सक्रीशन, दोनों के अंदर एक्सक्रीशन जनरल बॉडी सरफेस से होगा, दोनों के अंदर रेस्पिरेशन जनरल बॉडी सरफेस से होगा। सर्कुलेशन, अभी सिस्टम डेवलप नहीं हुआ, दोनों के अंदर वही सिंपल सर्कुलेशन, सर्कुलेशन नहीं है मतलब वही वाटर वगैरह के थ्रू हो रहा है, ठीक है। सेगमेंटेशन दोनों के पास नहीं है। नर्वस सिस्टम यहां नहीं है, पर यहां पर सिंपल टाइप का नर्व सेल, याद हो नर्वस सिस्टम में बताया भी था मैंने, ठीक है, apolar type of nerve cell यहां बन गए थे। रिप्रोडक्शन, भाई यहां पर रिप्रोडक्शन सेक्सुअल एसेक्सुअल दोनों होता है, यहां पर भी सेक्सुअल एसेक्सुअल दोनों होता है। क्लियर है, यहां तो कोई डाउट? हाँ, यहां पर भी डेवलपमेंट इनडायरेक्ट है, लार्वा मिलेगा यहां पर, यहां पर भी लार्वा है, ठीक है। रीजनरेशन लगभग दोनों के अंदर रीजनरेशन पावर होती है, हाइड्रा में तो काफी होती है, ठीक है। तो ये बेसिक फीचर कंपाइल हो गए। स्पेसिफिक फीचर क्या है नाइडेरिया सिलेंट्रेटा के, इनके पास निडोसिस्ट, निडोब्लास्ट होता है, समझ रहे हो, ये इनका स्पेसिफिक फीचर है, समझ रहे हो सिलेंट्रेटा का, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। और यहां पर मैं कह सकते हो अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन, मेटाजेनेसिस देखने को मिलती है, ठीक है, मतलब एक जनरेशन हेप्लॉइड, दूसरी डिप्लॉइड, फिर हेप्लॉइड, फिर डिप्लॉइड, हेप्लॉइड, डिप्लॉइड, और इनके एग्जाम्पल सिंपल ऐसे ट्रिक से आपको याद करने, एक एक फाइल हम करते जाओ, कंपाइल करते जाओ, एक एक फाइल हम करते जाओ, कंपाइल करते जाओ। मैं बेसिक तरीके से ना पढ़ा कर थोड़ा ट्रिकली समझाना चाह रहा हूं। जैसे सिलेंट्रेटा, सिलेंट्रेटा एक ही घर था जिसके अंदर हमने दो में डिवाइड कर दिया, नाइडेरिया और टीनोफोरा। जिनके पास ये इस तरीके के स्ट्रक्चर थे इनकी बॉडी के पास, वो नाइडेरियंस हैं, जिनके पास ये नहीं थे वो टीनोफोर्स हैं, ठीक है। आ जाओ, दे आर एक्वेटिक, अभी बताया पहले इनका हैबिटेट आएगा, एक्वेटिक है मोस्टली, एक्वेटिक है mostly marine but some present in fresh water, जैसे हाइड्रा फ्रेश वाटर में मिलता है। सिसाइल, सिसाइल का मतलब है चिपके हुए होते हैं सॉलिड सरफेस से, पर कुछ फ्री स्विमिंग भी होते हैं, attach with solid surface but some free living. Symmetry, भाई रेडियल सिमेट्री होती है यहाँ, बायलेटरल नहीं होती ना, ये नहीं होती, ये भी क्लियर हो गया।
ठीक है। द नेम नाइडेरियंस, नाइडेरियंस किसके बेस पर रखा? क्योंकि इनके पास निडोब्लास्ट या निडोसिस्ट होता है, ठीक है। ये है आपका स्ट्रक्चर निडोब्लास्ट का, which contain the stinging capsule, जिसको नेमेटोसिस्ट बोलते हैं, समझना। अंदर जो स्ट्रक्चर दिख रहा है ना, इसको नेमेटोसिस्ट बोलते हैं। कंफ्यूज बच्चे होते हैं इसमें बहुत ज्यादा, नेमेटोसिस्ट, ठीक है, नेमेटोसिस्ट, ठीक है। ये तो है निडोब्लास्ट, निडोब्लास्ट, निडोब्लास्ट बोलो या निडोसिस्ट बोलो, ठीक है, निडोब्लास्ट या निडोसिस्ट या निडोसिस्ट, निडोसिस्ट और नेमेटोसिस्ट में तुम कंफ्यूज होते हो, ठीक है। निडोसिस्ट, निमेटो, नेमेटोसिस्ट, कंफ्यूज मतलब नेमेटोसिस्ट जो होता है वो निडोसिस्ट के अंदर होता है, ठीक है। निडोसिस्ट यहाँ पर निडोसिल लगी होती है उसके अंदर, समझ रहे हो, नेमेटोसिस्ट होगा, समझ, नेमेटोसिस्ट अंदर होता है, इस पूरे को निडोसिस्ट बोलते हैं, ठीक है। चलो ये ध्यान रखना है। Capsule stinging present within tentacles, कहाँ कहाँ प्रेजेंट होते हैं? प्रेजेंट ऑन टेंटिकल्स पर लगे होते हैं, हाइड्रा के टेंटिकल्स पर और बॉडी पर होते हैं। ये इस तरीके के स्ट्रक्चर कहाँ देखने को मिलते हैं? स्ट्रक्चर देखोगे कहाँ देखने को मिलेंगे? देखो जैसे मैं अगला स्लाइड है, ये हाइड्रा है तो हाइड्रा की पूरी बॉडी पर होते हैं, हाइड्रा के टेंटिकल्स निकले होते हैं, उन टेंटिकल्स के ऊपर भी स्ट्रक्चर लगे होते हैं, ठीक है। टेंटिकल्स 6 से 8 होते हैं, ये बॉडी होती है, इनके ऊपर ये स्ट्रक्चर लगे होते हैं जिनको, ठीक है, आप, अ, निडोब्लास्ट या निड, या निडोसिस्ट भी बोल सकते हो, ठीक है, नेमेटोसिस्ट नहीं बोलोगे, ठीक है। समझ में आ गया ना? हाँ, हाइड्रा फ्रेश वाटर मिलता है, ठीक है। निडोब्लास्ट आर यूज्ड फॉर, अब ये क्या जरूरत है, इस पे इस तरीके से थ्रेड भी निकलता है, ये इसको अगर दबाओगे ना थ्रेड तेजी से निकलता है। ये किसी को पकड़ने में यूज करता है, एंकरेज में, लंगर डालने में, डिफेंस में यूज करता है क्योंकि इसके अंदर पॉइजन होता है, ठीक है। इसका स्पेसिफिक फीचर है कैप्चर ऑफ प्रे, प्रे को पकड़ने में हेल्प करेगा, किसी प्रे को पकड़ने में, लंगर डालने में, ठीक है, और डिफेंस में, बचाव में इसको यूज करता है। ये जैसे वहां पर वाटर कैनाल सिस्टम में स्पेसिफिक फीचर था, यहाँ निडोब्लास्ट स्पेसिफिक फीचर है, ठीक है। समझ आया नहीं आया ये बताओ, कंपाइल भी करेंगे इनको, ठीक है। अब यहां जाओ, Cnidarians exhibit tissue level of organisation, ये तो आप जानते हो, यहां से टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन चालू हो गया था, ठीक है। डिप्लोब्लास्टिक थे, ठीक है, दो जर्म लेयर थी, इसके अंदर कैविटी मिलती है, इसको गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी बोलते हैं सेंटर के अंदर। सिंगल ओपनिंग होती है, यहां से फूड एंटर करता है, डाइजेशन होता है, फिर यहीं से बाहर निकल जाता है, यानी single opening which act as mouth and anus, ठीक है, इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम बोलते हैं। और ये ओपनिंग लगी होती है हाई, समझना है, हाइपोस्टोम के ऊपर। हाइपो मतलब नीचे, स्टोमा मतलब माउथ, माउथ के नीचे एक डिस्क लाइक स्ट्रक्चर होता है, माउथ के नीचे एक डिस्क लाइक स्ट्रक्चर होता है, अरे इसको बोलते हैं हाइपोस्टोम। एनसीईआरटी ने दे भी रखा है हाइपोस्टोम, हाइपोस्टोम। तो हाइपो मतलब नीचे, स्टोमा मतलब माउथ, माउथ के नीचे के स्ट्रक्चर होता है हाइपोस्टोम, इसके ऊपर माउथ लगा होता है, ठीक है। Single opening mouth on hypostome, mouth का लगा होता है हाइपोस्टोम, नाम में छुपा है, हाइपो मतलब नीचे, स्टोमा के नीचे। डाइजेशन दोनों टाइप का होगा, पहले बाहर होगा फिर अंदर होगा, ठीक है। सम नाइडेरियंस कोरल्स, कभी घूमने गए हो लक्षद्वीप मालदीव, ठीक है, तो वहाँ कोरल्स होते हैं, तो कोरल्स एक तरीके से नाइडेरियन सिलेंट्रेट ही हैं, ठीक है। कैल्शियम कार्बोनेट का डिपोजिशन हो जाता है तो हार्ड हो जाते हैं, पत्थर जैसे बन जाते हैं, तो कोरल रीफ होते हैं पूरे के पूरे, ठीक है। तो सम नाइडेरियंस अगर मैं बात करूं, example corals have a skeleton composed of calcium carbonate, तो इनके पास कैल्शियम कार्बोनेट का स्केलेटन होता है। मेन पॉइंट्स ये हैं, ठीक है। देखो अभी कंपाइल फिर कराता हूं मैं, ठीक है। अब नाइडेरियंस के दो फीचर हैं, एक तो निडोब्लास्ट और एक मैंने क्या बताया था अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन, यानी कि लाइफ के अंदर दो टाइप की स्टेज देखने को मिलती हैं, डाइमॉर्फिक हैं, ठीक है, पॉलिप और मेडुसा अल्टरनेटिवली मिलते हैं। तो cnidarians exhibit two basic form, ठीक है, एक को बोलते हैं पॉलिप और एक को बोलते हैं मेड्यूसा। आप समझ रहे हो, एक एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करती है, एक सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करती है, एसेक्सुअल सेक्सुअल, एसेक्सुअल सेक्सुअल, समझ रहे हो। दे फॉर्म इज सिसाइल, एक सिलिंड्रिकल होती है और एक sessile attach with solid surface, ठीक है, जैसे हाइड्रा, एडेम्सिया एटसेट्रा। अब पूरा समझाऊँगा। वेयर एज द लेटर इज, अगर मैं बात करता हूं, हाँ, एम्ब्रेला शेप स्ट्रक्चर भी होता है, फ्री स्विमिंग भी होते हैं, जैसे ऑरीलिया जेलीफिश, ठीक है। Those cnidarians which exhibit both form, जिनके पास दोनों ही फॉर्म होती हैं, वो शो करते हैं अपनी लाइफ के अंदर अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन, जिसको मेटाजेनेसिस बोलते हैं। ये बहुत पूछा जाता है, ठीक है। एग्जाम्पल बहुत अच्छा है मेटाजेनेसिस का, ओबेलिया, जिसमें पॉलिप प्रोड्यूस करता है medusa asexually and medusa produce करता है पॉलिप सेक्सुअली। कैसे करता है, इसी पैरा को यहां समझाया मैंने अच्छी तरीके से। जैसे अगर मैं बात करूं नाइडेरियंस जो होते हैं दो टाइप के देखने को मिलते हैं, बहुरूपीय ना होकर के दो रूप होते हैं इनके पास, एक पॉलिप और मेडुसा। कुछ नाइडेरियंस पॉलिप कंडीशन शो करते हैं, सिलिंड्रिकल होते हैं, अटैच विद सॉलिड सरफेस और एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते हैं। तीन फीचर हैं पॉलिप के, डिप्लॉयड है सभी हैं, सिलिंड्रिकल है, सिसाइल है, चिपका हुआ होता है सॉलिड सरफेस से और एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करता है, जैसे हाइड्रा, एडेम्सिया, गॉर्गोनिया, ये पॉलिप कंडीशन शो करते हैं। कुछ क्या होते हैं, ठीक है, मेड्यूसा शो करते हैं, ये भी डिप्लॉयड ही होता है, ठीक है, अम्ब्रेला लाइक होते हैं, ठीक है, फ्री स्विमिंग, पानी की सरफेस पर तैरते हैं, ठीक है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं, समझ रहे हो, उल्टा, जस्ट उसका उल्टा। जैसे ऑरीलिया, जेलीफिश देखी होगी, जेलीफिश, तो जेलीफिश सिलेंट्रेट ही है ऑरीलिया, पर कुछ क्या होते हैं, दोनों ही कंडीशन शो करते हैं, जिसको डाइमॉर्फिक कंडीशन लाइफ में बोलते हैं, ठीक है। और दोनों ही कंडीशन उसकी लाइफ में अल्टरनेटिव आती हैं। Some members of this phylum, these phylum so both form polyp and medusa in their life cycle. इसी को बोलते हैं अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन या मेटाजेनेसिस। कहां देखने को मिलेगा? ओबेलिया एंड फाइसेलिया। ओबेलिया का मैंने एग्जांपल भी दिया है, जैसे ओबेलिया का ये पॉलिप वाला स्टेज है, पॉलिप देखोगे ना, ये अटैच विद सॉलिड सरफेस, ये एक्सटर्नल बड निकल रही है, पर इसके अंदर इंटरनल बड भी बनती है, इंटरनल बड बनती है। ये इंटरनल बड निकल करके बाहर आ जाएगी, ये आ गई बाहर, समझना ये इंटरनल बड है। बडिंग का मतलब है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। कैसा रिप्रोडक्शन हो रहा है? ए सेक्सुअल। तो ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन चल रहा है, बडिंग इन भाई एक्सटर्नल बडिंग इंटरनल बडिंग, ये बाहर निकल रहा है एसेक्सुअली, तो मेडुसा बन रहा है एसेक्सुअली, समझ रहे हो? पॉलिप से मेडुसा बन रहा है एसेक्सुअली, ये तो एनसीईआरटी बोल रही है। और जो मेडुसा है इसमें मेल और फीमेल दो अलग अलग टाइप के सेल्स होते हैं, ये male gamete female gamete fusion होगा, ठीक है, फ्यूजन होने के जाइगोट बनेगा, फिर लार्वा बनेगा, और फिर स्विमिंग लार्वा घूमता हुआ आगे फिर चिपक जाएगा, फिर से पॉलिप बना देगा। तो यहां मेडुसा से पॉलिप बन रहा है, मेडुसा से पॉलिप बन रहा है सेक्सुअली। ये तो लास्ट लाइन एनसीईआरटी बोल रही है भाई। कुछ मेंबर ऐसे होते हैं जो अपनी लाइफ में अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन दिखाते हैं, जिसको मेटाजेनेसिस बोलते हैं, ठीक है। यहां पर जो मेडुसा पॉलिप बनाता है सेक्सुअली, पॉलिप मेडुसा बनाता है एसेक्सुअली, मेडुसा पॉलिप बनाता है सेक्सुअली, पॉलिप मेडुसा बनाता है, समझ रहे हो ना। ये फ्री स्विमिंग है, ये sessile attach with solid surface, ये सिलिंड्रिकल है, ये अम्ब्रेला लाइक है, ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर रहा है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर रहा है। एग्जाम्पल ओबिलिया एंड फाइसेलिया। अब बताओ क्या बचा? एनसीईआरटी भी क्लियर हुई, कंपाइल करना भी सीखे। अब बात, बात आती है इसके एग्जाम्पल। एग्जाम्पल आपको एकदम टिप्स पर मुझे करानी है। एक तो फाइसेलिया, ओबिलिया फाइसेलिया तो याद रखोगे ही, ठीक है। फाइसेलिया को एनसीईआरटी लिखती है पोर्तुगीज मैन ऑफ वॉर। इसका स्ट्रक्चर देखोगे, मैंने रूटीन क्लास में स्ट्रक्चर भी दिखाया है वही नेट वाले, ठीक है। तो मानो कोई पुर्तगाली है, हैट लगा करके बड़े बड़े बाल हैं और युद्ध लड़ने के लिए आ रहा है, कुछ ऐसा लगता है, Portuguese man of war. Adamsia sea anemone, बिल्कुल एनीमून एनसीईआरटी ने डायग्राम भी दे रखा है सी एनीमून का, ठीक है। तो बिल्कुल ऐसे स्ट्रक्चर होते हैं सी एनीमून जैसे सुंदर स्ट्रक्चर है। पेनेटुला, पेनेटुला, पेन, पेनेटुला, जैसे पहले राजा महाराजा वो पेन यूज करते थे ना, मोर पंख टाइप, ठीक है। तो like a pen initial form में, ठीक है, उसमें इस तरीके से फर निकले होते थे, पेनेटुला, ठीक है, सी पेन बोलते हैं इसको, ठीक है। गॉर्गोनिया, सी फैन, ये लाइक अ चाइनीज फैन होता है ना, कुछ तरीके स्ट्रक्चर होते हैं, सी फैन, गॉर्गोनिया, ठीक है। और मेंड्राइना, मेंड्राइना ब्रेन कोरल को बोलते हैं, ठीक है। तो ओबलिया फाइसिलिया आपको याद रहेगा, ठीक है, जिसमें फाइसेलिया को पोर्तुगीज मैन ऑफ वॉर बोलते हैं, भूलोगे ही नहीं। एडेम्सिया याद रहेगा, सी एनीमून एनसीईआरटी ने डायग्राम दे रखा है इसलिए बच्चों को याद रहता है एडेम्सिया, ठीक है। पेनेटुला कभी भूलोगे नहीं, पेन जैसे स्ट्रक्चर होते हैं उनके, Pennatula. Sea fan, Gorgonia sea fan, समझ रहे हो, गॉर्गोनिया सी फैन है, समझ रहे हो, हाँ। और मेनड्राइना, मेनड्राइना, ठीक है, ब्रेन कोरल को बोलते हैं, लाइक अ ब्रेन, सेरिब्रम जैसा स्ट्रक्चर होता है मेनड्राइना, ठीक है। बस इतने ही उसके हैं, ठीक है। फाइसेलिया याद रख लो, ठीक है, और एडेम्सिया याद रख लो, पेनेटुला याद रहेगा ही आपको, गॉर्गोनिया याद रख लो, चार और एक पांच, मेंट्राना याद रख लो, ओबलिया आपको याद रहेगा ही, ठीक है, ओबलिया फाइसेलिया साथ साथ याद रहते हैं। तो इतना आपको याद रखना है। फिर से मैं बोल रहा हूं, पॉरीफेरा के एग्जाम्पल तीन ही याद रखने हैं, साइजेला फ्रेश वाटर, चार एग्जाम्पल मैंने यहां बता दिए आपको, फाइसेलिया, एडेम्सिया, गॉर्गोनिया, ऑरिलिया भी मैंने वैसे बता दिया है एडिशनल के अंदर एनसीईआरटी ने ऑरिलिया भी याद किया है, ठीक है। फाइसेलिया, गॉर्गोनिया, पेनेटुला, ठीक है, और क्या बचा, एडेम्सिया, ठीक है, ऑरिलिया और मेंड्राइना, ठीक है। एग्जाम्पल यहां से जरूर पूछेगा वो, मेंड्राइना, ठीक है। तो समझ में आ गया। तो एग्जाम्पल वाला पार्ट आपको एक पेपर पे अभी साथ साथ लिखते जाना है। मैंने पॉरीफेरा के एग्जाम्पल लिखा दिया आपको पेपर पे, अब ये वाले एग्जाम्पल लिख लोगे। स्पेसिफिक फीचर क्या है इनका, दो, इनके पास निडोब्लास्ट होता है और मेटाजेनेसिस, अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन देखने को मिलती है, ठीक है। किसी के पास पॉलिप स्टेज होती है, किसी के पास मेडुसा होती है, किसी के पास पॉलिप और मेडुसा दोनों होती है। पॉलिप कहां कहां देखने को मिलती है, हाइड्रा, गॉर्गोनिया, एडेम्सिया, तीन एग्जाम्पल लिखा है। आपसे पूछेगा मेडुसा कहां मिलती है, एक ही एग्जाम्पल बताया है, ओरिलिया। दोनों चीज कहां मिलती है, आप बोलोगे फाइसेलिया, ओबेलिया, इनके पास दोनों देखने को मिलती हैं। और मैंने एक तरीके से आपको ओबेलिया की लाइफ साइकिल भी बता दी है, किस तरीके से यहाँ पर मेडुसा पॉलिप बना रहा है, polyp medusa, medusa polyp, polyp medusa, ठीक है। मेडुसा पॉलिप बनाता है सेक्सुअली, पॉलिप मेडुसा बनाता है एसेक्सुअली, एकदम क्रिस्टल क्लियर होगा। आगे बढ़ रहे हैं, तरीका समझ में आ रहा है आपके मेन चीज, ठीक है। ये देखो सी एनीमोन, सॉरी इसका ऑरिलिया का डायग्राम दे रखा है, बहुत प्यारा सा डायग्राम ऑरिलिया का दे रखा है, और ये ठीक है एडम्सिया का दे रखा है। अब ये होमवर्क है, आप इन दोनों फाइलम को आपस में कंपाइल कराओ, सिंपल सी बात, ये आपको कराना है, ठीक है। आगे चलो, नाइडेर, अब निडो, हाँ निडोफोरा, नाइडेरियंस, टीनोफोरा, सॉरी निडोफोरा बोल रहा हूँ, ठीक है। नाइडेरियंस क्लियर है आपके। मैंने बताया सिलेंट्रेटा एक ही परिवार था, उसके सदस्यों को दो पार्ट में डिवाइड किया, जिनके पास निडोब्लास्ट था उनको नाइडेरियंस बोला, और जिनके पास निडोब्लास्ट नहीं था उनको टीनोफोरा में रख दिया। टीनोफोरा एक्सक्लूसिवली मरीन वाटर में रहते हैं, इनका स्पेसिफिक फीचर। इनकी बॉडी के सरफेस पर देखोगे तो एक कॉम्ब प्लेट देखने को मिलते हैं, लाइक अ कंगे जैसे स्ट्रक्चर, जिनमें छोटे छोटे सीलिया लगे होते हैं जो लोकोमोशन में हेल्प करते हैं। जेली जैसे होते हैं, इनको कॉम्ब जेली भी बोलते हैं, और देखने में लगता है मानो कोई समुद्री अखरोट हो, सी वॉलनट भी बोलते हैं, ठीक है। तो इनका हैबिटेट समझ में आ गया, सिर्फ और सिर्फ समुद्री जल में मिलते हैं, ठीक है।
समझ में आया? अब बेसिक फीचर वही, इनका हैबिटेट क्लियर हो गया, ठीक है। इनका लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, आप बोलोगे सर ये तो सेम सिलेंट्रेटा के अंदर ही आते हैं, तो ठीक है, यहाँ पर टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है। सिमिट्री, सिमिट्री सर रेडियली होगी, क्यों सेम सब कुछ कॉमन फीचर है दोनों के, सारे फीचर कॉमन है। स्पेसिफिक फीचर क्या है इसका? एक्सक्लूसिवली मरीन है, ओनली सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते हैं, ये रात में चमकते हैं, बायोलुमिनिसेंस दिखाते हैं, आप समझ रहे हो। इनके पास निडोब्लास्ट नहीं होता, इनके शरीर पर छोटे छोटे कॉम्ब जैसे एट आठ कॉम्ब प्लेट लगे होते हैं, ठीक है, जिनमें सीलिया होते हैं, लोकोमोशन में हेल्प करते हैं। ये तीन चार स्पेसिफिक फीचर हैं। और ओनली सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते हैं, एसेक्सुअल नहीं होता, only sexually, only marine water के अंदर, बायोलुमिनिसेंस वो करते हैं, रात में चमकते हैं, ठीक है। बॉडी की सरफेस पर एट कॉम्ब प्लेट होते हैं, बस खत्म। और सब कुछ कॉमन फीचर है, हाँ सब कुछ कॉमन फीचर है। तो इसकी अगर बात करते हैं निडोफोर्स की, इनको सी वॉलनट भी बोलते हैं, सी वॉलनट जो मैं, ये मेन पॉइंट है, सी वॉलनट, कॉम जेली या, ठीक है, सिमेट्री वही है, ठीक है, एक्सक्लूसिवली मरीन होते हैं, रेडियल सिमेट्री होगी कॉमन है, डिप्लोब्लास्टिक कॉमन है, ठीक है, इनमें लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कॉमन है, tissue level. The body bear eight external row ciliated comb plates जो लोकोमोशन में हेल्प करते हैं, भी डायग्राम में भी दिखा दूँगा। डाइजेशन सेम वैसा ही है, पहले एक्स्ट्रा सेलुलर फिर इंट्रासेलुलर, सिलेंट्रेटा की तरह सारे कॉमन फीचर हैं सिलेंट्रेटा वाले। तो ये है इनकी एक्सटर्नल रो, इस तरीके से कॉम्प्लेट लगे होते हैं, ऐसे ऐसे ऐसे, सीलिया, सिलिएटेड कॉम्प्लेट, ठीक है, कितने होते हैं? एट होते हैं, एट सिलिएटेड कॉम्प्लेट होते हैं जो लोकोमोशन में हेल्प करते हैं। एट सिलिएटेड कॉम्प्लेट होते हैं जो लोकोमोशन में हेल्प करते हैं। सिंपल ये स्ट्रक्चर है सी वॉलनट जैसा। इनका स्पेसिफिक फीचर क्या है? इनके पास बायोलुमिनिसेंस होती है, रात में चमकते हैं, ठीक है। सेक्स सेम वही चीज, नॉट सेपरेटेड, यानी एच एम बी कंडीशन मिलेगी यहाँ पर, एच एम बी, अभी इसमें कोई चेंज नहीं आया, ठीक है। ओनली सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते हैं, ओनली सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते हैं, ये स्पेसिफिक हो गया। फर्टिलाइजेशन वही सेम एक्सटर्नल होगा क्योंकि पानी में रहते हैं। डेवलपमेंट इनडायरेक्ट होगा क्योंकि लार्वा यहाँ देखने को मिलता है। अभी देखो कॉमन चीजें चल रही हैं, अभी कुछ बहुत ज्यादा चेंज नहीं आया, ठीक है। दो ही एग्जांपल दे रखे हैं, प्लूरोब्रैकिया और टीनोप्लेना। अब क्वेश्चन आता है जो एनसीईआरटी में डायग्राम दे रखा है वो किसका डायग्राम दे रखा है? प्लूरोब्रैकिया का डायग्राम दे रखा है, टीनोप्लेना का डायग्राम नहीं दे रखा। प्लूरोब्रैकिया सिंपल।
ठीक है। तो बस ट्रिक्स आपको अप्लाई करनी है, थोड़ा उसको कंपाइल करने की आपको सिस्टम आ गया तो रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मैं सच कह रहा हूँ। तो एग्जाम्पल अब तीन तक हो गए आपके, ठीक है। पॉरीफेरा के एग्जाम्पल हो गए, सिलेंट्रेटा के एग्जाम्पल हो गए। सिलेंट्रेटा के मैं एक बार फिर से रिवाइज करा रहा हूँ, सिलेंट्रेटा, ठीक है। आपसे पूछे पॉलिप और मेडुसा के बेस पर पॉलिप कहाँ मिलेगा, आप बोलोगे हाइड्रा, गॉर्गोनिया, एडेम्सिया। मेडुसा कहाँ मिलेगा, ओरीलिया। दोनों कहाँ मिलेंगे, ओबिलिया एंड फाइसेलिया। क्लियर है, यहां तक कोई डाउट? तो एग्जाम्पल ऐसे भी याद हो गए, ठीक है। और एग्जाम्पल याद रखने हैं आपको, तो मैंने एक मैन ब्रेन कोरल बता दिया, मैनड्राइना एक अलग से दे रखा है, आपको भी याद रखना। Sea pen Pennatula, sea fan Gorgonia, Portuguese man of war, Portuguese man of war Physalia, हो गया याद। बस ऐसी तुम एक एक फाइलम पढ़ते जाओ, पुराने वाले एग्जाम्पल रिपीट करते जाओ, आगे बढ़ते जाओ, पुराने एग्जाम्पल रिपीट करते जाओ, तो कैसे टिप्स पर नहीं आता, ठीक है। खुद को बताओ, नहीं तो मिरर के सामने खड़े होकर के मिरर को बताओ, ठीक है। तो तीन फाइलम कवर हो गए, चौथे फाइलम में एंटर कर रहे हैं प्लेटी हेलमिन्थीस। प्लेटी, प्लेटी का मतलब है चट, चपटे, फ्लैटिंड, हेलमिन्थीस का मतलब है वॉर्म, ठीक है, फ्लैट वॉर्म। तो प्लेटी हेलमिन्थीस की बात करता हूं, डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड होते हैं ये, ठीक है, इसलिए इनको हम फ्लैट वॉर्म बोलते हैं, फ्लैट वॉर्म बोलते हैं। दे आर मोस्टली, भाई प्लेटी और अस्के ये दो फाइलम ऐसे हैं जिसके अंदर अंतः परजीवी एंडोपैरासाइट आते हैं, आप समझ रहे हो, हाँ एंडोपैरासाइट आते हैं इन दोनों के अंदर, endo, endoparasite, mostly endoparasite होते हैं, पर कुछ फ्री लिविंग भी होते हैं, जैसे प्लेनेरिया लिख देता हूं मैं, सम फ्री लिविंग, हाँ एंडोपैरासाइट के अलावा हम बात करते हैं कुछ फ्री लिविंग भी होते हैं, जैसे प्लेनेरिया, ये एनसीईआरटी ने नाम दे रखा है इसलिए इसको पढ़ना जरूरी है, प्लेनेरिया फ्री लिविंग है, human being. Flatworm are bilaterally, अब यहां से रेडियल सिमेट्री नहीं है। पॉरीफेरा, मैं फिर से कंपाइल कर रहा हूं, Porifera mostly asymmetrical, some so radial, Coelenterata और टीनोफोरा रेडियल सिमेट्री, प्लेटियलमंथी से चालू हो जाती है बायलेटरल सिमेट्री, प्लेटी से चालू हो जाएगी बायलेटरल सिमेट्री, मोस्टली अब बायलेटरल ही मिलेगी आगे, ठीक है। बस मैं आगे इकाइनोडर्मेटा में रेडियल बताऊंगा, इन सब के अंदर टोटल बायलेटरल ही मिलेगी, तो ये वाला पार्ट भी एकदम क्लियर हो गया। हाँ, अब यहां से ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन, अब तक हम डिप्लोब्लास्टिक पढ़े थे, अब ट्रिप्लोब्लास्टिक तीन जर्म लेयर हैं, ठीक है, पर सीलोम अभी नहीं बनी, सॉलिड मीजोडर्म होती है, तो अभी ये एसिलोमेट है, एसिलोमेट। हाँ, यहां से ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन चालू हो जाता है यहां से, और कुछ के अंदर ऑर्गन सिस्टम भी मिलता है, but organ level of organisation यहां से चालू होता है और आगे जाकर के ऑर्गन सिस्टम सभी के अंदर मिलता है। भाई ये एंडोपैरासाइट हैं, शरीर के अंदर रहते हैं, तो इनके पास खास प्रकार का अनुकूलन है, एडेप्टेशन।
जिस वजह से ये गट में रह पाते हैं। क्या है एडेप्टेशन? इनके पास हुक्स होते हैं, इनके पास सकर होते हैं। हुक्स चिपकने का काम करते हैं, सकर चिपकने का भी काम करते हैं, अटैचमेंट के लिए भी होते हैं, साथ में फूड को इंजेशन ऑफ फूड भी करते हैं, इसको अंतर्ग्रहण करते हैं। Hooks present in Taenia, specially Taenia में मिलते हैं। दो कतारें रोज होती हैं, 22 से 32 हुक्स होते हैं। ये क्वेश्चन आया हुआ है इसलिए। सकर्स टीनिया में भी मिलते हैं, फेशियोला में भी मिलते हैं और प्लेनेरिया में भी। इन सकर सबके पास होते हैं, पर हुक्स सिर्फ टीनिया के पास होते हैं। ये स्पेसिफिक पॉइंट था, मैंने अलग लिख दिया, ठीक है। एनसीईआरटी सिंपल बोल रही है hook and sucker are present in parasitic form, क्योंकि एडेप्टेशन है ये, इनका अनुकूलन है, इसकी वजह से ही पैरासाइट रह पाते हैं। सम ऑफ देम, ठीक है, एब्जॉर्ब न्यूट्रिएंट, सकर से न्यूट्रिएंट एब्जॉर्ब भी होते हैं directly through the body surface. कुछ अपने बॉडी सरफेस से भी न्यूट्रिएंट को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, लाइक टीनिया सोलियम, ठीक है। आप समझ गए ना मेरी बात। पैरासिटिक एडेप्टेशन ध्यान रखो, इनका खास फीचर क्या है? जैसे हमने पॉरीफेरा का खास फीचर क्या समझा, उनके पास कैनाल सिस्टम है। सिलेंट्रेटा का उनके पास निडोब्लास्ट है, साथ में अल्टरनेशन जनरेशन या पॉलिप और मेडुसा शो करते हैं। इनका खास फीचर, इनके पास पैरासिटिक एडेप्टेशन है, अनुकूलन है अंतः परजीवी की तरह रहने का, समझ गए ना। हाँ, तो मैंने एक डायग्राम दिखा दिया है, एनसीईआरटी ने टीनिया सोलियम का डायग्राम दे रखा है और एनसीईआरटी ने यहां पर लिवर फ्लूक फैशियोला का डायग्राम भी बना रखा है, फैशियोला लिवर फ्लूक, ठीक है, फैशियोला। तो ये इनका ओरल सकर है, ओरल सकर, ओरल सकर है, सकर यहां मिलते हैं। ये वेंट्रल सकर है, पूछा गया एक बार, वेंट्रल सकर है। यहां पर organ system level of organisation चालू हो गया था, भाई ऑर्गन तो बन गए थे, तो एक्सक्रीशन के लिए यहां पर खास प्रकार के फ्लेम सेल थे फॉर एक्सक्रीशन, बन चुके थे, ठीक है। Ciliated flame cell, like a flame, flame जल रही हो, ठीक है। तो पूरी इसके अंदर, पूरे इसके अंदर फ्लेम सेल होते हैं और नीचे एक्सक्रीटरी पोर भी होता है, नीचे एक्सक्रीटरी पोर होता है यहाँ पर, लाइक अ प्लांट जैसा स्ट्रक्चर बना होता है इनका। इनमें सब में फ्लेम सेल लगे हुए हैं, सबके अंदर फ्लेम सेल लगे हुए हैं, सब फ्लेम सेल्स हैं, फ्लेम सेल्स हैं, पूरी बॉडी में फ्लेम सेल्स हैं। ये फ्लेम सेल, ये स्ट्रक्चर फ्लेम सेल, और ये होता है एक्सक्रीटरी पोर इनका। इस तरीके से स्ट्रक्चर होता है लिवर फ्लूक, फैशियोला, हेपेटिका, हेपार मतलब लिवर, ठीक है। तो ये पूरी बॉडी के अंदर आपको ऐसे तरीके से एक्सक्रीशन के लिए, तो ये समझ में आ गया, इसे क्वेश्चन आ सकते हैं। ये एक तरीके से टीनिया सोलियम है, मीटर्स में इनकी लेंथ होती है, ठीक है। इनके हेड वाला रीजन देखोगे तो यहाँ पर सकर भी होते हैं और हुक भी होते हैं। मैंने बताया था हुक और सकर दोनों मिलते हैं टीनिया के अंदर। बाद बाकी के सबके पास सिर्फ और सिर्फ सकर होते हैं, जो अटैचमेंट और फूड के इंजेक्शन दोनों में हेल्प करते हैं। अब बताओ यहां तक कोई डाउट?
ये खास फीचर है। अब बात बाकी सिंपल है, यहाँ पर बताया फ्लेम सेल होते हैं, इनको सोलिनोसाइट और प्रोटोनेफ्रिडिया भी बोलते हैं, जो ऑस्मो रेगुलेशन या एक्सक्रीशन में पार्टिसिपेट करते हैं। सेक्स आर नॉट सेपरेटेड, यानी अभी यहाँ पर एचएमबी कंडीशन देखने को मिल रही है, एचएमबी कंडीशन देखने को मिल रही है। Fertilization is internal and development is through many larval stage. अब भाई पानी में तो रहते नहीं है, जब भी आपको कंफ्यूज हो फर्टिलाइजेशन कौन सा होगा, तो देखो उनका रहते कहाँ है, वाटर में रहते हैं तो एक प्रोबेबिलिटी है एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन की, एक प्रोबेबिलिटी है, बट वाटर में नहीं रहते, एंडोपैरासाइट है तो इंटरनल फर्टिलाइजेशन ही करेंगे ना, गैमीट बाहर कहाँ फेंकेंगे, गैमीट मिलने भी तो चाहिए, तो फर्टिलाइजेशन कहाँ होगा इनका, इंटरनल होगा। ट्रिक से समझा रहा हूं मैं। डेवलपमेंट अभी भी इनडायरेक्ट है क्योंकि लार्वा जहां मिलेगा वहां इनडायरेक्ट डेवलपमेंट ही होगा, लार्वल स्टेज है इनडायरेक्ट डेवलपमेंट। कुछ मेंबर है जैसे प्लेनेरिया, ये क्वेश्चन बहुत आता है, इनमें रीजनरेशन पावर बहुत ज्यादा होती है, हाई रीजनरेशन पावर प्लेनेरिया में, वेरी इंपॉर्टेंट पूछा गया है। प्लेनेरिया हाई रीजनरेशन पावर होती है, और एग्जांपल सिर्फ दो ही याद रखने हैं आपको, बहुत ज्यादा एग्जांपल ही नहीं याद रखने, ठीक है। सीलेंट्रेटा और टीनोफोरा, समझ रहे हो, सिंपल है। टीनोफोरा में भी दो एग्जाम्पल हैं, समझ रहे हो, टीनोप्लेना और प्लूरोब्रैकिया, आप समझ रहे हो। और यहां पर सिर्फ दो एग्जाम्पल हैं, टीनिया जो मैंने पढ़ा, पढ़ाई दिया आपको, और फैशियोला। फैशियोला लिवर फ्लूक बोलते हैं फैशियोला को, उसको टेपवर्म बोलते हैं, उसको लिवर फ्लूक बोलते हैं क्योंकि लिवर में मिलता है फैशियोला। तो एग्जाम्पल साथ साथ लिखते जाओ, ठीक है। अभी मैंने बता ही दिया आपको, दो एग्जाम्पल ये हो गए, ठीक है। दो एग्जाम्पल मैंने प्लूरोब्रैकिया और टीनोप्लेना इससे पहले बताए थे। सीलेंट मैं रिवाइज कराई दूं एक बार। अच्छा रिवाइज मैं आगे मैंने पूरा टेबल बना दिया है, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, पूरी टेबल बनी हुई है आगे। अब बताओ यहां तक कोई डाउट? और रिप्रोडक्शन की बात आती है तो मैंने अलग से लिख भी दिया है, रिप्रोडक्शन मोस्टली सेक्सुअल पर एसेक्सुअल भी मिलता है प्लेनेरिया में, जहां रीजनरेशन पावर दिखा रहा है। सेक्सुअल में गैमीट बनते हैं, क्रॉस फर्टिलाइजेशन होता है फैशियोला और प्लेनेरिया के अंदर। हाँ, टीनिया सेल्फ फर्टिलाइजेशन करती है, मतलब उसके दो सेगमेंट आपस में चिपक जाते हैं अलग अलग और सेल्फ फर्टिलाइजेशन कर लेते हैं, ठीक है। तो इससे आपका क्लेरिफिकेशन हो जाएगा। ये एनसीईआरटी के सारे पॉइंट हैं, एग्जाम्पल आप भूलने वाली चीजें हैं जो आप साथ साथ लिखते जा रहे हो। पॉरीफेरा के एग्जाम्पल हो गए, क्लियर है बिल्कुल। स्काइफा, बाथ स्पॉन्ज हो गई आपकी, यूस्पॉन्जिया, और स्पॉन्जेला हो गई फ्रेश वाटर स्पॉन्ज, ठीक है। सिलेंट्रेटा के एग्जाम्पल हो गए, <clears throat> ठीक है, हाइड्रा, गॉर्गोनिया, एडेम्सिया, ऑरिलिया, ठीक है, और पॉलिप, पॉलिप में तीन हो गए, ऑरिलिया मेडुसा में हो गया, पॉलिप मेडुसा, ओबेलिया, फाइसेलिया, इसके अलावा मेंड्राइना और पेनेटुला हो गए सारे के सारे। समझ रहे हो ना मेरी बात? उसके बाद हमने बात की इसका प्लूरोब्रैकिया और टीनोप्लाना, ये क्लियर हो गए नाइडेरियंस के। और नाइडेरियंस के बाद क्या, टीनो, टीनोफोरा के, और टीनोफोरा के बाद हम आगे प्लेटीहेलमिन्थीस। प्लेटीहेलमिन्थीस में दो ही एग्जांपल हैं, ठीक है, एक तो लिवर फ्लूक हो गया, लिवर फ्लूक, ठीक है, फैशियोला हेपेटिका, लिवर फ्लूक क्योंकि ये एनिमल के लिवर की बाइल डक्ट में रहता है, लिवर फ्लूक, फैशियोला हेपेटिका। और टीनिया, ठीक है, टीनिया सोलियम भी बोलते हैं, टीनिया सेजेनेटा भी होता है, टीनिया याद रखो टेप वॉर्म है एक तरीके से, फीता कृमि कहते हैं इसको, लाइक ठीक है, समझ रहे हो ना मेरी बात। तो ये एग्जाम्पल भूलने वाली चीजें मैंने अलग से करा दी। अब एस्केलमेंथीज, एस के हेलमिन्थीज राउंड वॉर्म होते हैं, जैसे आपको याद हो बायोटेक में पढ़ाया पढ़ाया था, ठीक है, राउंड वॉर्म, निमेटोड भी बोलते हैं इनको, निमेटोड, राउंड वॉर्म बोलो निमेटोड बोलो एक ही बात है। The body of the Aschelminthes is circular, ठीक है, सर्कुलर होती है, इसलिए इनको राउंड वॉर्म या नेमेटोड बोलते हैं, ठीक है। अब सेम वही फीचर कंपाइल कर दो, पहले तो अभी तो खैर इनके और प्लेटी के लगभग दोनों ही एंडोपैरासाइट हैं। They are free living, aquatic and terrestrial parasite in plants and animal, याद आ गया, प्लांट में भी होते हैं राउंड वॉर्म, एनिमल में भी होते हैं कीड़े आपकी गट के अंदर। राउंड वॉर्म है, अब यहां पर organ system level of organisation चालू हो जाएगा, इससे पहले ऑर्गन था। बायलेटरल सिमेट्री सबके अंदर चलेगी, इसको याद करने की जरूरत नहीं है। ट्रिपल बास्टिक सारे चलेंगे, इनको याद करने की जरूरत नहीं है। बस प्लेटीहेलमिन्थीस एसिलोमेट थे, यहां सूडोसिलोमेट है, और उसके बाद टोटली टोटली इसके बाद एनेडा से लेकर के लास्ट तक यूसिलोमेट है। ऐसे कंपाइल करके पढ़ो। एलिमेंट्री कैनाल की अगर बात करते हैं तो यहां कैनाल इज कंप्लीट, क्योंकि माउथ भी बन जाता है यहां पर और एनस भी बन जाता है, मतलब पूरी एलिमेंट्री कैनाल है, दोनों ओपनिंग है। फूड एंटर करने की ओपनिंग अलग है, निकालने की अलग है। यहां से कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम होता है, tube within tube. Clear है बिल्कुल? हाँ, complete digestive system tube within tube. और यहां पर फेरिंग्स भी बन गया था इनके पास, किसी फूड को इंजेक्शन करने के लिए, निकलने के लिए। तो फेरिंग्स पहली बार, वेल डेवलप फेरिंग्स पहली बार यहीं देखने को मिला था, इससे पहले फेरिंग्स कहीं नहीं था। अब एक्सक्रीटरी सेल बन चुके हैं, अभी मैंने बताया था वहां पर फ्लेम सेल थे, तो यहां पर H shape, H, H shape renette cell होते हैं। तो यहां पर एक्सक्रीटरी पोर और एक्सक्रीटरी सेल बन चुके हैं। एच शेप रेनेट सेल लिख दिया है मैंने, रेनेट सेल होते हैं यहाँ पर, ठीक है, जिनका एक्सक्रीटरी पोर नीचे बना होता है यहाँ पर, ठीक है। यहां से फ्लूइड एंटर करता है, फिल्टर होता है, यहां से बाहर निकल जाता है। अब बताओ, कंपाइल करो, क्योंकि ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन आपका कहां से स्टार्ट हुआ था? ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन जहां से ऑर्गन है प्लेटी हेलमिन्थीस से स्टार्ट हुआ था। प्लेटी में फ्लेम सेल हो गए, अब यहां पर सोलिनो, यहां पर ठीक है रेनेट सेल हो गए। आगे बढ़ोगे तो नेफ्रीडिया आ जाएंगे, आप समझ रहे हो। फिर ऑर्थोपोडा में जाओगे तो वहां पर मालपिगियन ट्यूब्यूल्स आ जाएंगे, और आगे बढ़ोगे तो वहां पर फेदर लाइक गिल्स आ जाएंगे, आप समझ रहे हो। और आगे बढ़ोगे तो एखाइन उसमें स्टारफिश वगैरह यानी इसमें एखाइनोडर्मेटा, एखाइनोडर्मेटा में एक्सक्रीटरी सिस्टम नहीं होता। और और आगे बढ़ोगे हेमिकॉर्डेटा तो वहां पर प्रोबोसिस ग्लैंड आ जाएंगे। तो बस ऐसे कंपाइल करते हुए चीजें पढ़ोगे ना, जिंदगी भर नहीं भूलोगे, ठीक है। चलो तो अगला आता है भाई, अगर मैं एस्केलमिन्थीस की बात करता हूँ, क्वेश्चन यहां से आएगा, ये मेल है तो ये फीमेल है, ये फीमेल है, ठीक है। एक तरफ मेल का दिखा रखा है, एक तरफ फीमेल का दिखा दिखा रखा है, मतलब यहाँ पर सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म मिलती है, मेल अलग फीमेल अलग। दिल्ली यूनिवर्सिटी डीयू, समझ रहे हो, मेल अलग है फीमेल अलग है, डीयू। साइज की बात करेंगे तो मेल का साइज, साइज मेल का कैसा होता है, स्मॉल, फीमेल, फीमेल का साइज देखो यहाँ लार्ज होगा, समझ साइज दिख रहा है, वो बड़ी है ये छोटा है, ठीक है। मेल के अंदर मोनोडेल्फिक कंडीशन मिलती है, सिंगल टेस्टिज होती है, अंदर देखोगे एक ही टेस्टिज होगी, सिंगल टेस्टिज, पर यहां पर डाइडेल्फिक कंडीशन होती है, मोनोडेल्फिक डाइडेल्फिक, डाइडेल्फिक, डाइडेल्फिक का मतलब है यहां पर टू ओवरी टू ओविडक्ट, ठीक है, टू ओवरी होती है, टू ओविडक्ट होती है, ठीक है। फीमेल जेनिटल पोर एक ही होगा, यहां पर मानो फीमेल जेनिटल पोर होता है सिंगल फीमेल, यहां जेनिटल पोर अलग होता है और एक्सक्रीटरी पोर अलग होता है, ये एनस अलग होता है, इसका एनस, जब यहां माउथ होगा, ठीक है, इसका भी माउथ यहां पर ही होगा, ठीक है। माउथ, माउथ अलग है, एनस अलग है, यहां पर माउथ अलग है, पर यहां पर क्लोएका होती है, cloaca is a common opening for excreta in genitalia, ठीक है, पर यहां जेनिटल ओपनिंग अलग है और अनडाइजेस्टेड फूड को निकालने की ओपनिंग अलग है, तो यहाँ क्लोएका नहीं होगी, यहाँ क्लोएका होती है मेल के पास। तो अगला अंतर क्या है मेल और फीमेल के अंदर, साइज का अंतर आ गया, मोनोडेल्फिक डाइडेल्फिक का अंतर आ गया। अगला अंतर आ जाएगा यहाँ पर, एक तो पीनल सीटे होते हैं, कांटे से बने हुए हैं पीनल सीटे, दिख भी रहे होंगे आपको, पीनल सीटे हैं। साथ में मेल का टर्मिनल वाला पार्ट ऐसे ऐसे मुड़ा हुआ है, प्रीहेंसाइल, जो कि फीमेल का टर्मिनल वाला पार्ट स्ट्रेट है, ये मुड़ा हुआ है, ये दूसरा अंतर हो गया, ठीक है। तीसरा पीनल सीटे हो गया, क्योंकि पीनल सीटे होते हैं काइटिन के दो सीटे जो फीमेल वोल्वा को ओपन करने में हेल्प करते हैं। यहाँ क्लोएका होती है, यहाँ क्लोएका नहीं होती, एनस होता है। तो मेल और फीमेल में सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म मिल रही है और अंतर भी आप अच्छे से समझ पा रहे हो डायग्राम के अंदर, इस पर क्वेश्चन आता है, ठीक है, हाँ इस पर क्वेश्चन आता है।
फर्टिलाइजेशन भाई बाहर होगा नहीं, इंटरनल होगा प्लेटी और एसके दोनों के अंदर, क्योंकि पानी में नहीं है, बाहर किसी मीडियम में नहीं है, तो फर्टिलाइजेशन इंटरनल होगा, ये ध्यान रखना है आपको। डेवलपमेंट लार्वा दोनों के पास होते हैं तो इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होगा अभी, मे बी डायरेक्ट, मे बी डायरेक्ट का मतलब एक कुछ एग्जांपल होते हैं जहां डायरेक्ट देखने को मिल जाता है, पर मोस्टली इनडायरेक्ट होता है, मोस्टली इनडायरेक्ट होता है, क्योंकि लार्वा बहुत ज्यादा केस में देखने को मिलता है। जैसे एस्केरिस है, यहाँ लार्वा होता है। बाउचेरिया, फाइलेरिया वॉर्म बहुत पूछा गया है, यहाँ लार्वा होता है। एनसाइलोस्टोमा हुक वॉर्म, ठीक है। तो तीन ही एग्जाम्पल हैं, जैसे अभी मैंने प्लेटीहेलमिन्थीस में दो ही एग्जाम्पल बताए हैं आपको, ठीक है। एक टीनिया फ्लैट वॉर्म, टीनिया पहला, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल बताया फैशियोला हेपेटिका, लिवर फ्लू। यहाँ तीन एग्जाम्पल बताया मैंने, एक तो एस्केरिस, वही सबके पेट में कीड़े पड़ जाते हैं, ठीक है, राउंड वॉर्म। बाउचेरिया बैनक्राफ्टी neet में हर साल क्वेश्चन आ रहा है फाइलेरिया वॉर्म पर, ये एलिफेंटियासिस करता है, ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज में भी हम इसको पढ़ाते हैं, ठीक है। और Ancylostoma hook worm, hook worm Ancylostoma, compile साथ साथ करो, याद रहेगा, ठीक है। तो मैंने कुछ पॉइंट्स लिख दिए हैं अलग से, से एस्केरिस है, इसकी देखोगे लाइफ साइकिल मोनोजेनेटिक होती है, सिर्फ ह्यूमन में ही पूरी हो जाती है। इन्फेक्टिव स्टेज कैसे फैलता है, एम्ब्रियोनेटेड एग से इन्फेक्शन होता है, बच्चे जो गिरी हुई चीजें खा लेते हैं ना, उसमें एम्ब्रियोनेटेड एग होते हैं, इससे इन्फेक्शन होता है। किसके थ्रू होता है, कंटामिनेटेड फूड और वाटर से उसका इन्फेक्शन होता है। करता क्या है, एस्कैरियासिस, ठीक है। एब्डोमिनल पेन होता है, डायरिया, इंटेस्टाइन कभी कभी ब्लॉक हो जाती है, इतने ज्यादा एस्केरिस बन जाते हैं इंटेस्टाइन के अंदर। बस तीन पॉइंट परसेंट बेसिक मैंने बता दिए हैं। ऐसी बाउचेरिया इसको फाइलेरिया बॉम्ब बोलते हैं। लाइफ साइकिल डाइजेनेटिक होती है, यानी दो होस्ट होंगे, प्राइमरी होस्ट ह्यूमन होगा, सेकेंडरी मॉस्किटो होगा, फीमेल क्यूलेक्स। कुछ जगह एनाफ्लीज भी होता है, ठीक है, इंडिया में क्यूलेक्स ज्यादा देखने को मिलता है। डिसीज एलिफेंटियासिस, हाथी पांव, पैर सूज जाता है, ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज में इसका डायग्राम भी दे रखा है, इसलिए क्वेश्चन हर साल आता है। Inflammation of lymph glands and lymph nodes में इन्फ्लामेशन बहुत ज्यादा होता है तो पैर में इन्फ्लामेटरी फ्लूइड भर जाता है। एनसाइलोस्टोमा इसको हुक वॉर्म बोलते हैं, हुक वॉर्म, एनसाइलोस्टोमा इसको हुक वॉर्म बोलते हैं। अब बताओ ये तीन एग्जाम्पल याद हुए हो गए होंगे। कंपाइल कर दो सबको, <clears throat> सबको कंपाइल करो जी, होमवर्क दे रहा हूं मैं आपको, ठीक है। जैसे हैबिटेट पॉरीफेरा का क्या है, mostly marine, some present in fresh water, mostly marine, some present in fresh water, exclusively marine, endoparasite. Symmetry asymmetrical mostly, some radial, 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 bilateral, bilateral. Germ layer यहां कोई नहीं है, diploblastic, diploblastic, triploblastic, triploblastic. Body cavity spongocoel, सीलेंट्रॉन, गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी, ठीक है, यहाँ पर भी सिलेंट्रॉन, गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी, यहाँ कोई कैविटी नहीं होती, सीलोम होती है यहाँ पर। अब सीलोम, यहाँ कोई सीलोम नहीं है, कोई सीलोम नहीं है, सीलोम नहीं है। यहाँ पर एसिलोमेट, ट्रिप्लोब्लास्टिक एसिलोमेट, यहाँ पर सीडोसिलोमेट। डाइजेशन पॉरीफेरा के अंदर इंट्रासेलुलर, नाइडेरियंस के अंदर एक्स्ट्रा इंट्रा दोनों, एक्स्ट्रा इंट्रा दोनों, अब total intracellular digestion, intracellular sorry extra cellular digestion चलेगा, एक्स्ट्रा सेलुलर। अब सबके सब बाहर ही डाइजेशन करेंगे, अंदर कोई नहीं करेगा। Excretion body surface, body surface, body surface, flame cell, renette cell. Respiration सब बॉडी सरफेस, क्योंकि ये तो एंडोपैरासाइट होते हैं, एनारोबिक रेस्पिरेशन। सर्कुलेशन अभी डेवलप नहीं हुआ। सेगमेंटेशन, मेटामेरिक सेगमेंटेशन अभी नहीं आएगा। एनिलिडा, ऑर्थोपोडा, कॉर्डेटा तीन ही एग्जांपल हैं। नर्वस सिस्टम, नर्व सेल यहां से डेवलप हो गई थी नाइडेरियन से, नाइडेरियन से, ठीक है। रिप्रोडक्शन भाई दोनों का, दोनों सेक्स एक ही मिलेंगे, डीयू मतलब एचएमबी कंडीशन, एचएमबी कंडीशन, ठीक है। एक्सक्लूसिवली मरीन, एचएमबी यहां पर भी थी, ठीक है। सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म यहां नहीं मिल, यहां नहीं मिलेगा। सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म आपको यहां से मिलेगा एस्केरिस से, यहां पर भी एचएमबी कंडीशन ही थी। डेवलपमेंट मोस्टली इनडायरेक्ट डेवलपमेंट है, बस एस्केरिस में some so direct but mostly indirect. Regeneration, ठीक है, पॉरीफेरा में है, नाइडेरिया में है, टीनोफोरा में नहीं है, इन दोनों में रीजनरेशन मिलेगा। प्लेटीहेलमिन्थीस में रीजनरेशन मिलेगा, फिर आगे नहीं मिलेगा, समझ गए ना। ये इस तरीके से आप चीजों को कंपाइल करना चालू कर दो आंखें बंद करके, थोड़ा उसको रिकॉल करो, समझो, तो परमानेंटली चीजें याद होती हैं, मैं हमेशा बोलता हूँ, ठीक है। चलो अब एंटर करेंगे। अच्छा एग्जाम्पल का भी कंपाइल कर लेते हैं, सारे एग्जाम्पल को एक साथ मैंने छाप दिया है। Sycon, Scypha, Spongilla, fresh water sponge, Euspongia, तीन याद हो गए आपको, ठीक। कंपाइल कर दो आगे किससे, सिलेंट्रेटा से। Physalia, Portuguese man of war, Adamsia, Pentala, Gorgonia, Meandrina, याद हो गए आपको। यहां दो ही एग्जाम्पल बताए थे मैंने, प्लूरोब्रैकिया एंड टीनोप्लेना, दो ही थे। यहां भी दो ही बताए थे, टीनिया, ठीक है, और फैशियोला, लिवर फ्लूक। यहां मैंने तीन एग्जाम्पल बताए थे, एस्केरिस राउंड वॉर्म, ठीक है, बाउचेरिया और एनसाइलोस्टोमा हुक वॉर्म। बस इनको एक साथ लिख करके कंपाइल करो, एक साथ लिख के ए फोर साइज पेपर पे लिख करके सामने छाप लो, कैसे देखूं याद नहीं होते हैं, ठीक है। दो चार बार बिना देखे लिख लो एक बार पेपर पर, यही याद हो जाएंगे। चलो अब एनिलिडा, अब तो सिंपल है। एनिलिडा बॉडी कैसी है, सेगमेंटेड है। सेगमेंटेशन यहां स्टार्ट होता है, मेटामेरिक सेगमेंटेशन, एनिलिडा, ऑर्थोपोडा और कॉर्डेटा, ठीक है। तो एक्वेटिक हैबिटेट क्या है, एक्वेटिक भी होते हैं, पानी में भी मिलते हैं, पानी मरीन वाटर हो तब भी मिलेंगे, याद हो, जैसे Nereis, fresh water leech, terrestrial earthworm, तीनों ही टाइप के हैबिटेट हैं। सम एक्टोपैरासाइट भी होते हैं, एक्टोपैरासाइट जैसे लीच, ठीक है। दे एग्जिबिट ऑर्गन सिस्टम, अब तो सबके अंदर ऑर्गन सिस्टम है तो उसको रट्टा नहीं मारना है आपको, ठीक है। बायलेटरल सिमेट्री सबके अंदर, उसको भी रट्टा नहीं मारना है आपको। ट्रिप्लोब्लास्टिक सारे ही हैं तो उसको दिमाग नहीं, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है। हाँ, मेटामेरिक सेगमेंटेशन, ये इसका खास करेक्टर है। मेटामेरिक सेगमेंटेशन यहां से चालू होता है, मेटामेरिक सेगमेंटेशन, ये इंपॉर्टेंट फीचर आ गया। True segmentation Annelida, Arthropoda, Chordata, बस। बॉडी सरफेस, वही मेटामेरिक सेगमेंटेशन की बात कर रहे हैं, मेटामेरिक सेगमेंटेशन, ट्रू सेगमेंट और मसल्स हैं जिसकी वजह से ये मूव कर पाते हैं। अर्थवॉर्म को देखा होगा, ऐसे कॉन्ट्रैक्ट करता है फिर फैल जाता है, फिर कॉन्ट्रैक्ट करता है फिर फैल जाता है। लॉन्गिट्यूडनल सर्कुलर मसल्स की वजह से लोकोमोशन में हेल्प करते हैं। एक्वेटिक एनालिड्स, अब देखो नेरिस है, ये सी वाटर में मिलता है, इसके पास छोटे छोटे अपेंडेजेस होते हैं जिसको पैरापोडिया बोलते हैं, जो स्विमिंग यानी लोकोमोशन में हेल्प करते हैं। डायग्रामेटिकली देखोगे, दिखा देता हूं मैं। ये है नेरिस के पास पैरापोडिया, लोकोमोशन रेस्पिरेशन दोनों में हेल्प करते हैं। नहीं, पैरापोडिया जो स्विमिंग में भी हेल्प कर रहे हैं, लोकोमोशन रेस्पिरेशन में पैरापोडिया। नेरिस अकेला ऐसा है जहां सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म मिलती है, मेल अलग होता है फीमेल अलग होता है। नेरिस अकेला ऐसा एग्जांपल है जहां लार्वा देखने को मिलता है, जबकि अर्थवॉर्म और लीच में सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म नहीं मिलती, मेल और फीमेल एक ही के अंदर होते हैं। समझ रहे हो ना? हाँ, ये अंतर है। यहाँ लार्वा नहीं होता, डायरेक्ट डेवलपमेंट होता है, यहाँ लार्वा होता है। ये, ये डिफरेंस है इनके अंदर। वापस आ जाओ। सर्कुलेटरी सिस्टम, अब यहां पर आपको क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम मिलेगा एक्सेप्ट लीच, पहले बता दिया था लीच में ओपन होता है क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम। वही देखो पहले जो कराए थे वही चीजें बार बार रिपीट हो रही हैं। एक्सक्रीटरी ऑर्गन बन चुका है, फ्लेम सेल बताए थे मैंने, फिर रेनेट सेल बताए थे मैंने, अब नेफ्रीडिया, नेफ्रीडिया आगे जाकर के मालपिगिन ट्यूब्यूल्स आ जाएंगे एक्सक्रीशन के लिए, ऑस्मो रेगुलेशन में हेल्प करते हैं। न्यूरल सिस्टम तो डेवलप हो ही चुका है, इसमें तो कोई सोचना है ही नहीं। यहाँ पेयर्ड गैंग्लियाज मिलते हैं, ठीक है, जिसमें लेटरल नर्व कॉर्ड्स मिलते हैं, डबल होती हैं, वेंट्रल होती हैं, सॉलिड होती हैं। Nereis an aquatic form, Nereis dioecious होता है, नेरिस डायोसियस होता है यानी डीयू सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म मिलती है। जबकि मैं अर्थवॉर्म और लीच की बात करता हूं, ठीक है, ये मोनोसियस होते हैं, तो लिख भी दिया है मैंने, डब हाँ डेवलपमेंट लिखा है तो यहाँ आ गया, ठीक है। रिप्रोडक्शन सेक्सुअल, एसेक्सुअल यहाँ देखने को नहीं मिलेगा, अब एक सेक्सुअल गायब हो जाएगा आगे जाकर के, ओनली सेक्सुअली देखने को मिलेगा। डेवलपमेंट इनडायरेक्ट एक्सटर्नल नेरिस के अंदर होता है, नेरिस के अंदर फर्टिलाइजेशन बाहर होगा, अंदर नहीं होगा। इनडायरेक्ट होगा, लार्वा मिलेगा, फर्टिलाइजेशन बाहर होगा, लार्वा प्रेजेंट। जबकि डायरेक्ट और इंटरनल डेवलपमेंट उल्टा हो जाएगा अर्थवॉर्म और लीच के अंदर। अर्थवॉर्म और लीच टेरिस्ट्रियल है, लीच हाँ एक्वेटिक पानी में भी मिल जाती है, वाटर में मिल जाती है, पर वो मतलब बाहर नहीं छोड़ती, वो इंटरनली फर्टिलाइजेशन होता है।
ठीक है, तीन ही एग्जांपल है, Nereis, Pheretima posthuma, earthworm and Hirudinaria leech, क्योंकि हिरुडिनेरिया जिनमें हिरुडिन एंटीकोएगुलेंट होता है, जो खून पीते हैं वो हिरुडिनेरियन है। ठीक है, अब बताओ समझ में आया नहीं आया? एग्जाम्पल तीन ही है। ऑर्थोपोडा एग्जाम्पल तीन ही है, फिर से बोल रहा हूं, नेरिस जिसमें सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म मिलती है, मेल अलग होता है फीमेल अलग होता है, डेवलपमेंट इनडायरेक्ट होता है क्योंकि लार्वा होता है नेरिस के अंदर। ठीक है, फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होता है क्योंकि सी वाटर में होता है, जबकि अर्थवॉर्म टेरिस्ट्रियल होता है, लीच फ्रेश वाटर में मिलती है। इसमें मोनोसियस कंडीशन होती है, एक में ही दोनों होते हैं, फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है, लार्वा नहीं होता। समझ गए? हाँ, एग्जाम्पल ही भूलने वाले हैं वो मैं याद करा दूंगा आपको। ठीक है, ऑर्थोपोडा की बात कर लो, ऑर्थो मतलब ज्वाइंटेड, पोडा मतलब अपेंडेजेस, जहां पर ज्वाइंटेड अपेंडेजेस होते हैं वो ऑर्थोपोडा है। पूरे animal kingdom का सबसे बड़ा फाइलम ऑर्थोपोडा है, पूरे animal kingdom का। ठीक है, this is the largest phylum of animal kingdom, largest phylum of animal kingdom, बस ध्यान रखना। टू थर्ड लगभग सेवेंटी परसेंट, टू थर्ड लगभग सेवेंटी परसेंट जो स्पीसीज होती है ना टोटल एनिमल की ऑर्थोपोड्स के अंदर आती हैं। They have organ system, अब ये क्या याद रखो, सबके अंदर ऑर्गन सिस्टम होगा। They are bilateral symmetry, सारे के सारे बायलेटरल होंगे, ट्रिपल सारे, ठीक है, ट्रिपल ब्लास्ट। हाँ, सेगमेंटेशन मैंने बता दिया है, एनिडा, ऑर्थोपोडा और एनिडा, ऑर्थोपोडा और कॉर्डेटा, इन तीन ही जगह ट्रू सेगमेंटेशन, मेटामेरिक सेगमेंटेशन देखने को मिलता है। मेटामेरिक सेगमेंटेशन का मतलब है मेटामेरिक, मेटामेरिक सेगमेंटेशन। बाद बाकी का सीलोम, सीलोमेट है, कैसे सीलोमेट है? You coelomate है। तो अब एनिलिडा से आप you coelomate चालू कर चुके हो, एनिलिडा, ऑर्थोपोडा, ठीक है, मोलस्का, ये सब साइजोसिलोमेट है। एकाइनोडर्मेटा से कॉर्डेटा सारे के सारे एंटेरोसिलोमेट हैं। Body of arthropod is covered by chitinous exoskeleton. ये आपने कॉकरोच मैंने पढ़ाया था आपको, तो कॉकरोच के सारे फीचर्स में अप्लाई कर दो, बहुत सिंपल है, क्योंकि इसके फीचर कॉकरोच के फीचर। काइटिनियस एक्सोस्केलेटन होता है, बॉडी को थ्री पार्ट में डिवाइड किया है, हेड, थोरैक्स और एब्डोमेन, क्योंकि यही पूछा जाएगा। वैसे कहीं कहीं ट्रंक भी देखने को मिलता है, वेरिएशन है, पर एनसीईआरटी में तीन पार्ट में डिवाइड किया है, क्योंकि इंसेक्ट में ये कंडीशन देखने को मिलती है, इंसेक्ट पूछेगा भी यही, ठीक है। Body divide into three part, head, thorax और एब्डोमेन। कॉकरोच वाला पार्ट एकदम अप्लाई करना है इसके ऊपर। कॉकरोच सब कॉकरोच है। कॉकरोच जब पढ़ाया था मैंने तो कॉकरोच के अंदर ट्रैकियल सिस्टम होता है, ट्रैकियल सिस्टम होता है रेस्पिरेशन के लिए, और रेस्पिरेटरी सिस्टम में भी बताया था मैंने, रेस्पिरेशन यहाँ पर गिल्स के थ्रू भी होता है, यहाँ पर बुक गिल्स भी होते हैं, जो एक्वेटिक ऑर्थोपोड होते हैं वो गिल्स यूज करते हैं, बुक गिल्स भी होते हैं, बुक लंग्स भी होते हैं स्कॉर्पियन स्पाइडर के अंदर, याद आ गया हो तो वेरिएशन है। सर्कुलेशन यहाँ टोटल ओपन टाइप का होगा, सेंसरी सिस्टम यहाँ होता है, ठीक है, जैसे एंटीने हो गए, आईज हो गए, कंपाउंड आईज बताए थे हमने कॉकरोच के अंदर, स्टेटोसिस्ट फॉर बैलेंसिंग, ये इनके सेंसरी ऑर्गन हो गए, ठीक है। एक्सक्रीशन, मालपिकिन ट्यूब्यूल तो मेन थे ही, पर मालपिकिन ट्यूब्यूल के अलावा यहाँ पर एंटेनरी ग्लैंड और ग्रीन ग्लैंड भी देखने को मिलते हैं एक्वेटिक, एक्वेटिक ऑर्थोपोड के अंदर। हाँ, स्पाइडर के अंदर कॉक्सल ग्लैंड है, इस पर क्वेश्चन आएगा नहीं, बट मैंने लिख दिया only for information. Coxal gland हाथों पर लगे होते हैं, जो स्पाइडर वेब अपना बनाती है उसी से बनाती है। मेन ध्यान रखना है यहाँ पर क्या होते हैं, ये दोनों ही इंपॉर्टेंट है यार, दोनों पे क्वेश्चन आता है। मालपिकिन ट्यूब्यूल तो कॉकरोच में पढ़ा ही चुका हूं। एंटेनरी ग्लैंड या ग्रीन ग्लैंड ये एक्वेटिक ऑर्थोपोड होते हैं, ठीक है, क्रस्टेशियंस के अंदर आते हैं, उनमें देखने को मिलते हैं। इस पर भी क्वेश्चन पूछा गया क्योंकि एनसीईआरटी में दे रखा है। मोस्टली डायोसियस, सेक्सुअल डायमॉर्फ। अब देखो, अब जो भी पढ़ोगे ना सब डायोसियस है, मोस्टली सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है। हाँ, आगे जाकर के लार्वा गायब होता जाएगा, पर अभी इनवर्टिब्रेट में लार्वा चलेगा। फर्टिलाइजेशन इंटरनल होगा, क्योंकि जो एक्वेटिक होंगे बस वहीं आपका फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होगा, बाद बाकी सब इंटरनल होगा। वो भी पैरासाइट देने वाले होते हैं, ये जानते हो क्योंकि कॉकरोच पढ़ा चुका हूँ। डेवलपमेंट में भी डायरेक्ट, में भी डायरेक्ट क्योंकि वेरिएशन है, और इनडायरेक्ट दोनों टाइप का देखने को मिल जाएगा। जैसे कॉकरोच में लार्वा नहीं मिलता, समझ रहे हो, और जैसे हाउस फ्लाई की बात करते हैं वहां लार्वा होता है, तो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों टाइप का देखने को मिलेगा। एग्जाम्पल बहुत सिंपल से, ठीक है, इसको तो याद ही नहीं करना। एपिस इंडिका, हनी बी सभी जानते हैं, Bombyx mori Laccifer, sorry Bombyx mori silk worm, ठीक है, सिल्क वॉर्म जो आजकल जो बनारस की साड़ी आती है सिल्क की, वो उसी से आती है। लेसीफर लैक इंसेक्ट, जो लाख बैंगल बनते हैं राजस्थान के अंदर, वो लेसीफर से बनते हैं। ये सब क्या है, आर्थ्रोपोड्स हैं, इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट रखते हैं क्योंकि मार्केट में इनसे बनी हुई चीजें मिलती हैं। वेक्टर की तरह काम कौन करता है, वाहक, एनेफ्लीज, क्यूलैक्स, एडीज, ये मॉस्किटो, ये वेक्टर है। और गिरगेरियस पेस्ट, जो झुंड बना के चलते हैं, झुंड में चलते हैं, टिड्डी, टिड्डा ग्रास हॉपर होता है, वो गिरगेरियस नहीं, अकेला रहता है, टिड्डियां झुंड में चलती हैं, ठीक है, समझ रहे हो। तो गिरगेरियस का मतलब है जो झुंड बना के चलते हैं। गिरगेरियस पेस्ट में लोकस्टा आती है, टिड्डी। तो सिंपल, इसके एग्जाम्पल सिंपल है यार, तो कॉमन एग्जाम्पल है जो आपके आसपास घूमते हैं, ठीक है। तो बच्चा अगर कहे कि सर आर्थ्रोपोडा के एग्जाम्पल, ये तो फ्री में याद होते हैं, ठीक है भाई। हनी भी सबको पता है, Apis indica, Bombyx mori, silk worm भाई इसी से बनता है। लेसीफर लाख इंसेक्ट होता है जिससे लाख बनती है, बैंगल्स बनते हैं। वेक्टर आप जानते हो, एनाफ्लीज, क्यूलेक्स, एडीज, तीन वेक्टर हैं, मॉस्किटो की वैरायटीज हैं। गिरगिरियस का मतलब है झुंड बना के चलते हैं, टिड्डी, लोकस्ट बोलते हैं टिड्डी को। देखने में टिड्डा टिड्डी एक जैसे होते हैं, पर टिड्डा थोड़ा बड़ा होता है, टिड्डी थोड़ी छोटी होती है, देखने में एक जैसे होते हैं, ठीक है। एनसीईआरटी ने लोकस्ट का डायग्राम दे रखा है, ग्रास हॉपर का नहीं दे रखा, कंफ्यूज मत हो जाना, ये लोकस्ट का है, ग्रास हॉपर नहीं है।
ये प्रॉन दे रखा है, प्रॉन, तो दो थोड़े से ध्यान रखने हैं, प्रॉन का डायग्राम और लोकस्ट का डायग्राम। बाद बाकी डायग्राम तो आप समझ जाओगे, बटरफ्लाई, स्कॉर्पियन, ये प्रॉन का डायग्राम है। झींगा लोग खाते हैं ना, तो लोगों को लगता है झींगा मतलब आप फिश खा रहे हो, फिश नहीं है, ये एक्वेटिक आर्थ्रोपोड है, आप जिसको खाते हो एक्वेटिक आर्थ्रोपोड। आप बताओ, ये तो ऐसे ही हो जाता है फ्री में, जैसे आप मानो कॉकरोच पढ़ लिए हो, कॉकरोच पढ़ लिए हो तो उसमें जो कॉकरोच में पढ़ा है वही सब कुछ है यहाँ पर, ठीक है। अब मोलस्का, मॉलिश, मॉलिश मतलब सॉफ्ट, एग्जाम्पल याद है ना, कॉन्फिडेंस बिल्डअप है ना, हाँ फिर से बोलते रहा हूँ। इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट आर्थ्रोपोड पूछेगा, बॉम्बैक्सी मोरी, लेसीफर, समझ रहे हो, एपिक इंडिका, तीन ही है बस, ठीक है। वेक्टर पूछेगा तो मॉस्किटो, तीन ही है, एनाफ्लीज, क्यूलेक्स, एडीज। और गिरगेरियस पूछेगा तो झुंड बना के टिड्डियां चलती हैं, लोकस्टा, लोकस्ट, ग्रास हॉपर नहीं होगा। चलो अब मोलस्का, अब एग्जाम्पल जो वास्तव में दिक्कत आती है वो दो एग्जाम्पल में दिक्कत आती है बच्चों को, एक इकाइनोडर्मेटा और मोलस्का। इस पर आपको मशक्कत करनी पड़ेगी, इस पर मैं पहले ही बोल दे रहा हूं, यहां थोड़ा मेहनत करनी पड़ेगी आपको, लिख लिख के याद करना पड़ेगा, ठीक है। This is the second largest phylum, ठीक है। अब वही सारे फीचर्स को कंपाइल कर देंगे, ठीक है भाई। टेरेस्ट्रियल भी होते हैं, सेमी टेरेस्ट्रियल और एक्वेटिक भी होते हैं, मरीन वाटर में मिलते हैं, फ्रेश वाटर में भी कुछ मिल जाते हैं, ठीक है। ऑर्गन सिस्टम सब में एक ही होगा, बायलेटरल सिमेट्री सारे के सारे, ट्रिपल सभी सभी, सिलोमेट सभी के सभी हैं। बॉडीज कवर्ड बाय, हाँ अब ये स्पेशल फीचर आ गया, कैलकेरियस सेल से ढके होते हैं, क्योंकि मॉलिश, मॉलिश मतलब सॉफ्ट, इनकी स्किन बहुत सॉफ्ट होती है, इतनी सॉफ्ट होती है कि उसके प्रोटेक्शन की रिक्वायरमेंट होती है, इसलिए वो स्किन मॉलिश अपने चारों तरफ एक कैल्शियम कार्बोनेट का एक हार्ड सेल कवच बनाती है, ठीक है। अनसेगमेंटेड है, सेगमेंटेशन यहां देखने को नहीं मिलता, एनिडा, आर्थ्रोपोडा और कॉर्डेटा तीन ही जगह देखने को मिलेगा, ठीक है। विद डिस्टिंग्विश हेड, अब इसकी बॉडी को थ्री पार्ट में डिवाइड कर सकते हो, हेड, मस्कुलर फुट और visceral hump. Head, muscular foot, visceral hump, समझाता हूं। A soft and spongy layer of skin form mantle, ये इसका करेक्टरिस्टिक फीचर है, mantle, mantle is characteristic feature of molluscus. ये सॉफ्ट मॉलिश होती है। बॉडी को थ्री पार्ट में डिवाइड किया है, head, muscular foot, visceral hump. Visceral hump को, हम्प मतलब कुबड़, जैसे कैमल का होता है, इसको कवर करने के लिए बहुत सॉफ्ट लेयर होती है स्किन की, सॉफ्ट स्पॉन्जी, तो इसको मॉलिश में रखा गया। और इसको प्रोटेक्ट करने के लिए यहां पर कैलकेरियस, समझ रहे हो, कैल्शियम कार्बोनेट से मिलकर बनी हुई शेल भी होती है। अब डायग्राम में सारे पॉइंट ऐड कर दे रहा हूं मैं, जैसे ये मोलस्का है, ये इसकी बॉडी को थ्री पार्ट में डिवाइड किया है, तो कुबड़, विसरल हम्प, ये मस्कुलर फुट हो गया, मस्कुलर फुट हो गया, ये हेड रीजन हो गया, तीन ही पार्ट हैं, विसरल हम्प, हेड और मस्कुलर फुट, ये इसका खास फीचर है। इसमें मेंटल होती है, ये दिख रहा है व्हाइट कलर की लेयर दिख रही है, मेंटल बहुत सॉफ्ट स्पॉन्जी लेयर है।
Characteristic feature of Mollusca, thin soft spongy layer. आप समझना, ये विसरल हम्प को ढके हुए हैं और ये अपनी सुरक्षा के लिए कैलकेरियस सेल बनाती है, कैल्शियम कार्बोनेट से मिलकर बनी हुई शेल जो मेंटल ही सीक्रेट करती है। ये बाहर भी होती है मोस्टली, पर इंटरनल भी होती है कटल फिश के अंदर, और कहीं कहीं अनुपस्थित एब्सेंट भी होती है, जैसे ऑक्टोपस, ऑक्टोपस में शेल नहीं होती। तो दो बहुत मेन फीचर हैं, एक तो मेंटल जिसका करेक्टरिस्टिक फीचर है, समझ रहे हो, मॉलिश, थिन सॉफ्ट स्पॉन्जी लेयर, ऊपर मैंने बताई दिया शेल होती है इसकी, ठीक है, समझ रहे हो, स्कैटर्ड बाय सेल दिख रही है आपको यहाँ पर, external mostly internal cuttle fish, ठीक है, ये तीन चीजें ध्यान रखना। यहां पर आपको दिख रहा है ना ये मेंटल कैविटी, मेंटल की फोल्डिंग से बन रही है मेंटल कैविटी। ये स्पेस होता है विसरल हम्प और मेंटल के बीच में, विसरल हम्प और मेंटल की फोल्डिंग से बन रहा है ना, इनके बीच में एक स्पेस होता है, इसको मेंटल कैविटी बोलते हैं। एनसीईआरटी में दे रखा है, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है। इसके अंदर आपको फेदर लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है, इसको गिल्स बोलते हैं, जो रेस्पिरेशन और एक्सक्रीशन दोनों में हेल्प करते हैं, ठीक है। अगला बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है रेड्यूला। इनके माउथ के अंदर एक फाइल लाइक रास्पिंग ऑर्गन देखने को मिलते हैं, जैसे मानो फाइल को खोल दिया उस तरीके से, चीरने फाड़ने वाले ऑर्गन को रास्पिंग ऑर्गन बोलते हैं, जिसको रेड्यूला, चीरने फाड़ने वाले रास्पिंग ऑर्गन रेड्यूला। क्लियर? बिल्कुल एकदम बिल्कुल दिमाग में सेट कर लेना। ये पूरा का पूरा मोलस्का आपका इसमें इंक्लूड है, एक क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। टेंटिकल्स ऊपर लगे हुए हैं हेड पर, ठीक है, सेंसरी टेंटिकल्स हेड पर लगे होते हैं, ठीक है, यहाँ पर आईज लगे होते हैं स्टैल्क जैसे, माउथ दिख ही रहा है, फाइल लाइक रास्पिंग ऑर्गन। तो वो क्या क्या चीज पूछेगा, टेंटिकल पे क्वेश्चन आएगा, एनसीईआरटी में रखा है, हेड पर टेंटिकल होते हैं, रेडुला, ठीक है, माउथ के अंदर होता है file like rasping organ, gills respiration excretion में पार्टिसिपेट करते हैं, मेंटल कैविटी हम्प और मेंटल के बीच में होती है, ठीक है, शेल इंटरनल एक्सटर्नल एब्सेंट, तीन केस देके ध्यान रखने हैं। Mantle is a characteristic feature of phylum Mollusca, it is the second largest phylum. बस इससे बाहर कुछ भी नहीं जाएगा आपका। पर एनसीईआरटी की लाइनें मैं बता दे रहा हूं। मेंटल कैविटी मैंने बता दिया आपको, इसमें एंट्री करती है, कहां होती है। रेस्पिरेशन एक्सक्रीशन के लिए क्या है यहां पर फंक्शन, दे हैव, अच्छा फेदर लाइक गिल्स होते हैं यहां पर, जो रेस्पिरेशन एक्सक्रीशन दोनों में पार्टिसिपेट करते हैं, बता दिया मैंने। The anterior head region sensory tentacles होते हैं, हेड पर लगे होते हैं। माउथ के अंदर फाइल लाइक रास्पिंग ऑर्गन होते हैं, जिसको हम रेडुला बोलते हैं। दे आर यूजली डायोसियस, यानी सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म तो मोस्टली डायोसियस ही होंगे, ठीक है। ओविपेरस होते हैं, इनडायरेक्ट लार्वा भी मिलेगा यहाँ पर, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट क्योंकि लार्वा भी मिलेगा यहाँ पर। अब ये आपको याद रखने, अब इसमें देखो क्या क्या चीजें आपको याद रहेंगी।
ठीक है। पायला सबको याद रहता है क्योंकि एक्सपेरिमेंट भी करते हैं, पायला बहुत कॉमन है, लोग खाते भी हैं, ठीक है। एप्पल स्नेल बोलते हैं इसको, याद रहेगा। पर्ल ऊस्टर मोती बनाने में पिंक टाडा का सबसे ज्यादा यूज होता है इंडस्ट्री के अंदर। पिंक टाडा एक ऐसा मोलस्कस है जो मोती यानी पर्ल बनाने में यूज होता है, तो ये भी बच्चों को याद आता है पिंक टाडा। सीपिया कटल फिश याद रहती है, कटल फिश सीपिया, ठीक है। अभी बताया था मैंने कि इसके अंदर इंटरनल शेल होती है सीपिया के अंदर, कटल फिश के अंदर। ये तीन याद रहते हैं। आप भूलोगे कहां पर? लेलीगो, सॉरी लोलीगो, ठीक है, लोलीगो स्क्विड भूलोगे, याद रखना है आपको। ऑक्टोपस डेविल फिश याद रहता है। एप्लेसिया भूलोगे, सी here ये भूलोगे, इसको आपको याद रखना है। जो याद रहेगा वो नहीं, वो तो आपको नहीं, वो तो याद रहेंगे, ये भूलोगे। डेंटेलियम, डेंटेलियम डेंटाइन से याद रखोगे, टी टीथ यानी like a elephant tusk, elephant tusk जैसे डेंटेलियम होते हैं, ये नहीं भूलोगे कभी, ठीक है। हाँ ये भूलोगे। कीटोप्लूरा काइटॉन, काइटॉन ये भूलोगे। तो टोटल अगर देखा जाए लोलीगो, एप्लेसिया और कीटोप्लूरा, प्लूरा कीटोन, ये तीन ही हैं जो बच्चा भूलता है। फिर से बोल रहा हूं, पायला कभी नहीं भूलोगे, पायला कभी नहीं भूलोगे, एप्पल स्नेल नाम याद रखना। पिंक टाडा पर्ल ऊस्टर है, कभी नहीं भूलोगे, ठीक है। कटल फिश, कटल फिश नहीं भूलता बच्चा, ठीक है, सीपिया को कटल फिश बोलते हैं, ये नहीं भूलता क्योंकि इसमें इंटरनल स्केलेटन होता है, नहीं भूलता बच्चा, ठीक है। ऑक्टोपस तो भूलोगे नहीं भाई, मूवीज में खूब देखा है ऑक्टोपस आपने, ठीक है, डेविल फिश बोलते हैं इसको, डेविल फिश। इनके कॉमन नेम जरूर याद रखना, कभी कभी कॉमन नेम ही देते हैं वो, डेविल फिश, फिश की बात कर रहे होंगे डेविल फिश डाल देंगे वहां पर, कटल फिश डाल देंगे, आपको लगेगा फिश है पर वो है कौन, ठीक है, मोलस्कस है, ठीक है। भूलोगे क्या? अच्छा, और क्या नहीं बोलोगे? डेंटेलियम नहीं बोलोगे, डेंटेलियन, डेंटेलियन, डेंटाइन, डेंटाइन मतलब टीथ की बात चल रही है, elephant tusk, like elephant tusk, ऐसा स्ट्रक्चर होता है इनका, टस्क सेल बोलते हैं। अब तीन ही चीजें जो भूलने वाली हैं, लोलीगो, एप्लेसिया और कीटोप्लूरा, तीन ही चीजें हैं, बस आपको इनको ऊपर लिख लेना है। मतलब सच कह रहा हूं, जेन्युइनली अगर वास्तव में आप स्टूडेंट हो, पढ़ाई कर रहे हो, तो तीन ही भूलोगे और नहीं भूलोगे, मैं एग्जैक्ट बता रहा हूँ, ठीक है। क्योंकि ऑफलाइन में ही बच्चों से डिस्कस करता था अक्सर कर, तो बच्चे तीन ही भूलते थे, जब पूछता था मैं तीन ही भूलते थे, रिमेनिंग नहीं भूलते थे वो, ठीक है। दो डायग्राम दे रखे हैं, एक पायला का दे रखा है इन्होंने, उस पायला ध्यान हो, पायला कुछ ऐसा होता है, ऑक्टोपस तो जिंदगी में बच्चा भूलता ही नहीं है, Echino, echino, echinus, derma skin, जिनकी स्किन इखाइनस होती है, स्पिक्यूल्स कंटेनिंग होती है, कंटिकाइन इस पे हल्की हल्की होती है, ठीक है, वो इखाइनोडर्मेटा है। इनकी स्किन पे छोटे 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 मतलब बोनी स्ट्रक्चर लगे हो, ठीक है, इकाइनस जैसे, इकाइनोडर्मेटा, मतलब सॉफ्ट नहीं होती है, हार्ड होती है, हल्के हल्के उस पर मतलब ऑसिकल टाइप के लगे होते हैं, ठीक है। These animal have the endoskeleton of calcareous, बताया ना, कैलकेरियस, कैल्शियम कार्बोनेट से मिलकर बना हुआ ऑसिकल्स होते हैं, इसलिए इसको इखाइनोडर्मा स्पाइनी, स्पाइनी बॉडी बोलते हैं इसके अंदर। ऑल आर एक्सक्लूसिव, मैं बता दूं एक्सक्लूसिवली मैरीन होते हैं। अब बेसिक तो याद नहीं रखना आपको, ट्रिप्लोब्लास्टिक हैं, सीलोमेट हैं, पर यहां से आपकी, ठीक है, एंटेरोसिलोम चालू हो जाएगी, ठीक है। बेसिक फीचर सबके कॉमन है, अब इनमें तो कुछ याद करना ही नहीं है। एक्सक्लूसिवली मरीन होते हैं, all are marine. Organ system of labour organisation मतलब नहीं है। हाँ, यहाँ ये ध्यान रखना है जो एडल्ट होता है वो radial symmetry, larva bilateral symmetry, ठीक है। Adult Echinodermata radial symmetry show करता है और जो लार्वा होता है वो बायलेटरल सिमेट्री शो करता है। ये एनसीईआरटी ने स्टार बना के दे रखा है। ट्रिप्लोब्लास्टिक सिलोमेट नहीं याद रखना। डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीट होगा, माउथ भी है और यहाँ पर वेंट्रल, ठीक है, माउथ होता है और एनस भी होता है डोर्सल साइड में, ये नहीं याद रखना। ये याद रखना एक्सक्रीटरी सिस्टम यहाँ होता ही नहीं है, टोटली एब्सेंट है, ये याद रखना है, ठीक है, जो स्पेसिफिक फीचर है। जैसे मैंने वहां पर वाटर कैनाल सिस्टम बताया था ना, यहाँ वाटर वैस्कुलर सिस्टम है, अंतर इतना है, water act as vascular system, ये खास फीचर है इकाइनोडर्मेटा का। वो सारा काम वाटर कैनाल सिस्टम जो करता था, यहाँ वाटर वैस्कुलर सिस्टम कर रहा है, ठीक है। अगर मैं एक स्टार फिश का डायग्राम बनाऊं तो इस तरीके से उसके लगे होते हैं, ये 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 इस तरीके से स्टार फिश के, ठीक है। अंदर इस तरीके से हेक्सागोनल टाइप का रिंग स्ट्रक्चर होता है और हर इसकी आर्म्स में जाता है इस तरीके से। ऊपर इस तरीके से फनल जैसा स्ट्रक्चर बना होता है जहां से पानी एंटर करता है, लाइक अ फनल, मैड्रीपोराइट बोलते हैं। यहां से वाटर एंटर करेगा मैड्रीपोराइट से, स्टोन कैनाल से, पेंटागोनल रिंग कैनाल जो पांच बनी हुई हैं, इनसे आगे देखोगे रेडियल कैनाल इनसे निकल रही हैं, रेडियल कैनाल से लेटरल कैनाल जो साइड में निकल रही हैं, और लेटरल कैनाल के अंदर एक वॉल्व लगा हुआ होता है जो वाटर को जाने तो देगा पर वापस नहीं आने देगा, ठीक है, जाने देगा वापस नहीं आने देगा वॉल्व। और आगे लगा होता है यहाँ पर ट्यूब फुट सिस्टम, और एक को ट्यूब फीट बोलते हैं, group of tube feet is known as tube foot. तो इसमें जब वाटर एंटर करता है ना तो उसका जो ऊपर वाला पार्ट है एम्पुला, वो प्रेस करता है, पानी बाहर तो जाएगा नहीं तो नीचे जाएगा, तो ये वाला पार्ट नीचे खिंच जाता है और सकर लगे होते हैं चिपक जाते हैं। तो कहीं पर भी अटैचमेंट करना होता है तो वाटर की हेल्प से वाटर को फ्लो करा देते हैं उस आर्म के अंदर, ये खिंच जाते हैं और अटैच कर लेते हैं अटैचमेंट के लिए, आगे बढ़ जाते हैं ये, ठीक है। तो एक तरीके से ये लोकोमोशन में हेल्प करता है, फूड को कैप्चर करने में हेल्प करता है, transport of food, respiration, excretion, इसी के थ्रू सब कुछ होता है, इसलिए एक्सक्रीटरी सिस्टम है ही नहीं इसके पास, समझ गए हो। तो ये वाटर वैस्कुलर सिस्टम है, water act as vascular system, समझ गए ना। हाँ, तो ध्यान रखना, इसको ट्यूब फीट सिस्टम भी बोलते हैं। वहां वाटर कैनाल सिस्टम था, यहाँ वाटर वेस्कुलर सिस्टम है। मोर कंफ्यूजन, ये इसका स्पेसिफिक फीचर है। वहां पर ऑस्टिया से वाटर एंटर करता था, स्पॉन्जोसील ऑस्कुलम से बाहर। यहां मेड्रीपोराइट से एंटर करता है, स्टोन कैनाल से, पेंटागोनल रिंग कैनाल से, रेडियल कैनाल से, लेटरल कैनाल और फाइनली, ठीक है, ट्यूब फुट के अंदर, और group of tube foot known as tube feet system, single को ट्यूब फुट बोलते हैं। इसी में सकर्स लगे हुए होते हैं, वाटर की हेल्प से सकर आगे खींचते हैं और चिपक जाता है जहां भी चिपकना होता है। बस सेक्स सेपरेटेड होते हैं, ठीक है, अब तो सब सेपरेटेड ही मिलेंगे, डीयू सभी जगह मिलेगी। हाँ, पर रिप्रोडक्शन सेक्सुअल होगा, एसेक्सुअल अब गायब हो जाएगा, सेक्सुअल होगा। फर्टिलाइजेशन ध्यान रखना, यहाँ एक्सक्लूसिवली मरीन होते हैं, एक्सटर्नल ही होगा, इंटरनल नहीं होता। डेवलपमेंट अभी इनडायरेक्ट है क्योंकि लार्वा प्रेजेंट है, फ्री स्विमिंग लार्वा होता है यहाँ पर, सिंपल। अगला आपको एग्जांपल यहां पर मशक्कत करनी पड़ेगी। अब क्या है जो आपको याद रहेगा, क्या आप भूलोगे, बस ये ध्यान रखना। वहां तीन एग्जांपल भूलोगे, यहां देखो स्टारफिश नहीं बोलोगे, एस्टेरिया स्टारफिश ये कभी नहीं बोलोगे, इसको नहीं मैं अंडरलाइन नहीं कर रहा। इकाइनस नहीं बोलोगे, sea urchin, sea urchin echinus होता है, ऐसे इसके एग्जांपल याद रहते हैं। सी अर्चिन इकाइनस होता है, सी अर्चिन बिल्कुल ऐसा होता है, मैं डायग्राम बना के दिखाऊं तो तुम्हें याद भी रहेगा। सी अर्चिन इकाइनस पूरी बॉडी पर इस तरीके से नहीं, कांटे जैसे स्ट्रक्चर होते हैं सी अर्चिन के अंदर। इकाइनस सी अर्चिन इस तरीके से होता है, ठीक है। सी लिली इसलिए नहीं बोलोगे क्योंकि एनसीईआरटी ने सी लिली का डायग्राम दे रखा है, like a lily flower, flower sea lily, Antedon, Antedon sea lily, पर फिर भी अगर भूल सकते हो क्योंकि बहुत ज्यादा आप यूज नहीं कर रहे हो उसको। सी लिली एंटीडॉन, वैसे भूलता नहीं है बच्चा इसका। कुकुमेरिया नहीं भूलेगा, sea cucumber, like a cucumber, sea cucumber कहते हैं कुकुमेरिया को, सी कुकुम्बर नहीं भूलेगा। Ophiura brittle star, Ophiura brittle star. तो देखो एस्टेरिया स्टारफिश नहीं बोलोगे, इकाइनस सी अर्चिन नहीं बोलोगे, कुकुमेरिया नहीं बोलोगे। अगर थोड़ा बहुत स्लिप हो सकता है तो एंटीडॉन सी लिली और Ophiura brittle star, Ophiura brittle star, ये दो याद रखने, तीन वहां याद रखने, दो यहां याद रखने, बस। फिर से बोल रहा हूं, एस्टेरियास स्टारफिश नहीं भूलोगे, इकाइनस, इकाइनस, इकाइनो मतलब पूरा पूरी बॉडी में इस तरीके से स्पाइन लगता है, एक स्ट्रक्चर होते हैं, एक एनिमल भी होता है इस तरीके का, ठीक है, बच्चा भूलता नहीं, सी अर्चिन। और कुकुमेरिया, बड़ा अच्छा सा नाम है कुकुमेरिया, ठीक है, कुकुमेरिया अच्छा लग रहा है सु-, सुनने में। सी कुकुम्बर, ये नहीं भूलोगे तीनों, ठीक है। एंटीडोन का डायग्राम दे रखा है, वैसे बच्चा भूलता नहीं है पर फिर भी एंटीडोन, सी लिली और ऑफ्यूरा ब्रिटल स्टार दो याद रखने हैं आपको। डायग्राम दिखा देता हूं मैं, ये तो हो गया, स्टारफिश भूलोगे नहीं, ठीक है। अच्छा एंटीडोन का डायग्राम नहीं दे रखा, ऑफ्यूरा का दे रखा है, तो ऑफ्यूरा ध्यान रखना, ऑफ्यूरा, ऑफ्यूरा ब्रिटल स्टार, समझ गए हो। तो एंटीडोन सी लिली आपको याद रखना है, लिली फ्लावर जैसा होता है बिल्कुल, बहुत प्यारा सा, ठीक है। तो याद हो गए एग्जाम्पल सारे के सारे, अभी तुमको फिर कंपाइल कराऊंगा लास्ट में, ठीक है। चलो हेमिकॉर्डेटा, हेमी मतलब आधा, कॉर्डेटा देखने में लग रहा है कॉर्डेटा पर एक्चुअल में कॉर्डेटा नहीं है, एक्चुअल में वो कॉर्डेटा नहीं है, इसलिए इसको हेमिकॉर्डेटा बोलते हैं। हेमी मतलब लग रहा है कॉर्डेटा जैसा पर कॉर्डेटा नहीं है, so it is called Hemichordata. पूरा ही करा दिया मैंने, पूरा एक एक चीज को मैं याद करा रहा हूं पूरी एनसीईआरटी के साथ, ठीक है, आप समझ रहे हो? हाँ, पूरा एकदम परफेक्टली सेट होना चाहिए। हेमिकॉर्डेटा को भूल जाओ, सीधा मैं एक डायग्राम बना रहा हूं, इस डायग्राम में पूरा हेमिकॉर्डेटा है। इसकी बॉडी को थ्री पार्ट में डिवाइड किया है। ऊपर दिख रहा है टंग लाइक स्ट्रक्चर, इसको प्रोबोसिस बोलते हैं। टंग लाइक स्ट्रक्चर प्रोबोसिस, क्योंकि इसमें प्रोबोसिस ग्लैंड होते हैं जो एक्सक्रीशन में पार्टिसिपेट करते हैं। तो एक्सक्रीशन याद करना हो कैसे करोगे? हुआ था ऑर्गन सिस्टम प्लेटीहेल्मिन्थीस से, भाई क्या किस टाइप के फ्लेम सेल थे, आगे बढ़ो। फिर कैसे सेल देखने के, रेनेट सेल, आगे बढ़ो। फिर क्या मिला आपको, नेफ्रीडिया, आगे बढ़ो, मालपिगिन ट्यूब्यूल्स और एंटेनरी ग्लैंड ऑर्थोपोडा के अंदर, आगे बढ़ो। आगे क्या मिले, गिल्स, फेदर लाइक गिल्स, ठीक है, जो एक्सक्रीशन उसमें आगे आगे बढ़ो, आगे एक्सक्रीटरी सिस्टम एब्सेंट था इकाइनोडर्मेटा, आगे बढ़ो, प्रोबोसिस ग्लैंड। तो ऐसे एक ही फीचर को उठा लो, कंपाइल कर दो सबसे, ये हैबिट डाल दोगे ना पूरी, मतलब बायो क्या आप किसी भी चीज को घुमा सकते हो उंगलियों के ऊपर। मैं आपको बस ट्रिक सिखाना चाहता हूँ, ठीक है, मतलब अब एक ही चीज को मैं बार बार पढ़ाता रहूं, बार बार पढ़ाता रहूं, ठीक है, हर बार कुछ चीज सीखनी है आपको यार। इसको पढ़ने का तरीका ये है, आप समझ रहे हो, सोचने का तरीका ये है, आप समझना होगा आपको चीजें, क्योंकि उंगली पकड़ के नहीं चलाना चाहता, मैं चाहता हूँ समझो चीजों को यार, एक्चुअल में क्या है, ठीक है। थोड़ा जब आप समझना चालू कर दोगे ना तो चीजें आप एक नहीं आप पचास चीजें कर पाओगे। अगर वही वाली चीज बनी रही तो आप फिर उसकी लकीर के फकीर हो जाओगे और उतना ही कर पाओगे जितना लोग कराते हैं, ऐसे कराते हैं, ठीक है, वो नहीं, ठीक है। आपको चीज समझनी भी है, आप समझ रहे हो, क्योंकि आगे जाकर के चीजें बहुत करनी है आपको, बहुत चीजें। चलो खैर, ठीक है। प्रोबोसिस टंग लाइक स्ट्रक्चर होता है, इसलिए इसको टंग वॉर्म बोलते हैं। बीच में कॉलर होता है, नीचे ट्रंक बना हुआ होता है, इसका पूरा तीन पार्ट में डिवाइड किया है। प्रोबोसिस वाले पार्ट में प्रोबोसिस ग्लैंड होते हैं, एक्सक्रीशन में पार्टिसिपेट करते हैं। जहां कॉलर वाला पार्ट होता है उसमें एक छोटी सी कॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर होता है, इसको स्टोमोकॉर्ड बोलते हैं, क्योंकि स्टोमा के पास होता है, माउथ के पास। माउथ मतलब stoma, stomochord present near mouth. मैंने हर चीज को तोड़ तोड़ के समझाया है, एक एक टर्मिनोलॉजी क्लियर करके समझाया है, ठीक है, आप समझने की कोशिश करना, ठीक है, क्योंकि बचपन से मेरी आदत थी ये वाली, ठीक है, तो वही मैं यूज करता हूं जिससे कि आपको मेमोराइज हो जाए चीजें, ठीक है, टिप्स पर हो जाए ये चीज पूरी की पूरी। स्टोमा मतलब माउथ, कॉर्ड मतलब स्टोमोकॉर्ड। हमें लग रही थी नोटोकॉर्ड, पर नोटोकॉर्ड का सही मायने में जो ओरिजिन होता है वो मीजोडर्मल है, बट स्टोमोकॉर्ड का ओरिजिन एक्टोडर्मल लिख दिया है मैंने, इसका ओरिजिन एक्टोडर्मल है, so it is not a true notochord, इसलिए इसको उठा के हमने कॉर्डेटा से नॉन कॉर्डेटा में रख दिया और नाम रख दिया हेमी कॉर्डेटा, ठीक है। माउथ के पास होती है तो नाम रख दिया स्टोमोकॉर्ड। नीचे वाला पार्ट ट्रंक है पूरा, यहाँ माउथ भी है और एनस भी है, तो कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम है।
ठीक है, यहाँ पर फेदर जो थोड़ा गिल्स दिख रहे हैं आपको, रेस्पिरेशन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। जेनिटल विंग्स दिख रहे हैं आपको, यहाँ पर डीयू, अब डीयू सभी में है तो यहाँ पर भी डीयू है। फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नली होगा वाटर के अंदर, लार्वा है तो इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, लगभग सेम ही चीज मिल रही है, अभी तक बहुत ज्यादा चेंजेस नहीं आए। जहाँ चेंजेस आएँगे वो आप नोट कर लोगे नोटबुक पर, ठीक है, क्लियर है बिल्कुल। यहाँ पर हेपेटिक सिक्के देखने को मिल रहे हैं, हेपेटिक सिक्के लिवर लाइक डाइजेशन में हेल्प करते हैं, कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम भी है इसके पास, एनएस भी बना हुआ है, ठीक है। सर्कुलेटरी सिस्टम मैंने बताया था ओपन टाइप का होगा, हाँ, ओपन टाइप का होगा, रेस्पिरेटरी पिगमेंट इसके अंदर होते हैं। ओपन का मतलब इसमें साइनस होगा, कैविटी होगी, और रेस्पिरेटरी पिगमेंट होते हैं, लेकिन यहाँ पर कंप्लीट होगा, डाइजेशन हो गया इसका, रिप्रोडक्शन हो गया, रेस्पिरेशन हो गया, ठीक है, स्टोमोकॉर्ड बताई दी मैंने, एक्सक्रीशन हो गया, प्रोबोसिस ग्लैंड, सब कुछ तो इसके अंदर हो गया। इस डायग्राम में ही सब कुछ छुपा हुआ है पूरा का पूरा। इसी में प्रोबोसिस ग्लैंड को टंग वॉर्म बोलते हैं क्योंकि टंग लाइक प्रोबोसिस होता है इसके पास, टंग लाइक प्रोबोसिस, जिसमें प्रोबोसिस ग्लैंड होते हैं, ठीक है। थ्री पार्ट में डिवाइड किया है, प्रोबोसिस, कॉलर और ट्रंक। यहाँ तक कोई डाउट नहीं होगा। दो ही एग्जाम्पल सिलेबस में, बैलेनोग्लोसस और सेकोग्लोसस। एनसीईआरटी ने जो एग्जाम्पल डायग्राम दे रखा है ना, ये बैलेनोग्लोसस का है, पर एक एग्जाम्पल और ध्यान रख लेना, सेकोग्लोसस, सेकोग्लोसस और बैलेनोग्लोसस, दो ही एग्जाम्पल हैं, पर बच्चा नहीं समझ पाता, जो डायग्राम दे रखा है वो बैलेनोग्लोसस का है, सेकोग्लोसस का डायग्राम नहीं है। अब बताओ क्या चीज बची आपकी, पूरा मैंने कंसेप्चुअल करा दिया नॉन कॉर्डेटा। अब नॉन कॉर्डेटा को आपको कंपाइल करना है तो आप क्या करोगे, एनिलिडा कहाँ मिलते हैं, एनिलिड्स कहाँ मिलते हैं, फ्रेश वाटर में मिलते हैं, मरीन वाटर में मिलते हैं और टेरेस्ट्रियल भी होते हैं, तीन एग्जाम्पल कराए थे। ऑर्थोपोडा दुनिया में सब जगह मिलते हैं, हर जगह, हर जगह ऑर्थोपोडा प्रेजेंट है। मोलस्का ये भी सेमी टेरेस्ट्रियल भी होते हैं, फ्रेश वाटर और मरीन वाटर में मिलते हैं। इकाइनोडर्मेटा एक्सक्लूसिवली मरीन होते हैं, हेमिकॉर्डेटा एक्सक्लूसिवली मरीन होते हैं, ओनली समुद्री जल में मिलते हैं दोनों के दोनों, ठीक है। सिमेट्री भाई बायलेटरल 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 बायलेटरल, इसमें रेडियल और बायलेटरल दोनों हैं। जर्म लेयर सभी ट्रिप्लोब्लास्टिक हैं। बॉडी कैविटी क्योंकि सबके पास सीलोम आ चुकी है, सभी you coelomate हैं, बस ध्यान रखना यहाँ साइजो साइजो साइजो, इसके बाद टोटल एंटेरोसीलोम। डाइजेशन सभी के पास कंप्लीट है, माउथ और एनस प्रेजेंट है। एक्सक्रीशन बता दिया मैंने, यहाँ पर अभी जस्ट कंपाइल किया था मैंने, नेफ्रीडिया, ठीक है, यहाँ डिफरेंट चीजें थी, मालपिकिन ट्यूब्यूल्स और एंटेनरी ग्लैंड, गिल्स एब्सेंट और प्रोबोसिस ग्लैंड। रेस्पिरेशन, ठीक है, मोस्टली सबके पास अलग अलग चीजें हैं। ऑर्थोपोडा में बात करते हैं, यहाँ तो गिल्स भी होते हैं इनके पास, ठीक है, यहाँ गिल्स भी होते हैं, बुगिल्स भी होते हैं, ट्रैकियल सिस्टम भी है एटसेट्रा, ठीक है। सर्कुलेशन बता दिया मैंने, यहाँ पर आपका एनिडा के अंदर बात करेंगे क्लोज होगा except leech, Arthropoda open, Mollusca open, Echinodermata absent है एक तरीके से, हेमिकॉर्डेटा ओपन। सेगमेंटेशन सिर्फ तीन जगह मिलता है, एनिडा, ऑर्थोपोडा, कॉर्डेटा।
नर्वस सिस्टम सबके इन्वर्टिवेट है, सबके अंदर ब्रेन और नर्व कॉर्ड होगी, स्पाइनल कॉर्ड नहीं होगी, कॉर्डेटा में होती है। जो वेंट्रल होती है, सॉलिड होती है, डबल होती है। रिप्रोडक्शन कंपाइल कर ही दिया मैंने, डेवलपमेंट मोस्टली इनडायरेक्ट है, सेगमेंटेशन सॉरी रीजनरेशन, रीजनरेशन यहाँ पर नहीं होता कहीं पर भी, ठीक है। अब बताओ यहाँ तक कोई डाउट? एग्जाम्पल सारे कंपाइल कर लेते हैं। जैसे अभी मैंने बात की ऑर्थोपोडा के एग्जाम्पल बचे थे, ऑर्थोपोडा, अच्छा, और ये है एनिलिडा, ऑर्थोपोडा एनिलिडा, ठीक है। तो ये नारिस हो गया, पेरिटोमा फोस्तुमा हो गया, हिरुडिनेरिया हो गया। यहाँ पर ये इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट हो गए, ये वेक्टर हो गए, ग्रेगेरियस पेस्ट हो गए, कुछ है तो है ही नहीं यार, कुछ भी नहीं है। अब ये दो क्रिटिकल हैं जिसमें मैंने बता दिया, आप भूलोगे क्या, ठीक है। पाइला नहीं भूलोगे, पिंक टटा पलूस्टर नहीं भूलोगे, सीपिया कटलफिश नहीं भूलोगे, भूलोगे क्या, लोलिगो भूलोगे, ये भूलोगे, स्क्विड, ऑक्टोपस नहीं भूलोगे, एप्लेसिया भूलोगे, सी here, Dentalium नहीं भूलोगे, हाँ कीटोप्लूरा भूलोगे, ये तीन यहां भूलोगे, ये ध्यान रखने लिख करके, ठीक है। एस्टेरियाज नहीं भूलोगे, एकाइनस नहीं भूलोगे, सी अर्चिन, एंटीडोन भूलोगे, सी लिली, कुकुमेरिया नहीं भूलोगे, ऑफ्यूरा एनसीईआरटी में दे रखा है पर फिर भी बच्चा भूल जाता है, ब्रिटल स्टार ऑफ्यूरा। तो एक दो तीन चार पांच, अब बताओ याद हुआ या नहीं हुआ? कैसे नहीं याद होगा, मैं मतलब ये जानना चाहता हूँ याद होगा कैसे नहीं, ठीक है। क्योंकि कल भी मैं जनकपुरी सेंटर पे गया, बच्चों ने बताया कि सर एग्जाम्पल नहीं याद हो रहे, तो कैसे नहीं, अब तुम चाहो और ना हो ऐसा पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है, पॉसिबल ही नहीं है। चलो अब बात करते हैं कॉर्डेटा। कॉर्डेटा बहुत सिंपल है। कॉर्डेटा में स्टार्टिंग का पार्ट समझने वाला है जिसमें क्लासिफिकेशन ऑफ कॉर्डेट्स की बात करते हैं। बात बाकी कॉर्डेट्स में तो बेसिक फीचर है थोड़े से और मेन एग्जाम्पल है, और एग्जाम्पल भी ऐसे हैं जो मेमोरेबल है, ठीक है। तो कॉर्डेट में ज्यादा टिपिकल क्वेश्चन बनता भी नहीं है, जो भी टिपिकल क्वेश्चन बनते हैं नॉन कॉर्डेट से बनते हैं, ठीक है। यहाँ सिंपल है, एक क्वेश्चन तो आउट ही है, लैम्प्रे और हैगफिश से हर साल आ रहा है, साइक्लोस्टोमेटा से, ठीक है। बात बाकी सिंपल एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल ही बहुत टिपिकल है नहीं यहाँ पर, सिंपल एग्जाम्पल है जो आपके रूटीन लाइफ में आसपास देखते हैं, सभी कॉर्डेट्स हैं, ठीक है। तो कॉर्डेट्स के स्पेसिफिक फीचर अगर मैं बात करूं तो ये चार स्पेसिफिक फीचर हैं, notochord, nerve cord, pair, pharyngeal gill slits और पोस्ट एनल टेल, जो सारे कॉर्डेट्स में देखने को मिलते हैं, सारे कॉर्डेट्स में विदाउट एनी एक्सेप्शन।
विदाउट एनी एक्सेप्शन ये चार फीचर फिर से बोल रहा हूं, नर्व कॉर्ड नोटोकॉर्ड, जिसमें नर्व कॉर्ड नॉन कॉर्डेट्स में भी होती है, कॉर्डेट्स में भी होती है, पर नर्व कॉर्ड ओनली कॉर्डेट्स में होती है, notochord sorry notochord only chordates में होती है। हाँ, पेयर्ड फेरेंजियल गिल स्लिट सारे कॉर्डेट्स में होती है, बस अंतर इतना है जैसे हमारे अंदर नहीं दिख रही, ठीक है, पर एम्ब्रियोनिक स्टेज में होती है, ठीक है। पोस्ट एनल टेल हमारे अंदर नहीं है, पर समझ रहे हो, पर वो उस बोन्स हैं सारी की सारी जो बताती हैं कि कभी ना कभी ये पोस्ट एनल टेल हमारी हुआ करती थी, मतलब एम्ब्रियोनिक स्टेज में तो मिलेंगी, बैलेंसिंग में हेल्प करती है, ठीक है, ये एम्ब्रियोनिक स्टेज में होती है, हमारे अंदर है ही है, ठीक है, आप समझ रहे हो, और ये भी हमारे अंदर है नोटोकॉर्ड। ये चार मेन फीचर हैं, नर्व कॉर्ड एक्टोडर्मल, ये मेसोडर्मल होगी, नॉन कॉर्डेट में वेंट्रल सॉलिड डबल, यहाँ डोर्सल हॉलो सिंगल, ये मैं कई बार करा चुका हूँ आपको, ठीक है। सॉलिड होती है, इलास्टिक होती है, रॉड लाइक होती है, नर्व कॉर्ड के नीचे, नर्व कॉर्ड के नीचे होती है नोटोकॉर्ड, बिल्कुल। Vertebrate, in vertebrate notochord replace by vertebral column, तभी तो उनको हमने आगे जाके कॉर्डेट, हमने उनको वर्टिब्रेटा बोला, क्योंकि जहां पर ये नोटोकॉर्ड धीरे धीरे छोटे छोटे कॉलम में कन्वर्ट हो गई वर्टिब्रल कॉलम में, तो हमने उनको वर्टिब्रेटा बोल दिया। जहां नहीं थी वो सारे के सारे कॉर्डेटा थे, मतलब समझ रहे हो ना। चलो, ये एनसीईआरटी ने कंपाइल कर दिया है उन्हीं फीचर्स को, जैसे कॉर्डेट्स में नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होती है, वहां नहीं होती, central nerve system is dorsal hollow single और वेंट्रल डबल सॉलिड। यहाँ पर पेयर फेरेंजियल गिल स्लिट्स होते हैं, वहां नहीं होते, ओनली गिल्स होते हैं। हार्ट वेंट्रल होता है, वहां डोर्सल होता है कॉकरोच में। पोस्टनल टेल यहाँ प्रेजेंट होती है, यहाँ प्रेजेंट नहीं होती, सिंपल। अब ये है मेन समझने का, यहां से क्वेश्चन आता है तो आपको दिमाग में सेट कर लो ऐसे। अगर मैं फाइलम कॉर्डेटा की बात करता हूं, फाइलम कॉर्डेटा, इसको दो पार्ट में डिवाइड किया है हमने, एक तो प्रोटोकॉर्डेटा और एक you true Chordata. किसके बेस पर डिवाइड किया है आप बोलोगे? आप बोलोगे on the basis of brain box cranium के बेस पर। जिनके पास ब्रेन बॉक्स क्रेनियम था वो प्रोटोकॉर्डेटा थे, जिनके पास ब्रेन बॉक्स क्रेनियम था वो प्रोटोकॉर्डेटा थे, और जिनके पास क्रे समझना सॉरी जिनके पास ब्रेन बॉक्स क्रेनियम नहीं था वो प्रोटो पुराने टाइप के, समझ रहे हो। हाँ, जिनके पास ब्रेन बॉक्स क्रेनियम था उनको क्रेनिएटा या you Chordata बोलते हैं। ए मतलब एब्सेंट, ए क्रेनिएटा और क्रेनिएटा, समझ रहे हो। ए क्रेनिएटा जिनके पास क्रेनियम नहीं है, क्रेनिएटा जिनके पास क्रेनियम है। समझ पा रहे हो नहीं समझ पा रहे हो? ठीक है, ए क्रेनिएटा और क्रेनिएटा, प्रोटोकॉर्डेटा और you Chordata, ऐसे याद रख लो।
तो प्रोटोकॉर्डेटा क्रेनिएटा, सब फाइलम यूरोकॉर्डेटा और सिफेलोकॉर्डेटा में डिवाइड कर दिया। तो फाइलम कॉर्डेटा को पहले हमने डिवाइड किया है क्रेनियम के बेस पर, ब्रेन बॉक्स के बेस पर, जिनमें नहीं है प्रोटोटाइप के हैं, जिनमें है वो यू टाइप के हैं। अब प्रोटो को उठा लो। अब प्रोटो प्रोटो जो डिवीजन था कॉर्डेटा का, डिवीजन था फाइलम कॉर्डेटा का, उसको अब सब डिवीजन सब फाइलम में डिवाइड किया है पहली बार। सब फाइलम यूरोकॉर्डेटा और सिफेलो, यूरो का मतलब है टेल, सिफेलो का मतलब है हेड। जहां पर नोटोकॉर्ड सिर्फ लार्वा की टेल में देखने को मिलती है वो यूरोकॉर्डेटा है, जहां नोटोकॉर्ड हेड से टेल तक मिलती है, एडल्ट में भी होती है, वो सिफेलोकॉर्डेटा है। Notochord present only in tail of larva, Urochordata. Notochord extend head to tail, also present in adult, वो सिफेलोकॉर्डेटा है। ये दोनों सब फाइलम है, ये ध्यान रखना है, both are sub phylum. Phylum क्या होगा? कॉर्डेटा। सब फाइलम क्या है? यूरो और सिफेलो। तो प्रोटो क्या है? ये डिवीजन है सिंपल, ठीक है। किसके बेस पर आपने डिवाइड किया है? क्रेनियम के बेस पर। एक पार्ट समझ में आ गया। Notochord present in larval tail only, adult में एब्सेंट होती है। इसके एग्जांपल ध्यान रखना, एसिडिया, सल्पा, डोलियोलम, जिसमें एनसीईआरटी ने एक डायग्राम दे रखा है एसिडिया का, एक डायग्राम दे रखा है एसिडिया का, ठीक है, इस पर क्वेश्चन आता है। इसको ट्यूनिकेटा भी बोलते हैं क्योंकि ट्यूनिसिन नाम की एक लेदरी कवरिंग होती है इनके चारों तरफ। जबकि सिफेलोकॉर्डेटा, सिफेलो मतलब हेड, यानी notochord present head to tail और एडल्ट में भी होगी। बैलेनो ब्रैंकियोस्टोमा, जिसको लेंसलेट भी बोलते हैं या एम्फीऑक्सिस भी बोलते हैं, एक एक ही बात है, लेंसलेट, एम्फीऑक्सिस या ब्रैंकियोस्टोमा, कुछ भी बोलो, समझ रहे हो। सब फाइलम एक कवर हुआ हमारा, एक पार्ट का कवर हुआ प्रोटोकॉर्डेटा। फिर से बोल रहा हूं, फाइलम कॉर्डेटा को हमने दो डिवीजन में डिवाइड किया on the base of cranium, Acraniata, Craniata, Protochordata, समझना मेरी बात, और यूकॉर्डेटा। क्लियर है बिल्कुल। प्रोटो को हमने सब फाइलम में डिवाइड किया, यूरो और सेफेलो, एक बात कंप्लीट हो गया। अब बात करते हैं यूकॉर्डेटा, <clears throat> जो आगे जाकर के वर्टिब्रेटा सब फाइलम में कन्वर्ट हुए, वर्टिब्रेटा सब फाइलम में कन्वर्ट हुए, जहां पर notochord replace by vertebral column, जिसमें नोटोकॉर्ड धीरे धीरे वर्टिब्रल कॉलम में कन्वर्ट हो गई या वर्टिब्रल कॉलम बन गए नोटोकॉर्ड से, समझ रहे हो, वो वर्टिब्रेटा थे। <clears throat> तो ये आपको ध्यान रखना है थोड़ा सा, कहां रख दिया मैंने, ठीक है। तो वर्टिब्रेटा ये क्या है? सब फाइलम है, वर्टिब्रेटा सब फाइलम है, वर्टिब्रेटा सब फाइलम है। अब इस सब फाइलम को फिर से हमने डिवाइड किया, डिवीजन किया on the basis of jaw. अगर माउथ में जॉ है या माउथ में जॉ नहीं है, माउथ में अगर जॉ नहीं है तो ए मतलब एब्सेंट, नेथा मतलब जॉ, तो एगनेथा डिवीजन किया है किसके बेस पर? जॉ के बेस पर।
जॉ। तो पहला हम बोलेंगे एग्नेथा, जिसमें जॉ नहीं है माउथ में। नेथोस्टोमेटा, नेथा मतलब जॉ, स्टोमा मतलब माउथ, नेथा मतलब जॉ और स्टोमा मतलब माउथ, ठीक है। माउथ में जॉ नहीं है एग्नेथा, माउथ में जॉ है नेथोस्टोमेटा, ठीक है। Agnatha lack jaw, class Cyclostomata, जिसमें लैम्प्रे और हैगफिश आएंगे, ठीक है। साइक्लो मतलब सर्कुलर, स्टोमा मतलब माउथ, सर्कुलर सकिंग माउथ जहां होता है वो इसी में आते हैं, लैम्प्रे हैगफिश, ये पढ़ाने वाला हूं। फिर नैथोस्टोमेटा को super class, super class, direct class में हमने बात नहीं की, यहां क्लास बनाई है हमने, ये क्लास है भाई, यही भूलोगे इसी पे क्वेश्चन आएगा। ये डिवीजन है, ये क्लास है, एग्नेथा डिवीजन है और साइक्लोस्टोमेटा क्लास है। यहां डायरेक्ट क्लास में नहीं है, सुपर क्लास में आए हैं, ठीक है। लोकोमोटरी ऑर्गन के बेस पर हमने यहां पर सुपर क्लास बनाई, लोकोमोटरी ऑर्गन। जैसे जिनके पास लोकोमोटरी ऑर्गन फिन्स थे, फिन्स, उनको नाम दिया पाइसिस। जिनके पास लोकोमोटरी ऑर्गन लिम्स थे, लिम्ब, हाथ पैर, उनको नाम दिया टेट्रापोडा, चार लिम्स होते हैं। तो सुपर क्लास लोकोमोटरी ऑर्गन के बेस पे हमने बनाई है पाइसिस और टेट्रापोडा। पाइसिस फिश को बोलते हैं क्योंकि फिन्स होते हैं, टेट्रापोडा, ठीक है, टेट्रापोडा जिनके पास लिम्स होते हैं। एम्फीबिया, रेप्टिलिया, एप्स, मैमेलिया, इनके सबके पास लिम्स होते हैं तो टेट्रापोडा में रख दिया। कॉन्ड्रिक्थिस, ऑस्ट्रिक्थिस, कार्टिलेजिनस और बोनी फिश, इनके पास फिन्स होते हैं तो उनको पाइसिस में रख दिया, सिंपल। तो आपको क्लासेस पढ़ने हैं यहाँ पर, मैं आपको साइक्लोस्टोमेटा क्लास पढ़ाऊंगा, मैं आपको कॉन्ड्रिक्थिस क्लास पढ़ाऊंगा, मैं आपको ऑस्ट्रिक्थिस क्लास पढ़ाऊंगा, मैं आपको एम्फीबिया, रेप्टिलिया, एप्स और मैमेलिया क्लासेस पढ़ाऊंगा। क्लासेस सेवन क्लासेस हैं, छोटी छोटी क्लासेस हैं, मेन मेन फीचर आपको ध्यान रखने हैं। एग्जाम्पल बहुत सिंपल है, मेमोरेबल है, समझ गए ना। जैसे जैसे अगर मैं साइक्लोस्टोमेटा की बात करता हूं, cyclo circular, stoma mouth, circular sucking mouth जहां था वो साइक्लोस्टोमेटा है, सर्कुलर सकिंग माउथ जहां पर है वो साइक्लोस्टोमेटा है, ठीक है, ठीक है। Marine only, only marine water में मिलते हैं, ठीक है। एक्टोपैरासाइट ऑन सम फिशेस, साइक्लोस्टोमेटा, साइक्लो मतलब सर्कुलर, स्टोमा मतलब mouth. They are elongated body bear, ये क्वेश्चन आएगा। Six to fifteen pair gill slits होते हैं रेस्पिरेशन के लिए, ऐसे साइड में लगे होते हैं, छह भी होते हैं और सिक्स और फिफ्टीन तक हो सकते हैं। साइक्लोस्टोमेटा का जो माउथ होता है सकिंग टाइप का होता है, सकिंग सर्कुलर माउथ होता है, जो विदाउट जॉ, क्योंकि एगनेथा में रखा है ना इसको, जॉ नहीं होगा। Their body is divided in devoid of scales, यहां पर स्केल्स जैसे फिश की सरफेस पर स्केल्स और फिन्स होते हैं, पेयर्ड फिन्स। अगर फिश की सरफेस देखो स्केल्स होते हैं ऐसे कांटे निकले हुए, साइक्लॉइड, टेनॉइड या प्लैकॉइड, यहाँ नहीं होते, चिकनी एकदम स्मूथ स्किन होती है इनकी। और पेयर्ड फिन्स नहीं होते। अब पेयर्ड अनपेयर्ड क्या होते हैं, देखो शायद मैंने लिख तो दिया है इनको, पेयर्ड अनपेयर्ड, पेयर्ड फिन्स कहीं लिखे, हाँ ये आ गया। जैसे टाइप्स ऑफ फिन्स की बात करूं, पेयर्ड और अनपेयर्ड, पेयर्ड पेक्टोरल और पेल्विक पेयर्ड होते हैं, डोर्सल वेंट्रल कॉइडल अनपेयर्ड होते हैं। जैसे पेक्टोरल आगे वाले पेयर में होते हैं, पेल्विक पेयर्ड में होते हैं, जबकि डोर्सल वेंट्रल और कॉइडल, कॉइडल मतलब टेल, ये अनपेयर्ड एक एक होते हैं, ये जोड़ियों में होते हैं। तो यहां पर पेयर्ड फिन्स नहीं होते पर अनपेयर्ड फिन होते हैं, अनपेयर्ड फिन यहां देखने को मिलते हैं। जैसे ये डोर्सल फिन दिख रहा है, कॉडल फिन दिख रहा है, पर पेक्टोरल पेल्विक फिन नहीं होते, इसलिए पेयर्ड फिन नहीं होते, स्केल्स नहीं होते, चिकनी एकदम स्किन होती है, ठीक है। Cranium and vertebral column are cartilaginous, और धीरे धीरे वो अभी पहले कार्टिलेजिनस बन रहे हैं, आगे बोन में कन्वर्ट हो जाएंगे, पर कॉलम बनने चालू हो चुके हैं, ठीक है, कॉलम बनने चालू हो चुके हैं, वर्टिब्रल कॉलम, ठीक है। Circular, circulation is of close, अब क्लोज, अभी यहाँ क्लोज टाइम का ही चलेगा सबके अंदर। अब क्लोज डोमिनेंट है, सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म डोमिनेंट है। लार्वा सिर्फ यहाँ देखने को मिलेगा और एक एम्फीबिया में देखने को मिलेगा, फिर उसका लार्वा कहीं है नहीं, ठीक है। अब यहां से जो हर साल क्वेश्चन आ रहा है वो एक खास प्रकार का माइग्रेशन है, भ्रमण, जो सिर्फ और सिर्फ लैम्प्रे और पेट्रोमाइजोन में देखने को मिलता है। इसको एनाड्रोमस टाइप्स ऑफ माइग्रेशन बोलते हैं, एनाड्रोमस टाइप्स ऑफ माइग्रेशन। जो पेट्रोमाइजोन होती है इसको लैम्प्रे भी बोलते हैं, ये मरीन वाटर में रहती है, जब ब्रीडिंग का टाइम आता है तो फ्रेश वाटर में आती है, यहाँ अंडे देती है, स्पॉनिंग, स्पॉनिंग के बाद इसकी डेथ हो जाती है, फिर हैचिंग होती है, अंडे फूटते हैं, उनसे लार्वा निकलता है, एमोसिट लार्वा। इसमें मेटामॉर्फोसिस होती है, मेटामॉर्फोसिस कायांतरण को बोलते हैं, मेटामॉर्फोसिस।
मेटामॉर्फोसिस होगी, एडल्ट में कन्वर्ट होगा, और एडल्ट वापस कहाँ चले जाएँगे, मरीन वाटर में, ठीक है, अपने जीवन यापन के लिए। फिर से वो एडल्ट, एक समय आएगा ब्रीडिंग का टाइम, ब्रीडिंग के टाइम के लिए फिर वो वापस फ्रेश वाटर में आएँगे, एग की स्पॉनिंग करेंगे और उनकी डेथ हो जाएगी अंडे देने के बाद, ठीक है। फिर हैचिंग होगी, अंडे फूटेंगे, अंदर से लार्वा निकलेगा, एमोसिड लार्वा, वो मेटामॉर्फोसिस करेगा और एडल्ट जैसा बनते ही वो फिर निकल जाएगा वापस समुद्री जल के अंदर। तो कहानी चालू कहाँ से हुई? कहानी यहाँ से चालू हुई, फ्रेश वाटर। तो ध्यान रखना है, पहले फ्रेश वाटर, फिर मरीन वाटर, और अंत कहाँ होगा, जहाँ से स्टार्टिंग हुई थी, फ्रेश वाटर। एफ एम एफ, ये ध्यान रखना है, एफ एम एफ, समझे? तो ये माइग्रेशन सबके अंदर देखने को नहीं मिलता, सिर्फ पेट्रोमाइजोन और लैम्प्रे में, इसको लैम्प्रे भी बोलते हैं, यहीं देखने को मिलता है। यहाँ क्वेश्चन आता है, ये आपको ध्यान रखना है। कोई doubt? Anadromous types of migration, इसी पे क्वेश्चन बनता है, जो बन रहा है लगभग अक्सर कर, ठीक है। तो आफ्टर मेटामॉर्फोसिस जो लार्वा होता है, their larva after metamorphosis return to ocean water, वही ये क्वेश्चन ध्यान रखना है आपको, ठीक है। Due to absence of air bladder they have swim. अच्छा ये कहाँ से आ गया यहाँ पर, एक मिनट रुकना। अच्छा कॉन्टेक्स्ट इसका, ओके एक स्लाइड गायब है, कहाँ गई भाई, कोई नहीं, चलो एक स्लाइड थोड़ी आगे पीछे कहीं हो गई है। एम्फीबिया, रेप्टिलिया, एप्स, मैमेलिया, चलो कोई नहीं, ऐसे ही बता देता हूँ मैं सारा का सारा। बोनी फिश, कुछ पॉइंट्स एनसीईआरटी वाली तो रह गए, बोनी फिश, ठीक है। पहला बोनी, अच्छा सॉरी, पहले कार्टिलेजिनस है ना, कॉन्ट्रिक्थिस, कार्टिलेजिनस फिश दे रखे हैं क्या, ऑस्ट्रिक दे रखे हैं, कार्टिलेजिनस नहीं है, चलो कोई नहीं, थोड़ा कार्टिलेजिनस फिश लिख देता हूँ मैं।
इसकी एक स्लाइड थोड़ी मिस हो गई इधर उधर, ठीक है। कार्टिलेजिनस फिश, मैं पूरी स्लाइड ही बता देता हूँ क्या मिस हुई है। अगर मैं देखो, अब हम बात करते हैं साइक्लोस्टोमेटा के बाद हम आगे पाइसिस के अंदर, जिसमें कार्टिलेजिनस फिश और बोनी फिश। कार्टिलेजिनस फिश की बात करते हैं, ठीक है, तो कार्टिलेजिनस फिश मरीन वाटर में रहते हैं, इनका हैबिटेट समझ में आ गया, प्रेजेंट इन मरीन वाटर, पहली बात। बोनी फिश मरीन और फ्रेश वाटर दोनों में मिलते हैं। कार्टिलेजिनस फिश के अंदर मोस्टली एंडोस्केलेटन कार्टिलेज के मिलने से बनता है, बोनी फिश में बोन के मिलने से बनता है। कार्टिलेजिनस फिश लाइक शार्क देखी होगी, इनके माउथ नीचे की साइड में होते हैं वेंट्रल, बोनी फिश के माउथ आगे होते हैं टर्मिनल। कार्टिलेजिनस फिश की अगर बात की जाए तो इनकी पूरी बॉडी के ऊपर छोटे छोटे स्केल्स होते हैं, इनको इनको स्पेशली प्लेकॉइड स्केल्स बोलते हैं। जबकि बोनी फिश की बात की जाए तो उनमें साइक्लॉइड और टिनॉइड स्केल्स देखने को मिलते हैं। समझना, मैं डिफरेंस कर दे रहा हूं। कार्टिलेजिनस फिश की बात की जाए तो उनके बॉडी के अंदर एयर ब्लैडर नहीं होते, तो पानी में सिंक कर जाते हैं और स्टेबल हो जाए, एक्टिव रहना पड़ेगा उनको। जबकि बोनी फिश की बात की जाए उनकी बॉडी में एयर ब्लैडर्स होते हैं, तो आसानी से तैर सकते हैं पानी पर बिना मूवमेंट किए हुए। कार्टिलेजिनस फिश की बात की जाए तो माउथ के अंदर टीथ नहीं होते, यही प्लेकॉइड स्केल्स माउथ में ऐसे प्रोजेक्ट कर जाते हैं, इसलिए बहुत खतरनाक होते हैं शार्क के टीथ। वो टीथ ना होकर के प्लेकॉइड स्केल का मॉडिफिकेशन है, रूपांतरण, समझ रहे हो? हाँ, बोनी फिश की, उसकी कार्टिलेजिनस फिश की बात करूँ, शार्क की बात कर रहा हूँ, ठीक है। अगर मैं कार्टिलेजिनस फिश की बात करूं तो उनमें गिल्स तो होते हैं पर वो किसी कवरिंग खुले होते हैं, ओपरकुलम में कवर्ड नहीं होते, जबकि बोनी फिश के अंदर गिल्स ओपरकुलम में कवर्ड होते हैं, समझना। हाँ, कार्टिलेजिनस फिश के अंदर एयर ब्लैडर, एयर ब्लैडर नहीं होता तो उनको एक्टिव रहना पड़ेगा always. Heart is two chambered, ये कार्टिलेजिनस हो या बोनी हो दोनों में हार्ट टू चैम्बर्ड होता है। हाँ, अब बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, कार्टिलेजिनस फिश में कुछ के पास इलेक्ट्रिक ऑर्गन होते हैं, इलेक्ट्रिक ऑर्गन होते हैं, ठीक है, जैसे टॉर्पीडो, टॉर्पीडो। कुछ के पास पॉइजन स्टिंग होते हैं जैसे ट्राइगॉन। ये क्वेश्चन थोड़ा आता है, ट्राइगॉन और टॉर्पीडो ये एग्जाम्पल है। एक के पास पॉइजन स्टिंग है तो एक के पास इलेक्ट्रिक ऑर्गन है, ठीक है। अब एनिमल को दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हो, ऐसे एनिमल जो अपने बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करना जानते हैं चाहे बाहर का एटमॉस्फेयर कैसा भी हो, ठीक है, उनको होम्योथर्मिक बोलते हैं। जो मेंटेन करना नहीं जानते उनको मूवमेंट करने पड़ते हैं, हाइबरनेशन, एस्टिवेशन, तो पोइकिलियोथर्मिक होते हैं। तो स्टार्टिंग में जो एनिमल होते हैं साइक्लोस्टोमेटा, फिश, एम्फीबिया, ठीक है, रेप्टिलिया, ये सारे के सारे होम पोइकिलियोथर्मिक हैं, ये अपने बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करना नहीं जानते, समझ रहे हो। लास्ट में आप पढ़ोगे बर्ड्स और मैमल्स, ये दोनों के दोनों होम्योथर्मिक हैं, ये अपने बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करना जानते हैं चाहे बाहर की परिस्थिति कैसे भी हो। तो ये हाइबरनेशन, एस्टिवेशन निष्क्रिय अवस्था को बोलते हैं, वो सो नहीं करते, ठीक है। तो they are cold blooded, cold blooded है, पोइकिलियोथर्मिक है, रेप्टाइल तक पढ़ाऊंगा सेम यही चीज, ठीक है, ठीक है। इनके पास अपने टेम्परेचर रेगुलेशन करने की कोई कैपेसिटी नहीं होती।
स्कल की बात की जाए, दो टाइप की स्कल होती है, monocondylic, dicondylic. Fish, reptiles, birds के अंदर मोनोकॉन्डाइलिक स्कल होती है, एक सिंगल कॉन्डाइल होगा। हमारे अंदर और एम्फीबिया के अंदर डाइकॉन्डाइलिक स्कल होती है, मैंने स्कल में भी पढ़ाया था, डाइकॉन्डाइलिक स्कल में दो कॉन्डाइल बने होते हैं। तो जब भी मैं एम्फीबिया और मैमेलिया की बात करूंगा तो डाइकॉन्डाइलिक स्कल की बात करूंगा, और जब भी मैं फिश, रेप्टाइल्स और बर्ड्स की बात करूंगा तो मोनोकॉन्डाइलिक स्कल की बात करूंगा। कंपाइल स्टडी सबसे इंपॉर्टेंट स्टडी होती है, ठीक है। एग्जाम्पल ध्यान ध्यान रखने हैं थोड़े से आपको। अच्छा, टाइप्स ऑफ एनिमल मैंने लिख दिया है, cold blooded, warm blooded, poikilothermic, homeothermic, fish, amphibia, reptiles, birds और मैमेलिया। टाइप्स ऑफ फिन्स मैंने बता दिया, paired, unpaired, paired, pectoral, pelvic, unpaired, ये आपके आई गए, यहाँ तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए। हाँ, सेक्स सेपरेट होते हैं। अब हाँ, कार्टिलेजिनस फिश की अगर बात की जाए तो यहाँ सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म तो बोनी और दोनों में होती है, पर यहाँ पर मेल के पास एक मेल कॉपुलेटरी ऑर्गन होता है। कार्टिलेजिनस फिश में पेल्विक फिन में, पेल्विक फिन पीछे होते हैं, पेल्विक फिन में पीछे की साइड जो होते हैं, यहाँ पर मेल कॉपुलेटरी ऑर्गन होता है इनके पास क्लास पर, ठीक है। ये क्वेश्चन ध्यान रखना, male pelvic fin bear clasper, is male copulatory organ, ये खास बात है। मेल कॉपुलेटरी ऑर्गन क्लास पर यहां प्रेजेंट है, समझ रहे हो। They have internal fertilization and many of them are viviparous. Internal fertilization करता है और कई इसमें बच्चे देते हैं, विविपेरस, कई क्या बच्चे देते ही हैं, ठीक है, क्योंकि इंटरनल फर्टिलाइजेशन होगा इसके अंदर, इंटरनल फर्टिलाइजेशन होगा, ठीक है, और क्योंकि क्लास पर मेल कॉपुलेटरी ऑर्गन है और बच्चे देंगे, जबकि बोनी फिश अंडे देते हैं, ओवीपेरस होते हैं, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होगा, ये ध्यान रखना, ये थोड़ा सा चेंज है बोनी फिश और कार्टिलेजिनस फिश में, ठीक है। एग्जाम्पल तो सिंपल है भाई, Scoliodon, dogfish, Pristis, sawfish, Carcharodon, great white shark और ट्राइगोन स्टिंगरे। एक टॉर्पीडो याद रख लेना, ठीक है, टॉर्पीडो याद रखना। क्लोएका मैंने लिख दिया, cloaca is common opening for excreta and genitalia, कहाँ कहाँ मिलती है? कार्टिलेजिनस फिश में क्लोएका होती है, बोनी फिश में क्लोएका नहीं होती। एम्फीबिया में क्लोएका होती है, बर्ड्स में क्लोएका होती है, मैमल्स में सिर्फ प्रोटोथीरिया में क्लोएका होती है। कार्टिलेजिनस फिश में ध्यान से देखोगे तो इनके लास्ट के कॉइडल फिन होते हैं ना, कॉइडल फिन, ये बराबर के नहीं होते। बोनी फिश के अंदर कॉडल फिन बराबर के होते हैं, इनको हेटेरो सर्कल बोलते हैं, उनको होमो सर्कल बोलते हैं। ये ये ट्रिक्स होती हैं, मतलब जो मैंने बनाई रखी है ऑलरेडी, ठीक है, ये बहुत क्लासिक ट्रिक्स हैं, ठीक है, एक जमाने में मैंने बनाई थी कुछ ऐसे बच्चों को पढ़ाने के लिए, समझ रहे हो, थोड़ा सा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी थे उनके लिए, ठीक है। तो हेटेरो सर्कल, हेटेरो का मतलब बराबर के नहीं है, बोनी फिश में होमो सर्कल बराबर के होते हैं, बराबर के, समझ रहे हो। हाँ, यहां तक समझ में आया नहीं आया?
एग्जाम्पल बस बोलोगे आप, फिर से बोल रहा हूँ, स्कॉलियोडोन कभी नहीं बोलोगे, डॉग फिश को बोलते हैं, प्रिस्टिस कभी नहीं बोलोगे, शॉ फिश को बोलते हैं, कार्केरोडोन मूवी में देखते हो ग्रेट व्हाइट शार्क, ठीक है, ट्राइगॉन टॉर्पीडो आजकल कार्टून में दिखाए जाते हैं, ठीक है, तो उसमें मतलब एग्जाम्पल भूलने वाले हैं ही नहीं। वहाँ लैम्प्रे हैगफिश दो बताए मैंने, बस अभी तो इतने एग्जाम्पल पढ़े हैं। अब बोनी फिश मैंने साथ में कंपाइल कराई दी है आपको। अब बोनी फिश की बात करते हैं तो फिर से कंपाइल करा देता हूँ बोनी फिश का, इसकी जरूरत ही नहीं है। इनका एंडोस्केलेटन बोन से मिलकर बना होगा जबकि उनका कार्टिलेज से। इनका माउथ टर्मिनल होता है जबकि उनका माउथ वेंट्रल होता है, समझना, समझते हैं ना। अगर मैं स्कल की बात करता हूं तो दोनों की स्कल मोनोकॉन्डाइलिक है, ठीक है, दोनों की स्कल मोनोकॉन्डाइलिक है। अगर मैं स्केल्स की बात करता हूं तो वहां पर प्लेकॉइड स्केल्स थे, यहां पर टिनॉइड और साइक्लॉइड स्केल्स होते हैं, ठीक है। हाँ, अगर एयर ब्लैडर की बात करता हूं वहां नहीं थे, यहाँ एयर ब्लैडर होते हैं, ठीक है। अगर गिल्स की बात करता हूं तो वहां पर गिल्स ढके हुए नहीं थे ओपरकुलम में, यहाँ गिल्स ओपरकुलम में बंद होते हैं। दोनों ही कोल्ड ब्लडेड हैं, यानी पोइकिलोथर्मिक हैं। वहां पर मेल कॉपुलेटरी ऑर्गन क्लास पर था, यहाँ मेल कॉपुलेटरी ऑर्गन क्लास पर नहीं होता, फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होता है। भाई मेल फीमेल अलग अलग होते हैं, पर एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन पानी में होता है, ठीक है, आप समझ रहे हो। हाँ, और ओवी पैरस होते हैं, अंडे देते हैं, जबकि वो विवी पैरस थे, सिंपल। तो mouth is mostly terminal, they have four pair of gills covered by operculum, ये ओपरकुलम में कवर्ड होते हैं गिल्स, कवर्ड बाय ओपरकुलम, बस ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। स्किन में साइक्लोइड और टिनोइड स्केल्स होते हैं वहां पर, ठीक है, प्लेकॉइड स्केल्स थे। एयर ब्लैडर प्रेजेंट होता है, वहां एयर ब्लैडर नहीं था, यहाँ पर एयर ब्लैडर प्रेजेंट है, वहां एयर ब्लैडर नहीं था। हार्ट सेम है, कोल्ड ब्लडेड सेम है, कोई अंतर ही नहीं है। एग्जाम्पल ध्यान रखने हैं इसके थोड़े से आपको। सेक्स आर सेपरेटेड वहां पर भी थे, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है, ये ध्यान रखना है, वहां इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है। विवी ओवी पेरस होते हैं, वो विवी पेरस थे। डेवलपमेंट डायरेक्ट होता है, डायरेक्ट का मतलब अब लार्वा देखने को नहीं मिलेगा, बस एम्फीबिया में लार्वा देखने को मिलेगा, नहीं तो लार्वा तो अब कहीं मिल ही नहीं रहा है, ठीक है। अभी साइक्लोस्टोमेटा में लार्वा था, ठीक है, एम्फीबिया में लार्वा मिलेगा और कहीं लार्वा नहीं है। बस ध्यान रखना, समुद्र में मिलने वाली दो ही मछलियां आपको याद रखनी है, एक फ्लाइंग फिश, ठीक है, ग्लाइडिंग फिश बोलते हैं एक्सोसीटस, और एक हिप्पोकैम्पस। हिप्पोकैम्पस का तो डायग्राम भी दे रखा है इन्होंने, ठीक है। फ्लाइंग फिश ये याद रखनी है आपको, इसको हम ग्लाइडिंग फिश बोलते हैं, एक्सोसीटस, एक्सोसीटस और हिप्पोकैम्पस। ये बोनी फिश है जो ओनली और ओनली मरीन वाटर में मिलती है, ठीक है। फ्रेश वाटर में नॉर्मल बच्चे नाम जानते हैं, लोग खाते भी हैं इनको, ठीक है, जैसे लेबियो है, रोहू, कैटला, ठीक है, क्लैरियस मागुर, क्लैरियस मागुर, तीन ही एग्जाम्पल हैं, लेबियो, कैटला और क्लैरियस। ये फ्रेश वाटर में नदियों में मिलने वाली मछलियां हैं। लोग एक्वेरियम में भी फिश को रखते हैं, तो एक्वेरियम में दो, मैया का ऐसा बेटा जो बहुत फाइट करता है, समझ रहे हो, फाइटिंग फिश, बेटा फाइटिंग फिश, और एक एंजल, एक ऐसी एंजल, ठीक है, पेट्रोफाइलम एंजल फिश। तो पेट्रोफाइलम एंजल फिश ध्यान रखनी है, बेटा फाइटिंग फिश ध्यान रखनी है। ये एक्वेरियम में मिलने वाली फिश है, एक्वेरियम में मिलने वाली है, फ्रेश वाटर में मिलने वाली है, ये मरीन वाटर में मिलने वाली है। तीन टाइप की फिश आपको दिखा दी है मैंने, ठीक है। एक्वेरियम की फिश जो होती है यहाँ पर फ्रेश वाटर वाली ही है, ठीक है। अब बताओ कोई डाउट, याद हो गया होगा, ठीक है। अच्छा ये इधर खिसक गया, ठीक है, डॉग फिश, अच्छा अच्छा सॉरी, ठीक है। अब यहाँ कंपाइल करा दे रहा हूँ मैं एग्जाम्पल का कंपाइल। अगर बोनी फिश की, कार्टिलेजिनस फिश की बात करते हैं तो Scoliodon, dog fish, Pristis, sawfish, Carcharodon, great white shark, Trygon. यहाँ पर मरीन वाटर में एक्सोसिटस और हिप्पोकैम्पस, ठीक है, लेबियो, कैटला, क्लैरियस, बेटा फाइटिंग फिश और पेट्रोफाइलम एंजल फिश, ये दोनों का कंपाइल हो गया, ठीक है। बोनी फिश, कार्टिलेजिनस फिश और बोनी फिश का साथ साथ पढ़ते हैं तो याद हो जाता है, बस इसलिए मैंने बता दिया आपको, ठीक है। आगे बढ़ रहे हैं। एम्फीबिया, एम्फी मतलब बोथ, जो टेरेस्ट्रियल और एक्वेटिक दोनों में रहने में कैपेबल होते हैं वो एम्फीबियंस हैं, तो एम्फीबियन दोनों जगह रह लेते हैं, ठीक है। फ्रॉग तो आपको समझ में आ ही गया होगा, ठीक है। Most of them have two pairs of limbs, Tetrapoda में रखा है इनको, टेट्रापोडा, तो टू पेयर्स ऑफ लिम्स होंगे इनके अंदर, ठीक है। टेल हाँ कहीं कहीं होती भी है, कहीं कहीं नहीं भी होती है। इनके अंदर बॉडी को देखोगे हेड और ट्रंक में डिवाइड है, हेड होता है और ट्रंक, क्योंकि थोरैक्स एब्डोमेन में फ्यूज हो जाती है, एक बन जाता है, उसको ट्रंक बोलते हैं। The amphibia skin is moist without scales, यहाँ स्केल्स नहीं होते, जैसे लैम्प्रे और हैगफिश में नहीं थे, ठीक है। आई हैज आईलिड्स, आईलिड्स होते हैं। टिम्पेनम ईयर ड्रम भी होता है, क्योंकि आवाज सुनने में कैपेबल होते हैं। Alimentary canal, urinary reproductive tract open into common, यहाँ क्लोइका होती है, बताई चुका हूं मैं, क्लोइका यहाँ पर होती है, is a common opening for excreta and genitalia, ठीक है। रेस्पिरेशन, अभी तो एम्फीबिया तो बच्चों को ऐसे याद हो जाता है कि मैं फ्रॉग कराता हूँ, अगला मैं फ्रॉग कराने वाला हूँ, ठीक है, तो ऐसे ही याद हो जाएगा। रेस्पिरेशन इज बाय गिल्स, तो रेस्पिरेशन गिल्स के थ्रू होगा। लंग्स की अगर बात करते हैं तो फ्रॉग में लंग्स भी होते हैं, फ्रॉग में, फ्रॉग में तो नहीं, उसके लार्वा में गिल्स होते हैं। फ्रॉग में लंग्स के थ्रू रेस्पिरेशन होता है, फ्रॉग के अंदर बुक्कोफेरेंजियल लॉग रेस्पिरेशन भी होता है, स्किन के थ्रू भी होता है, ठीक है। तो ठीक है, अगर मैं लार्वा की बात करता हूँ, लार्वा में गिल्स होते हैं, गिल्स प्रेजेंट इन लार्वा।
लार्वा में गिल्स होते हैं। हार्ट थ्री चैम्बर्ड होता है। अब एम्फीबिया में थ्री चैम्बर्ड, रेप्टाइल्स में थ्री चैम्बर्ड और बर्ड्स और मैमल्स में फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है। These are cold blooded, अभी कोल्ड ब्लडेड ही है। वार्म ब्लडेड सिर्फ मैं आपको बर्ड्स और मैमल्स बताऊंगा। सेक्स सेपरेटेड सबके अंदर होंगे, फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये कहाँ रहते हैं एम्फीबियंस? वाटर में, क्योंकि इनको बस यही दिक्कत है, पानी चाहिए फर्टिलाइजेशन के लिए, जिलेटिनस एग होते हैं ना इनके, इसलिए फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होगा। इसके बाद जितना भी पढ़ाओगे सब में फर्टिलाइजेशन इंटरनल होगा, ठीक है। ओवीपेरस होते हैं, डेवलपमेंट इनडायरेक्ट होता है क्योंकि लार्वा प्रेजेंट होता है, लार्वा यहाँ लार्वा है, इसके अलावा लार्वा फिर कहीं नहीं मिलेगा। एग्जाम्पल बहुत सिंपल है इसके, ठीक है। ब्यूफो टोड को बोलते हैं, बड़ा सा होता है, खूब पकड़े होंगे इनको। राना टिग्रीना फ्रॉग को बोलते हैं, हाइला ट्री फ्रॉग होता है, और सेलेमेंडर बिल्कुल लिजार्ड जैसा होता है, ठीक है। इक्थियोफिस लिम्बलेस लिजार्ड, बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है इक्थियोफिस के ऊपर। लिम्बलेस लिजार्ड देखने में स्नेक ही लगती है इक्थियोफिस, पर इसके पास ध्यान रखना है आईलिड होते हैं निक्टेटिन मेम्ब्रेन के साथ। स्नेक के पास आईलिड और निक्टेटिन मेम्ब्रेन नहीं होते, समझ रहे हो, क्योंकि वो रेप्टाइल्स है, ये एम्फीबिया है, समझ रहे हो। हाँ, और यहाँ पर पेरेंटल केयर मिलती है, यानी जो इक्थियोफिस होती है ना अपने अंडों को बिल्कुल एकदम मतलब पेरेंट की तरह केयर करती है, नहीं तो एम्फीबिया में पेरेंटल केयर नहीं होती, रेप्टाइल से चालू होती है पेरेंटल केयर। बहुत सिंपल एग्जांपल फिर से बोल दे रहा हूं मैं, ब्यूफो टोड को बोलते हैं, फ्रॉग राना टिग्रीना है, और सेलेमेंडर और इक्थियोफिस। इक्थियोफिस कभी बोलोगे नहीं, सेलेमेंडर याद रहेगा, एम्फीबिया में आता है। और टोड और फ्रॉग और ट्री फ्रॉग को, ठीक है, आप हाइला बोलते हो। तो Bufo, toad, normal frog Rana tigrina और ट्री फ्रॉग हाइला, सेलेमेंडर और इक्थियोफिस, मतलब भूलने वाले एग्जाम्पल नहीं है ये, भूलने वाले दो ही जगह थे जो मैंने अंडरलाइन कर दिए हैं। रेप्टाइल्स की बात करते हैं तो रेप्टाइल्स, ठीक है, जो भाई रेंगने वाले वो रेप्टाइल्स हैं, ठीक है। The class may be refer to their creeping and crawling mode of locomotory organ, भाई इसलिए तो रेप्टाइल में रखा गया है इनका लोकोमोटरी ऑर्गन जो है। They are mostly terrestrial, अब यहाँ से टेरेस्ट्रियल एनिमल चालू हो गए, टेरेस्ट्रियल एडेप्टेशन चालू हो गई, इसलिए इनकी बॉडी कवर्ड होती है ड्राई एंड कॉर्निफाइड स्किन से। यहाँ पर एपिडर्मल स्केल्स होते हैं, देखो जहां एपिडर्मल स्केल्स होंगे वहां स्केल की शेडिंग हो जाएगी। जैसे देखा सांप अपनी कैंचुली हटाता है, यानी अपनी स्केल्स स्किन को हटाता है तो स्केल्स भी हट जाते हैं क्योंकि वो एक्टोडर्मल है। क्या, क्या फिश अपने स्केल्स को हटाती हैं? क्योंकि उनके स्केल्स मीजोडर्मल होते हैं। तो मैं लिख दिया है स्केल्स दो प्रकार के होते हैं, मीजोडर्मल, एक्टोडर्मल। मीजोडर्मल फिश में होते हैं, इनकी शेडिंग नहीं होती। हाँ, एक्टोडर्मल रेप्टाइल्स और बर्ड्स में होते हैं, इनकी शेडिंग होती है। जहां एक्टोडर्मल होंगे वहां शेडिंग होगी। They do not have external ear opening, अभी यहाँ पर इसे एक्सटर्नल ईयर ओपनिंग नहीं बने, ठीक है।
वो आगे बर्ड्स में बनते हैं। टिम्पेनम इनके पास है, एम्फीबिया के पास भी था, इनके पास भी है। लिम्स फोर पेयर है, वो तो इसमें रखे ही गए। हार्ट थ्री चैम्बर्ड है, कोई चेंज नहीं है एक्सेप्ट क्रोकोडाइल, बता चुका हूँ। क्रोकोडाइल के पास फोर चैम्बर्ड होता है, बाद बाकी के सबके पास थ्री चैम्बर्ड होता है, ठीक है। अभी भी पोकिलोथर्मिक है, चेंज नहीं आया। Snakes and lizard shed their scales by skin cast, बताइए, ठीक है। Sex are separated, fertilization is internal, they are oviparous, development direct, indirect development बस वही मिलेगा। कहाँ कहाँ मिलेगा? एम्फीबिया इनडायरेक्ट डेवलपमेंट मिलेगा, और अभी लैम्प्रे हैगफिश में बताया था, वहाँ दो जगह लार्वा था तो वहाँ इनडायरेक्ट है, बाद बाकी का सब डायरेक्ट है क्योंकि लार्वा नहीं है। समझ गए, कोई भी इसमें नई चीज नहीं है। चलो हाँ, ये एग्जाम्पल जो भूलोगे तुम, थोड़ा बहुत कंफ्यूजन होता है टर्टिल और टॉर्टोइस के अंदर। ये टर्टिल का डायग्राम दे रखा है और टॉर्टोइस का दे रखा है, ठीक है। ये वाला खिलोनी का दे रखा है, खिलोनी, खिलोनी की जब भी बात करते हैं तो खिलोनी टर्टिल है, तो ये ध्यान रखना, टर्टिल खिलोनी का डायग्राम दे रखा है। ये क्वेश्चन पूछ लेते हैं और यहाँ बच्चा कंफ्यूज क्योंकि दोनों ही कछुए जैसे लगते हैं, ठीक है। तो क्लोनी का डायग्राम दे रखा है एनसीईआरटी ने, टॉर्टोइस का डायग्राम नहीं दे रखा। टॉर्टोइस थोड़ा बड़ा होता है, कैरापेज उसका बड़ा होता है, पैर पर चलते हैं, यहाँ फ्लैपर टाइप के होते हैं, पैर नहीं होते, ठीक है, ठीक है। तो समझ में आ गया खिलोनी। एक होता है टेस्टुडो, टेस्टुडो इसको टॉर्टोइस बोलते हैं, इसका डायग्राम नहीं दे रखा है एनसीईआरटी ने, टॉर्टोइस टेस्टुडो का। अब आता है कैमेलियन, कैमेलियन ट्री लिजार्ड को बोलते हैं। एक होती है कैलोटिस गार्डन लिजार्ड, ठीक है। एक होती है, देखो समझो, एक तो कैमेलियन है, कैमेलियन, कैमेलियन जो तुम अपने गार्डन में देखते हो वो कैमेलियन नहीं है, ये कैमेलियन है, ये कैमेलियन है, समझना, ये कैमेलियन है। एक होती है कैलोटिस, जो तुम देखते हो गार्डन में वो कैलोटिस है, गार्डन लिजार्ड, वो भी गिरगिट गिरगिट बोलते हैं ना, गिरगिट रंग बदल रहा है देखो ना, असली में ये है प्री एंसाइल टेल होती है मुड़ी हुई पीछे इसकी ऐसी तरीके से, बाइफर्केटेड टंग होती है इसकी, तो ये है पूरी इसकी हल्की सी इसमें स्केल्स दिखते हैं इसकी बॉडी के ऊपर, ये है एक्चुअल में, ठीक है, कैमेलियन ट्री लिजार्ड। जो तुम देखते हो वो गार्डन लिजार्ड है, ठीक है। क्रोकोडाइल पता ही है, एलिगेटर आपको पता ही है, हेमीडैक्टालिस वॉल लिजार्ड जो घरों में देखते हो आप, जो घरों में देखते हो वो हेमीडैक्टालिस है। तो किलोनी और टेस्टुडो में अंतर ध्यान रखना आप, ठीक है। कैमिलियन, कैलोटिस और हेमीडैक्टालिस में अंतर ध्यान रखना, लिजार्ड हो गए तीन, ठीक है। स्नेक दुनिया के अंदर नॉन पॉइजनस ज्यादा है, पर यहां सिर्फ पॉइजनस स्नेक की बात की है, तो पॉइजनस के स्नेक में एक तो कोबरा आ गया, नाजा नाजा, और एक बंगारस आ गया, और एक वाइपर आ गया, वाइपरा, तीन ही देख रखे हैं, ठीक है। नाजा नाजा इंडियन कोबरा है, जानते हो। बंगारस करैत खतरनाक होता है, ठीक है, जो एक साउंड भी प्रोड्यूस करता है बहुत तेजी से, ठीक है, डेजर्ट में बहुत देखने को मिलता है। वाइपरा वाइपर, ठीक है, ये तीन ही हैं पॉइजनस स्नेक जो आपके सिलेबस में है।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब एप्स की बात करते हैं तो एप्स यानी बर्ड्स। बर्ड्स में बस एक मैंने कहानी बताई थी आपको, याद हो आपको, ठीक है। तो उसमें दो तीन चीजें याद रखना। बर्ड्स के मन में ख्याल आया कि उड़ा जाए, तो उड़ने के लिए सबसे पहले उन्होंने अपने वेट को हल्का करना था और पंख बनाने थे। तो कौन से लिम्स को विंग्स में मॉडिफाई किया? आगे वाले four limbs convert into wings, नीचे वाले लिम्स होते हैं उनके पास, पहला। दूसरा, ठीक है, दूसरा इनको अपनी बॉडी को लाइट वेट करना था तो अपने अपनी हड्डियों को खो, खोखला किया, होलो बोन, न्यूमेटिक बोन बोलते हैं, न्यूमेटिक बोन इनको बोलते हैं, ठीक है। इनके पास बीक होती है, टीथ नहीं होते, इसलिए इनकी गट में गिजार्ड होता है उन सीड को पीसने के लिए, इकट्ठा करने के लिए क्रॉप होता है इनके पास जिसमें सारे सीड इकट्ठे होते हैं। क्लियर है? तो पहला क्या किया उन्होंने, अपने फोर विंग्स को, सॉरी अपने फोर लिम्स को विंग्स में मॉडिफाई किया, ठीक है। फिर मसल्स को, विंग्स मसल्स को बांधने के लिए यहाँ पर कील बनाई, इसमें अच्छे से विंग मसल्स बंध जाते हैं, ठीक है, तो मसल्स वाला पार्ट स्ट्रांग हो गया, ठीक है। फिर इन्होंने अपनी बॉडी को हल्का करने के लिए न्यूमेटिक बोन बनाए, लाइट वेट होते हैं न्यूमेटिक बोन, ठीक है, हॉलो बोन कहते हैं इनको, ठीक है, इससे बॉडी इनकी हल्की हुई। इन्होंने अपने लंग्स के अंदर एयर सैक बनाए जिससे बॉडी और हल्की हुई इनकी, ठीक है। इन्होंने अपने यूरिनरी ब्लैडर को निकाल दिया और पर ऑस्ट्रिच ने नहीं निकाला तो ऑस्ट्रिच के पास यूरिनरी ब्लैडर होता है, ठीक है। विंग्स को या अपनी जो फ्लाइट है उसको डायरेक्शन देने के लिए उन्होंने पैगोस्टाइल टेल बनाई, और फेदर उलझ ना जाए तो फेदर को मेंटेन करने के लिए उन्होंने ऑयल ग्लैंड, जिसको प्रीन ग्लैंड बोलते हैं, वो बनाए, ठीक है। फ्लाइटलेस बर्ड में ये फीचर्स नहीं होते, ठीक है, ये मेन फीचर है। और आंखों के अंदर पैक्टिन ग्लैंड बनाए जो आंखों को नरिशमेंट देती हैं, दूर से देखने में क्षम, मतलब उनको कैपेसिटी देखती हैं, ठीक है। ये फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है, होम्योथर्मिक है हमारी तरह, क्लियर है, पर मोनोकॉन्डाइलिक होते हैं। The characteristic feature of Aves bird are present feather होते हैं, most of them can fly except flightless bird, इनके पास फेदर नहीं होते। ऑस्ट्रिच के पास यूरिनरी ब्लैडर होता है, रिमेनिंग बर्ड्स के पास यूरिनरी ब्लैडर नहीं होता। बीक होती है, four limbs are modified into wings, generally have scales, कहां पर? हाइंड लिम्स पर, नीचे पैरों में देखोगे स्केल्स होते हैं, ठीक है, स्नेक की तरह। And are modified for walking, swimming and clasping of the tree branch. Skin is dry without glands, skin में ग्लैंड्स नहीं होते, except the oil gland at the base of tail. Tail में पैगोस्टाइल होती है यहाँ पर इस तरीके से बैलेंसिंग के लिए, वहां पर बेस पर लगे होते हैं प्रीन ग्लैंड या ऑयल ग्लैंड जो इसके फेदर को लुब्रिकेट करते हैं। पर फ्लाइटलेस बर्ड जैसे कीवी हो गया, ईमू हो गया, कैसोवेरी हो गया, उनमें ये चीजें नहीं होती। Oil gland, keel, pygostyle, syrinx sound produce करने के लिए होता है, कील मसल्स को बांधने के लिए होता है, फ्लाइट मसल्स को, ये चीजें नहीं होती उनके पास, ठीक है।
Endoskeleton is fully ossified, पर न्यूमेटिक बोन होते हैं, हॉलो बोन, हॉलो बोन होते हैं जिनको हम न्यूमेटिक बोन बोलते हैं, ये खास फीचर है इनका। डाइजेस्टिव ट्रैक बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है, यहाँ पर क्रॉप और गिजार्ड होते हैं without any exception present in all all birds, ये ऐसा फीचर है। हार्ट फोर चैम्बर्ड होता है, ठीक है, होम्योथर्मिक यहाँ से चालू हो गए थे, अपना बॉडी टेम्परेचर मेंटेन करने में कैपेबल होते हैं, ठीक है। रेस्पिरेशन लंग्स के थ्रू होता है, पर लंग्स में एयर सैक होते हैं इस तरीके से, जो लंग्स को और हल्का बनाते हैं। इनकी ट्रैकिया बहुत नैरो होती है, जब एयर को बाहर निकालते हैं तो उसको साइरिंग्स बोल सकते हो, साउंड प्रोड्यूस होती है। आप नॉर्मल किसी भी लीफ को लो, उसका रोल बनाओ और बीच में दबा दो और तेजी से जब एयर पास करोगे ना तो साउंड प्रोड्यूस होगी, ठीक है, क्योंकि एयर जब यहाँ से पास आउट होती है ना इस तरीके से, तो ये वाइब्रेट करती हुई निकलती है, तो साउंड प्रोड्यूस होती है, ठीक है। तो एयर सैक यहाँ पर नाइन होते हैं, वन टू थ्री फोर, फिर वन टू थ्री फोर और सेंटर में एक, नाइन एयर सैक होते हैं जो सप्लीमेंट्री, सप्लीमेंट रेस्पिरेशन में हेल्प करते हैं एक तरीके से। ये एवेस्कुलर होते हैं, लंग्स वेस्कुलर होते हैं। सेक्स सेपरेट होते हैं, फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है, they are oviparous and development direct, आपको चक्कर ही नहीं है। आइस के अंदर पैक्टिन ग्लैंड होते हैं, कॉम्बलाइक होते हैं, जो आइस को नरिशमेंट प्रोवाइड करते हैं। ये सारे फीचर्स हो गए। बस एक कहानी ध्यान रखना, फ्लाइट, फ्लाइंग इनकी इच्छा थी, तो किस तरीके से रेप्टाइल्स बर्ड में कन्वर्ट हुए, कैसे भाई? सबसे पहले four limbs convert into wings, number one. फिर उन्होंने विंग मसल्स को लगाने के लिए कील बनाई, ये फीचर फ्लाइटलेस बर्ड में नहीं होंगे, ठीक है। फिर हल्का करने के लिए उन्होंने अपनी बोन को न्यूमेटिक बोन बनाया, होलो बोन, ठीक है। और हल्का करने के लिए उन्होंने यूरिनरी ब्लैडर को रिमूव किया, एक्सेप्ट ऑस्ट्रिच वहां मिलता है, ठीक है। डायरेक्शन देने के लिए पैगोस्टाइल बनाया, फेदर खराब ना हो जाए तो ऑयल ग्लैंड, प्रीन ग्लैंड बनाए, आंखें प्रॉपर दिखें, आपको दिखना चाहिए तो पैक्टिन ग्लैंड बनाए, कॉम्बलाइक, समझ रहे हो। और हल्का करने के लिए एयर ब्लैडर मैंने बताई दी है आपको, ठीक है। बस ये फीचर्स हैं इसके जिसकी वजह से बर्ड्स बर्ड्स हो पाए। और ध्यान रखना यहाँ पर क्रॉप और गिजार्ड होता है जो विदाउट एनी एक्सेप्शन सबके अंदर होता है। सेम एग्जाम्पल इन सबको कंपाइल करोगे, देखो जो डायग्राम दे रखे हैं ये तो आपको याद रखने ही पड़ेंगे, जैसे ठीक है नियोफ्रॉन, नियोफ्रॉन आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है, स्ट्रुथियो आपको याद रखना पड़ेगा, सीटाकुला आपको याद रखना पड़ेगा, पैरट को बोलते हैं, और पैवो पीकॉक को बोलते हैं। चार तो बहुत इंपॉर्टेंट है, पर इंपॉर्टेंट सारे ही हैं, एनसीईआरटी डायग्राम तो सारे इंपॉर्टेंट है, ठीक है, पर चार यहाँ भी दे रखे हैं, ठीक है। एक क्रो एडिशनल दे रखा है, कॉर्वस, कोलंबा पिजन याद रखना है आपको, सीटाकुला मैंने ऊपर बताई दिया है आपको, ऑस्ट्रिच ऊपर बताई दिया है मैंने, पैवो पीकॉक पैवो बताई दिया है मैंने, पेंगुइन, पेंगुइन आपको ध्यान रखना है थोड़ा, पेंगुइन क्वेश्चन पूछा गया है, पिजन वो ये एक एडिशनल हो गया। कॉर्वस क्रो एक एडिशनल हो गया। नियोफ्रॉन ऊपर दे ही रखा है, तो चार ऊपर हैं और तीन नीचे हैं। थोड़ा इनको लिख लो अभी पेपर पर तो याद हो जाएंगे आपको, ठीक है। जहां भी, जहां पर भी आपको गिद्ध दिखे तो आप उसको गिद्ध नहीं बोलोगे, आप बोलोगे नियोफ्रॉन। कहीं जू में जाओ तो आपको स्ट्रुथियो दिखे, स्ट्रुथियो बोलो आप उसको। कहीं पैरट दिख जाए तो उसको दो तीन बार बाहर जाके पैरट को पैरट के रहने बुलाओ, पैरट को बोलो भाई सीटाकुला आजा, ठीक है, तो आपको याद हो जाएगा। कहीं मोर दिखे आपको तो उसको पैवो बोलो, पिकॉक को पैवो बोलो, तो याद हो जाएगा, सिंपल, ठीक है भाई। कॉर्वस तो सभी को दिखता ही है ना, तो कॉर्वस दिखेगा आपको, ठीक है। हाँ, पिजन, सॉरी पेंगुइन, पेंगुइन नहीं दिखती, पर डिस्कवरी देखोगे तो आपको कोलंबा दिख जाएगा, आप समझ रहे हो। हाँ, पेंगुइन, पेंगुइन, सॉरी पिजन अलग है, पिजन तो सबको सभी जगह दिखता है, पिजन तो सभी जगह है, ठीक है। कोलंबा पिजन सब जगह है। पेंगुइन एप्टिनोडाइट्स ये डिस्कवरी पे देखेगा, तो पेंगुइन डिस्कवरी पे देखेगा। कॉर्वस और कोलंबा घर घर के आसपास इंडिया में देखने को मिलता है सब जगह। नियोफ्रॉन, स्ट्रिथियो, सीटाकुला, पैवो ये आपको मिल जाते हैं देखने को, पर हाँ स्ट्रिथियो आपको अक्सर कर जू में ही देखे, देखने को मिलेगा, ठीक है। वल्चर नियोफ्रॉन तो दिख ही रहा है आपको, ठीक है। लास्ट में मैमल्स, तो मैमल्स तो हम पूरा पढ़े ही हैं, तो मैमल्स में तो कुछ ऐसा है नहीं जो आपको याद करना पड़े, ठीक है। अपने ही फीचर सारे के सारे जो ह्यूमन बॉडी पढ़े हैं वो मैमल्स की सारे फीचर्स हैं, ठीक है। फिर बताता हूँ, they are found in variety of habitats, भाई सब जगह देखने को मिलते हैं, सब जगह। The most unique mammalian characteristic feature of क्या है इसका, mammary gland without any exception present in all animals के बेस पर ही हमने मैमेलिया बनाया, ठीक है। टू पेयर्स ऑफ लिम्स होते हैं जो रनिंग, क्लाइंबिंग सब कुछ कर लेते हैं, ठीक है, इसके बेस पे तो नहीं है। The skin of mammals unique होती है, ठीक है, वो ध्यान रखना। यहाँ हेयर्स होते हैं जो इसके अलावा किसी और एनिमल्स पे नहीं होते। यहाँ पिन्ना होता है, पिन्ना ये जो किसी और के पास नहीं होता। Different types of teeth present होते हैं। हार्ट फोर चैम्बर्ड होता है, दे आर होम्योथर्मिक, ये भी हैं और बर्ड्स भी थे। रेस्पिरेशन लंग्स कॉमन है, सेक्स आर सेपरेटेड कॉमन है, दे आर विविपेरस कॉमन है, ठीक है, with few exception. Few exception पर क्वेश्चन आता है, फ्यू एक्सेप्शन में क्या आ गया दिखा देता हूं मैं जी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ऑर्निथोराइंकस, NEET में कई बार पूछा गया है। ऑर्निथोराइंकस ये मैम, ये एक्चुअल में रेप्टाइल ही है, पर इसके पास अनडेवलप्ड मेमोरी ग्लैंड बन गए थे, इसलिए इसको मेमेलिया में रखना पड़ा, ठीक है। सोचो करेक्टर क्या क्या है, ओवीपेरस है, अंडे देता है, पिन्ना इसमें एब्सेंट है, स्क्रोटम नहीं है, वेजाइना नहीं है, क्लोएका प्रेजेंट होती है जो मैमल का फीचर ही नहीं है, निपल एब्सेंट है पर मेमोरी ग्लैंड है, आप समझना मेरी बात, उस पर ग्रुप बने होते हैं उनमें से मिल्क निकलता है, पर फिर भी मैमल में रखा है हमने, क्यों? क्योंकि मेमोरी ग्लैंड है, तो मेमोरी ग्लैंड की तभी तो उसको हमने नाम दिया प्रोटो, प्रोटोथीरिया, पुराने टाइप का मैमल्स, सबसे इनिशियल टाइप का जो कनेक्टिंग लिंक है रेप्टाइल्स और मैमल्स का। ऑर्निथोराइंकस डक बिल प्लेटिपस भी बोलते हैं इसको, ठीक है। तो यही क्वेश्चन पूछा जाता है अक्सर कर, इसी पर क्वेश्चन आता है और किसी पर नहीं आता। अब तक जो भी क्वेश्चन बनाए, जब भी बनाए, इसी पर बना है।
इसी पर बना है, तो इसका एग्जाम्पल आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। विविपेरस और ओवीपेरस, और ये तो आप जानते ही हो, ओवी विविपेरस बोलते थे, पर एनसीईआरटी इसको अब विविपेरस ही बोलती है, ठीक है। और ये भी आप जानते हो, ठीक है, और वेल भी आप जानते हो, ठीक है। ये चार एग्जाम्पल याद रख लो, इन चार के, मैक्रोपस हो गया, ठीक है, चार एग्जाम्पल आप यहाँ याद रख लो। और क्वेश्चन जो अब तक बना है वो हमेशा डक बिल प्लेटिपस ऑर्निथोराइंकस पर बना है, ठीक है। रिमेनिंग तो ये कॉमन एग्जाम्पल हैं जो आपके आसपास घर में बाहर देखने को मिलते हैं, याद कर लो तो आपकी जीके वाले पॉइंट अच्छे हो जाएंगे, बस इतनी सी बात है। तो कंपाइल मैंने कर दिया है, कंपाइल का तरीका मैंने बता दिया है। सारे एग्जाम्पल को ए फोर साइज पर आप लिख करके कंपाइल कर लोगे। आज दो ए फोर साइज बना लोगे, एक तरफ नॉन कॉर्डेट का, एक तरफ कॉर्डेट का, आज शाम को लगा लो अपने उसमें, ठीक है। और एक दो बार उसको देखोगे तो परमानेंटली याद हो जाएगा, ठीक है। तो ध्यान रखना, किंगडम एनिमेलिया की अगर मैं बात करूं तो ये ट्रिक से याद होता है, समझ के याद होता है। लोग कहते हैं रट्टाफिकेशन है, नो, जहां रटना ज्यादा होता है तो एक्चुअल में समझ लो वहां समझना एक्चुअल में ज्यादा है, उल्टा करो उसका, आप समझ रहे हो। जहां रटने को लोग बोलते हैं समझ लो वहां समझना ज्यादा है, कनेक्ट करना ज्यादा है, वहां कंपाइल स्टडी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, ठीक है। तो बस यही बोलूंगा आपसे, ठीक है। तो थैंक यू बेटा, ऑल द बेस्ट, ठीक है। मिलते हैं अगले लेक्चर के अंदर, ठीक है। तो थोड़ा सा लेक्चर मेरा आगे पीछे हो रहा है तो उसके लिए मैं आपको बता चुका हूँ, थोड़ी सी, ठीक है, प्रॉब्लम है अभी, तो आपकी विशेष बहुत काम आ रही हैं, ठीक है। और मैं बस चाहता हूँ कि बस फ्लक्चुएशन कभी-कभी होता है, आपकी विशेष अगर मेंटेन रही तो शायद बहुत कुछ हो जाए, ठीक है। तो मेरी रिक्वेस्ट रहती है आपसे, और है भी रिक्वेस्ट, बहुत सारे बच्चों से रिक्वेस्ट है कि मतलब मन से अगर आप पॉजिटिव वेव निकालते हो तो उसका असर होता है, ठीक है। तो अगर एक पॉजिटिव वेव निकाल सकते हो, ठीक है, ये मेरी रिक्वेस्ट है बहुत ज़्यादा, ठीक है, मेरी मदर के लिए, बस जल्दी से वो रिकवर कर जाएं, ठीक है। बस एक, एक रिक्वेस्ट है आपसे, ठीक है, क्योंकि मैं इसको फील करता हूँ, मैं मतलब इस चीज़ को समझता हूँ कि सारा खेल एनर्जी का है, वेव्स का है, उसका असर तो होता है, ठीक है। बात बाकी का तो खैर उस चीज़ें हैं ऊपर वाले के हाथों में, ठीक है, पर असर पड़ता है, ठीक है। तो बस ठीक है।